Hello student, myself Rinkesh Kumar Gupta. तो आज अपन डिस्कस करते हैं daily cum major test series JEE 2022 का पेपर फर्स्ट JEE मेन। इसमें बेसिकली बेसिक मैथमेटिक्स और क्वार्टी के क्वेश्चन है। इसमें टोटल 20 क्वेश्चन है। फर्स्ट 15 क्वेश्चन सिंगल चॉइस के हैं और रिमेनिंग 5 क्वेश्चन बेस आपके इंटीजर के। तो चलो अपन स्टार्ट करते हैं सेक्शन ए का question number first. Question number first में आपको मेंशन किया गया है एक इनिक्विटी को सोल्व करना बेटा। इनिक्विटी क्या गिवन है, एक्स क्यूब इंटू ई की power two x minus one into x minus one into x plus two upon x plus three greater than equal to zero. तो देखो जब भी अपन को क्या करना है इनिक्विटी को सोल्व, तो अपन को दो तीन बातें याद रखनी है। First of all become right part है जीरो। सबसे पहले अपन को राइट पार्ट को क्या बनाना है, जीरो। राइट पार्ट को जीरो बनाने के बाद क्वेश्चन न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर में हो या ओनली न्यूमरेटर में, फर्स्ट ऑफ ऑल x की हायर पावर के कोएफिशिएंट को लाना है पॉजिटिव। तो देखो x प्लस थ्री ये पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, ये ऑल सारी टर्म्स आर पॉजिटिव, ये सब की सब टर्म क्या पॉजिटिव है। अब उसके बाद देखो सिंपल क्या करोगे, नंबर लाइन ड्रॉ करो और जो फैक्टर x की जिस वैल्यू पे जीरो हो उसको क्या करते हैं अपन डिनोट कर देते हैं। तो देखो x क्यूब आपका जीरो पे जीरो होगा, x आपका सॉरी x माइनस वन वन पे जीरो, x प्लस टू आपका माइनस टू पे जीरो और ये आपका माइनस थ्री पे जीरो। दोबारा सुने, x plus three minus three पे जीरो होगा, x plus two minus two पे zero, x minus one one पे जीरो, x क्यूब भी जीरो पे जीरो होगा और टू की power x minus one, e की power zero, one minus one zero, ये भी आपका क्या होगा जीरो पे जीरो। ये लिखने के बाद सबसे पहले तो कॉमा लगा के लिखोगे denominator not equal to zero, answer में माइनस थ्री को इंक्लूड नहीं करना है, रिमेंबर दिस। अब क्या करेंगे, राइट साइड से क्या लगाओगे प्लस। देखो इन तीनों पे पावर तो ऑड है, तो वन माइनस टू माइनस थ्री पे तो साइन को करना है चेंज, ध्यान रखना इस बात को। और ये जो जीरो है, एक तो जीरो आपका एक्स क्यूब की वजह से है और एक दिस ब्रैकेट की वजह से है, इसकी पावर थ्री और इसकी पावर वन है, मतलब इन दोनों पावर का प्रोडक्ट कितना है फोर है। अल्टीमेटली जीरो पे साइन डज नॉट चेंज, तो क्या जाएगा प्लस माइनस माइनस प्लस और माइनस। आपको लेना है greater than equal to zero. Greater than equal to zero का मीनिंग इक्वल टू आ गया, इसका मतलब क्लोज ब्रैकेट लगाना है। ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो का मीनिंग है आपको इसमें पॉजिटिव पार्ट को लेना है, this part and this part. तो इसके अकॉर्डिंग आंसर जाएगा बेटा x belongs to माइनस थ्री से माइनस टू, माइनस थ्री पे ओपन लगाना है क्योंकि डिनोमीटर में है, और रिमेनिंग सब पे लगाना है close bracket. Minus infinity, sorry minus three से माइनस टू यूनियन ये आ गया वन से इनफाइनाइट, ठीक है, माइनस थ्री से माइनस टू यूनियन वन से इन्फिनिटी। तो स्टूडेंट क्या करते हैं बेटा, स्पीडली इसका फर्स्ट ऑप्शन टिक कर देते हैं, बट एक बात पता होनी चाहिए, जब भी इक्वल टू हो तो नंबर लाइन पे जितने भी पॉइंट्स हैं उनको भी आंसर में इंक्लूड करना है। भाई माइनस थ्री तो क्यों रूप किया, क्योंकि डिनोमिनेटर में प्रेजेंट है, माइनस टू आ गया आंसर में, वन आ गया। देखो ये जीरो है ना, इस जीरो को जब आप इसमें पुट करोगे तो e की power zero one, one minus one zero या zero, zero greater than equal to zero, इसका मतलब जीरो भी इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई। तो जीरो को भी आंसर में इंक्लूड करना है। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि the complete solution set of inequality of this part is, तो then आपको इसका बेटा थर्ड ऑप्शन फिल करना है। एक अच्छा क्वेश्चन है, रिमेंबर this. उसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये भी आपका इनइक्विटी का पार्ट है, इसमें थोड़ा मॉडुलस पार्ट का यूज किया गया है। तो समझो सभी क्या क्वेश्चन है, x माइनस वन का cube into x minus two x plus three की power five mod x upon x plus four का mod less than equal to zero. तो वही सेम थ्योरी, सबसे पहले क्या लिखोगे, denominator not equal to zero, ये लो भाई x not equal to minus four होगा। अब क्या करें, देखो इस मॉड की वैल्यू हमेशा कैसी होगी, positive, mod is always positive, तो इसको अपन जीरो में क्या कर सकते हैं, शिफ्ट कर सकते हैं। तो देखो रिमेनिंग पार्ट क्या आ गया, x माइनस वन का cube into x minus two into x plus three की power five mod x is less than equal to zero. अब देखो इसके बाद क्या करना है, थोड़ा समझे। आपने डिनोमिनेटर का जो मोड था उसको आपने जीरो में शिफ्ट कर दिया क्योंकि दिस इज ऑलवेज पॉजिटिव. अब ये न्यूमिनेटर का मोड है, इसको थोड़ा सेट करते हैं अपन। अभी भी मोड एक्स की वैल्यू ऑलवेज कैसी होगी, पॉजिटिव, तो इसको भी अपन जीरो में शिफ्ट कर सकते हैं। बट एक छोटी सी बात है जिसको याद रखें, ये जो मोड एक्स है आपका बेटा वो x इक्वल टू जीरो पे क्या रहा है, जीरो, और इधर इक्वल टू है क्वेश्चन में, तो देखो मोड एक्स आपका x इक्वल टू जीरो पे जीरो है, तो जब आप इसमें जीरो पुट करोगे तो left part is become zero और इधर इक्वल टू है, इसका मीनिंग क्या होगा, जब x को इसमें जीरो पुट करोगे तो क्या आ गया, zero less than equal to zero, इसका मीनिंग जीरो इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई, मतलब आंसर में जीरो को इंक्लूड करना है। ध्यान रखें डिनोमिनेटर में कुछ भी हो तो नॉन जीरो की कंडीशन, पॉजिटिव है जीरो में शिफ्ट किया, अगर न्यूमरेटर में मोड है और उसकी वैल्यू ऑलवेज पॉजिटिव है तो आप जीरो में शिफ्ट कर सकते हैं, बट अगर इधर इक्वल टू है तो मोड आपका x की जिस वैल्यू पे जीरो है उस पॉइंट्स को ऑलवेज आंसर में इंक्लूड करना है, रिमेंबर दिस. चलो ये जीरो में चला गया, तो अब रिमेनिंग पार्ट आ गया x माइनस वन का cube x minus two X plus three is less than equal to zero. Number line draw करें, ये वन पे जीरो है, अगला टू पे जीरो है और नेक्स्ट आपका माइनस थ्री पे जीरो है। देखो ये सारी पावर ऑड है, ये फाइव है तो फाइव लगा दो, नो प्रॉब्लम। ये ऑल पावर्स आर ऑड, तो ऑल्टरनेट क्या लगाना है, प्लस माइनस प्लस, तो प्लस माइनस प्लस और माइनस। क्वेश्चन ने बोला अपन से लेस देन इक्वल जीरो का मतलब नेगेटिव पार्ट, तो this part आपका आंसर में इंक्लूड होगा। तो कितना जाएगा देखो, माइनस इन्फिनिटी से इक्वल टू तो क्लोज ब्रैकेट माइनस थ्री यूनियन वन से टू, ये नेगेटिव पार्ट आ गया। दोबारा सुनो, माइनस इन्फिनिटी से माइनस थ्री यूनियन वन से इन वन से टू। अब क्या करना है देखो, आंसर में जीरो को इंक्लूड करना है, तो जीरो डज नॉट इंक्लूडेड, तो आप करली ब्रैकेट में लिखोगे union curly bracket of zero, ये आ गया क्योंकि जीरो को लेना आप उनके लिए, तो जीरो इसको सेटिस्फाई करेगा। और उसके बाद x को माइनस फोर इंक्लूड नहीं करना है, बट देखो माइनस फोर इसके बीच में आ रहा है, तो इसको माइनस फोर पे क्या कर देते हैं, ब्रेक कर देते हैं, तो आ जाएगा इसका एग्जैक्ट आंसर होगा माइनस इन्फिनिटी से minus four union minus four से माइनस थ्री और remaining part is as it is, क्योंकि इसमें ऐसा भी ऑप्शन है जिसमें इसको इंक्लूड नहीं किया गया, ठीक है, तो थोड़ा केयरफुली ध्यान रखें। तो इसका एग्जैक्ट आंसर कौन सा होगा बोलो, माइनस इन्फिनिटी से minus four union minus four से माइनस थ्री यूनियन वन से टू यूनियन जीरो। तो then बेटा इसका अगेन आपको थर्ड ऑप्शन फिल करना है। It's a good question, इसमें बच्चे सीलिंग मिस्टेक कर देते हैं, बस ध्यान रखें। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन देखो, थर्ड क्वेश्चन क्या है कि the equation x minus one का मोड प्लस x माइनस टू का mod plus x minus a equal to zero has exactly two distinct solution then a lies in interval. बताओ a किस इंटरवल में लाई कर सकता है ऑप्शंस के अकॉर्डिंग। तो देखो ये ध्यान रखिए थोड़ा, जब भी कोई इक्वेशन गिवन हो और आपको किसी वेरिएबल की वैल्यू को क्या करना फाइंड आउट, और बोले कि this equation has a solution, तो उसका बेटर ऑप्शन क्या है, आप उस वेरिएबल वाले पार्ट को राइट में शिफ्ट करो और पहले लेफ्ट पार्ट का डायग्राम ड्रॉ करो और राइट पार्ट का डायग्राम ड्रॉ करो, दोनों के डायग्राम जितने पॉइंट पे क्या करते हैं इंटरसेक्ट, उतनी क्या होते हैं नंबर ऑफ सॉल्यूशन। तो इसी थीम को इसमें अप्लाई करते हैं। तो अपन एक काम करते हैं, इस ए को राइट में शिफ्ट कर देते हैं, तो then ये आ गया x माइनस वन का मोड प्लस x माइनस टू का mod plus x equal to a. अब एक काम करते हैं, इसको एक फंक्शन लेट कर दो y, तो लेट क्वेश्चन आ गया y equal to x minus one का मोड प्लस x माइनस टू का मोड प्लस x, ठीक है। अब अपन क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल इसके डायग्राम को ड्रॉ करते हैं। देखिए सभी, तो अपन इसका क्या करते हैं, डायग्राम ड्रॉ। फिर अपन क्या करेंगे, तो इसको वाई लेट किया तो ये भी क्या होगा वाई, तो इससे आ गया y इक्वल टू ए। अब दोनों के डायग्राम जितने पॉइंट्स पे क्या करेंगे इंटरसेक्ट, उतने ही क्या होंगे नंबर ऑफ सॉल्यूशन। तो अपन को क्वेश्चन में पूछा गया टू डिस्टेंट सॉल्यूशन, तो अपन y इक्वल टू ए की लाइन को उसी टाइप से ड्रॉ करेंगे कि इसके दो डिस्टेंट सॉल्यूशन आपको क्या होने चाहिए, अचीव होने चाहिए। तो देखो क्या थीम है, पहले इसका डायग्राम ड्रॉ करते हैं। देखो इस डायग्राम को कैसे ड्रॉ करना है, ये वन पे जीरो है टू पे, इधर वन लिखो इधर टू। देखो ये शॉर्टकट मेथड है। अब क्या करो, इसमें x को एक बार पुट करो तो x को वन लेने पे देखो क्या आ गया, zero one plus one two आ गया, वन के करस्पॉन्डिंग ये टू आ गया, ध्यान रखें। x को जीरो लोगे तो ये थ्री आ रहा है, थोड़ा डायग्राम ऊपर चला जाएगा, ये लो ये जीरो कोमा थ्री आ गया। और जब x को टू लोगे, इसमें जब आप x को क्या पुट करोगे टू, तो टू पुट करने पे क्या आएगा, टू माइनस वन, वन का मोड वन, ये टू और ये जीरो, ये थ्री आ गया। आपको सोचो जब मोड को रिमूव करोगे प्लस या माइनस के साथ तो ये लाइन्स हैं, तो इन लाइन्स को ड्रॉ कर देते। तो देखो जब आप लाइन्स को ड्रॉ करोगे तो अल्टीमेटली डायग्राम कैसे होगा, सीधी बात है, जब x को लोगे माइनस इन्फिनिटी, क्या लोगे x को, तो बेटा ये डायग्राम प्लस इन्फिनिटी की तरफ टेंड करेगा, क्योंकि जब x को माइनस इन्फिनिटी लोगे तो माइनस इन्फिनिटी का mod plus infinity plus infinity minus infinity, तो इन्फिनिटी वाला पार्ट ज्यादा है, ध्यान रखना। तो ये डायग्राम यूं आया वन पे, फिर दोबारा ऐसे और फिर दोबारा ऊपर, क्योंकि x को पॉजिटिव लोगे तो डायग्राम, क्योंकि इसकी वैल्यू हमेशा क्या होगी पॉजिटिव की तरह अल्टी। और इसका ये एग्जैक्ट डायग्राम है, नॉट रफली डायग्राम। तो देखो ये पॉइंट कितना है वन कॉमा टू। अब इसके बाद देखो क्या थीम है क्वेश्चन की। अब आपको y इक्वल टू ए की लाइन को ड्रॉ करना है, this is parallel to the x axis. तो देखो इस y इक्वल टू ए की लाइन को अपन कितने वे से ड्रॉ कर सकते हैं। किसी ने बोला सर ऐसे ड्रॉ करो y इक्वल टू ए, तो y equal to a does not intersect this curve, तो नो सॉल्यूशन। किसी ने बोला सर इस पॉइंट से टच करा दो आप, या फिर किसी ने बोला सर इसको ऊपर ड्रॉ करो। तो देखो आप a की वैल्यू, ये लाइन कितनी की है y इक्वल टू टू की, y कोऑर्डिनेट इसका टू है। तो सिंपल सा फंडा है, a अगर टू से लेस लोगे तो this line above the point one comma two, ये लाइन आपकी वन कॉमा टू से अबव होगी, सॉरी बिलो। इसका meaning this line does not intersect the curve, तो नो सॉल्यूशन आंसर है। तो a लेस देन टू का मीनिंग तो क्या होगा, नो सॉल्यूशन, कोई भी सॉल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेगा इसका। A अगर आपने ले लिया एग्जैक्ट टू, इसका मतलब ये डायग्राम इस पॉइंट से पास होगा, तो है ये सॉल्यूशन, ओनली वन सॉल्यूशन होगा इसका, क्या होगा ओनली वन सॉल्यूशन।
Only one solution. और बेटा ए को अगर आपने क्या लिया टू से ग्रेटर, तो टू से ग्रेटर लेने का मतलब ये इसको दो पॉइंट पे क्या करता है, इंटरसेक्ट। तो उस केस में बोलोगे कि हाँ दिस इक्वेशन है टू डिस्टेंट सॉल्यूशन, मतलब इससे आ गया ए की वैल्यू टू से ग्रेटर है। अब थोड़ा समझें ऑप्शन किस तरीके से दे रखे हैं। इसने बोला ए लाइज इन इंटरवल, ए किस इंटरवल में लाई करता है, नहीं माइनस इन्फिनिटी से फोर, अपना आंसर ए टू से ग्रेटर है, तो क्या अपना सारा आंसर इसके अंदर प्रेजेंट है क्या, नहीं, तो ये आंसर इसका रॉन्ग होगा। माइनस इन्फिनिटी से टेन ये भी रॉन्ग होगा, फोर से इन्फिनिटी ये भी रॉन्ग है। ए बिलोंग्स टू, ए किस ऑप्शन में लाई करता है, तो ए आपका देखो वन से इन्फिनिटी के बीच में लाई करता है। क्वेश्चन ये नहीं बोला कि एग्जॉस्ट सेट ऑफ ए, कि ए का कंप्लीट सेट क्या होगा। अगर ए का कंप्लीट सेट बोला जाए फिर तो लिखना चाहिए आंसर टू से इन्फिनिटी। अब इसने क्या बोला क्वेश्चन में, a lies in which interval, इसका मीनिंग ए की जो वैल्यू है वो जिस इंटरवल में कंप्लीटली लाई करेगी वही आपका आंसर है। मतलब जो ए आंसर है आपका टू से इन्फिनिटी, ये ऑप्शंस का एक सबसेट होना चाहिए, सिंपल सा फंडा है। तो टू से इन्फिनिटी बेटा ओनली थर्ड ऑप्शन का क्या सबसेट है, तो आपको इसका थर्ड ऑप्शन फिल करना है। ये ध्यान रखें जिस टाइप का क्वेश्चन दिया गया है सेम टाइप का क्वेश्चन एक बार JEE मेंस में आया था, उसमें क्वेश्चन क्या था मैं आपको बोल देता हूँ। एक क्वेश्चन में आपको गिवन थी डिटरमिनेंट ए और उसमें साइन कोस का रोल था, उसको अपने सोल्व किया तो उससे डिटरमिनेंट ए की वैल्यू फाइंड आउट हुई। उसमें साइड में थीटा का इंटरवल गिवन था, तो क्वेश्चन में पूछा गया था कि determinant of A lies in which interval, determinant of A lies in which, तो ऑप्शन में गिवन क्या था, उसका सबसेट था। जैसे आंसर लेट वन से टू था तो ऑप्शन में गिवन था जीरो से टू, मतलब जो आंसर है वो जिस इंटरवल के अंदर कंप्लीटली लाइज करता है उसी को अपन को क्या करना था, टिक करना था, ठीक है ना। तो इस बात को थोड़ा ध्यान रखें आप। उसके बाद देखो फोर्थ क्वेश्चन क्या है, ये तो एक सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको लॉग की कंडीशंस गिवन है, एक्स वाई जेड पॉजिटिव है, लॉग ऑफ जेड बेस में कौन है two x equal to three, log of z five by equal to six and of log of z x y equal to two by three, then the value of z. तो आपको जेड की वैल्यू को क्या करना है, कैलकुलेट। तो देखो क्या थी मैं इस टू एक्स लॉग को इधर शिफ्ट कर दो आप, जैसे लॉग को शिफ्ट करोगे तो क्या आ गया, इससे आ गया z equal to two x की पावर थ्री। अपन एक काम करते दोनों पावर सेपरेट कर दो, तो z इक्वल टू क्या आ गया, टू की पावर थ्री डॉट एक्स की पावर थ्री। सिमिलरली इधर से लॉग को शिफ्ट करो राइट में, तो then we will get again z equal to five की पावर सिक्स वाई की पावर सिक्स, और इससे अगेन अपन क्या अचीव करेंगे, z इक्वल टू एक्स की पावर टू बाई थ्री और वाई की पावर। अब इन ऑल थ्री रिलेशन से आपको क्या बताना है, then the value of z, मतलब एक्स वाई को एलिमिनेट करना है। तो देखो क्या करना चाहिए इस क्वेश्चन में, अभी थोड़ा क्या प्रैक्टिकली है, आप इसमें प्रैक्टिस करोगे, एक बार ट्राई करोगे तो अचीव कर पाओगे आंसर। तो मैंने क्या किया, एक बार एक काम करते हैं, दोनों को डिवाइड कर देते हैं। डिवाइड का मतलब क्या होगा, दोनों से जेड की वैल्यू को क्या कर दो, इक्वेट, इक्वल कर सकते हैं। तो ये आ गया टू का क्यूब इंटू एक्स का क्यूब इक्वल टू फाइव की पावर सिक्स वाई की पावर सिक्स। एक काम करो, उसका क्यूब रूट ले सकते हैं अपन, क्यूब रूट का मतलब वन बाई थ्री, तो क्या आ गया two x equal to five square y square. इतना आने के बाद एक काम करो, ये वन बाई थ्री है ना, इसका दोनों तरफ क्यूब ले लो आप, सिंप्लीफाई तो करना है। तो कितना आ गया इससे जेड क्यूब इक्वल टू आ गया बेटा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। ये करने की थीम है। फिर मैंने क्या किया, एक काम किया, अपन को देखो जेड और एक्स में रिलेशन गिवन है, तो अपन एक काम करते हैं वाई को रिमूव कर देते हैं। तो आप इससे वाई स्क्वायर की वैल्यू को रिप्लेस करो इधर, तो then we will get z equal to x cube into y square की वैल्यू क्या है बेटा, टू एक्स अपॉन फाइव का स्क्वायर। ये आ गया जेड क्यूब। तो अल्टीमेटली ये आ गया जेड क्यूब इक्वल टू कितना, टू, ये सॉरी एक्स स्क्वायर था, x x square x cube, two into x cube upon five का स्क्वायर। अब एक काम करो, इससे एक्स क्यूब की वैल्यू पुट कर दो जेड अपॉन टू की पावर थ्री, जेड अपॉन टू की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर टू। तो कितना जाएगा देखो, एक जेड से जेड कैंसिल, तो अल्टीमेटली लेफ्ट पार्ट में तो क्या आ गया जेड स्क्वायर इक्वल टू, ये टू है, ये टू की पावर थ्री है, तो क्या आ गया one upon two square dot five का स्क्वायर। ये आ गया जेड इक्वल टू कितना जाएगा plus minus one by ten, but question में मेंशन है जेड इज पॉजिटिव, तो आपको वन बाई टेन आंसर इसका फिल करना है। चलो उसके बाद देखो फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, the sum of all values of m for which roots x1 and x2 of the quadratic equation x square minus 2mx plus m equal to 0 satisfy the condition this part is, मतलब x1 x2 इस क्वाड्रेटिक के रूट्स हैं जो इस गिवन कंडीशन को क्या करते हैं सेटिस्फाई। तो बताओ m की वैल्यू क्या हो सकती है, sorry the sum of values of m, तो आपको m की वैल्यूज का क्या बताना, समेशन। तो चलो एक काम करते हैं, सिंपल सी बात है, ध्यान रखें, जब भी आपको किसी भी क्वाड्रेटिक के रूट्स गिवन है तो सबसे पहले लिखो sum of root and product of root. तो सम ऑफ रूट तो क्या आ गया x1 plus x two is minus की b by this is two m, yes sir. और बेटा product of root is x one x two equal to m c by a. After that क्या करें, जो आपको रिलेशन गिवन है, रिमेंबर दिस, जब भी क्वाड्रेटिक के रूट्स गिवन है और कोई भी एक्सप्रेशन गिवन है तो उस गिवन एक्सप्रेशन को आप ट्राई करो sum of root and product of root में कन्वर्ट करने की, तो कर देते हैं।
तो ये तो क्या बन गया a cube plus b cube का formula. Then this can be written as a plus b, मतलब x one plus x two, अगले ब्रैकेट में आ गया x one square plus x two square, a square plus b square minus of a b, और इक्वल टू में क्या होगा, दिस इज, जब भी a square plus b square हो तो बेटा उसको लिख सकते हैं ए प्लस बी का whole square minus twice of a b. ये आपको सबको आइडिया होगा, ट्वाइस ऑफ ए का मतलब x one x two, sorry. इतना आने के बाद इसको भी अपन क्या कर सकते हैं, उस फॉर्मेट में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो अल्टीमेटली ये आ गया x one plus x two, next bracket में लिखोगे x one plus x two का होल स्क्वायर माइनस के three x one x two और equal to is this part as it is x one plus x two का whole square minus two x one and x two. आपने कंप्लीटली इस क्वेश्चन को क्या किया, sum of root of product of root में कन्वर्ट, सबकी वैल्यू को रिप्लेस कर देते हैं। X one plus x two कितना है, टू एम, ये लो भाई, ब्रैकेट ऑफ टू एम का square is four m square minus x one x two is m, this is let three m. Similarly equal to क्या आ गया, x one plus x two two m का square is four m square और माइनस के टू दिस इज एम। अब देखो सीधा समझे, एम इन सब में से कॉमन आ गया ना, तो जैसे ही एम को कॉमन लोगे तो एक तो आ गया एम इक्वल टू जीरो, मतलब एम को कैंसिल आउट कर दो, कॉमन लेने के बाद जीरो की तरह हो गया वो। रिमेनिंग पार्ट क्या होगा, ट्वाइस से मल्टीप्लाई करो तो this is eight m square minus के सिक्स एम, ठीक है बेटा, equal to this is four m minus के टू। सबको लेफ्ट में ट्रांसफर कर देते हैं, तो then we will get eight m square minus के टेन एम प्लस के two equal to zero, two common आके कैंसिल आउट, तो this is four m square minus के five m plus one equal to zero. तो इसके फैक्टर क्या होंगे, four m minus one m minus one, इसके फैक्टर होंगे बेटा four m minus one into m minus one equal to zero. तो इससे एम की दो वैल्यू अचीव होंगी, एक तो आ गया एम इक्वल टू वन और इससे आ गया वन बाई फोर। तो अल्टीमेटली इस गिवन कंडीशन के अकॉर्डिंग आपको एम की थ्री वैल्यू अचीव हुई। अगर क्वेश्चन नहीं पूछता number of values of m, तो इसका थ्री आंसर फिल करना था। अब आपसे समेशन पूछा गया है, तो जीरो वन और वन बाई फोर का समेशन क्या होगा, one plus one by four is five by four. तो इसके अकॉर्डिंग इसका बेटा फोर्थ ऑप्शन आपको फिल करना है।
आफ्टर that देखो सिक्स क्वेश्चन क्या है, एक सिंपल सा क्वेश्चन है बट समझने वाला पार्ट है इसमें। If alpha and beta are roots of the equation of this part, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है, इसकी रूट्स मेंशन है alpha and beta, then which of या then which are of the following are the roots of the same equation. ये बोला गया कि जो ऑप्शंस गिवन है इसमें से कौन सा ऑप्शन है जिसके रूट भी इस गिवन इक्वेशंस के रूट्स के इक्विवेलेंट हो। दोबारा समझो, then which of the following are the roots of the same equation, इसी सेम इक्वेशन के कौन से रूट्स हो सकते हैं, या तो फर्स्ट ऑप्शन हो गया, सेकंड या थर्ड, अप टू फोर। तो देखो क्या थीम है इसको करने की, पहले इस इक्वेशन को एक बार अगेन रीराइट करते हैं अपन। ये क्या है, a x square plus two b x minus a equal to zero. ये आपको एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है, इसके रूट मेंशन है अल्फा एंड बीटा, तो then we can write now is sum of root is minus k b by this is minus k two by minus k two b by this upon this minus, और प्रोडक्ट ऑफ रूट आ जाएगा कितना, c upon a minus a upon is minus k one. अब देखो थीम क्या है इसको प्रॉपर करने की, एक सिंपल सा फंडा तो यही है, जिन ऑप्शन से, जैसे first option by chance answer है तो आप क्या करो, ये दो रूट है क्वाड्रेटिक के, इनका सम लिखो, इनका प्रोडक्ट सोल्व करने पे सम आ गया this part और प्रोडक्ट आ गया this part, this correct option होगा अप टू सो ऑन। तो देखो जैसे अपन फर्स्ट ऑप्शन को देखते हैं, फर्स्ट ऑप्शन में एक क्वाड्रेटिक रूट कौन है, alpha plus beta and alpha minus beta. तो जब आप इन रूट्स का सम करोगे तो क्या आएगा, टू अल्फा, और जब प्रोडक्ट करोगे तो कितना होगा, alpha square minus beta square. तो सीधी सीधी बात है, टू अल्फा की value minus two b upon तो हो नहीं सकती ना, इससे तो कुछ अलग ही रिलेशन आने वाला है। यही हाल इसका होगा, इसका मीनिंग क्या होगा, alpha plus beta into alpha minus beta. तो सीधी सीधी बात है, जब अल्फा प्लस बीटा आपका ऑलरेडी ये आ गया तो इससे तो कुछ, sorry alpha plus beta this part आ गया, तो इसका मतलब ये तो कुछ एक्स्ट्रा फैक्टर होगा, इसका मीनिंग फर्स्ट ऑप्शन तो इसका ट्रू हो ही नहीं सकता। फिर अपन बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की। सिमिलरली अपन अब सेकंड ऑप्शन को एक बार वेरीफाई करते हैं, वही सेकंड ऑप्शन में तो देखो सेकंड ऑप्शन को करने का बेटर ऑप्शन क्या है, इनको थोड़ा सिंप्लीफाई करो। पहला रूट गिवन है two alpha plus one by beta, तो एक काम करो यार, अपन बीटा की वैल्यू पुट कर देते हैं इसमें माइनस के वन बाई अल्फा, या फिर ऐसे बोल दो वन बाई बीटा की वैल्यू कितनी, माइनस के अल्फा, ये लो। सिमिलरली अगले में क्या होगा, two beta one by beta one by alpha की वैल्यू माइनस के बीटा, अल्टीमेटली ये अल्फा आ गया और ये भी बीटा आ गया। तो आपने किया क्या, सेकंड ऑप्शंस के जो रूट्स हैं उनमें वन अपॉन बीटा और वन अपॉन अल्फा को जब बीटा को तो अल्फा में कन्वर्ट किया, अल्फा को बीटा में, तो इसके रूट्स अचीव हुए alpha and beta. Ultimately alpha beta इस गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रूट्स हैं, तो यही इसका करेक्ट ऑप्शन है। पूछा गया क्वेश्चन में क्या है, then which are of the following are the roots of the same equation, कौन सा ऑप्शन इस सेम इक्वेशन के रूट्स हो सकते हैं। तो सॉल्व करने पे ये भी अल्फा बीटा आ गया, इसका मतलब यही इसका करेक्ट ऑप्शन है। रिमेनिंग जो टू ऑप्शन है इसमें भी यही थीम लगा सकते हो। इसमें one upon beta minus alpha लोगे तो ये जीरो आ गया जीरो, तो ये दोनों रूट तो जीरो बनेंगे। इसमें ये अल्फा बाई टू और बीटा बाई टू बन जाएगा, तो ये भी ऑप्शन इसका फॉल्स होगा, ठीक है ना। तो इस टाइप से क्वेश्चन को फर्दर सॉल्व किया गया, तो इसका अपन को सेकंड ऑप्शन बेटा फिल करना है। देखो सेवेंथ क्वेश्चन क्या है, सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में मेंशन है कि alpha and beta are roots of the quadratic equation x square minus two bracket में one minus sine two theta into x minus two cos square two theta equal to zero, theta belongs to real number, then the maximum value of alpha square plus beta square. आपको अल्फा स्क्वायर पर बीटा स्क्वायर की क्या बतानी है, बोलो मैक्सिमम वैल्यू। तो वही सेम थी, आपको इसकी रेंज बतानी है एक तरीके से। तो उसमें क्या करेंगे आप, अभी इसकी रेंज अल्फा बीटा पे डिपेंड है। जब भी अपन किसी भी फंक्शन की रेंज फाइंड आउट करते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल ट्राई करो उसको सिंगल फंक्शन में कन्वर्ट करने की। तो इसका बेटर ऑप्शन क्या है, आप इस अल्फा स्क्वायर पे बीटा स्क्वायर को एक बार क्वाड्रेटिक के सम ऑफ रूट और प्रोडक्ट ऑफ रूट में क्या कर सकते हो बेटा convert. This is alpha plus beta का होल स्क्वायर माइनस के टू अल्फा बीटा, और इस क्वाड्रेटिक के रूट मेंशन है आपको अल्फा एंड बीटा, तो आप इसको लिख सकते हो क्या, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या होगी, minus times of this part, मतलब अल्फा प्लस बीटा तो आ गया twice of one minus sine two theta, इसकी स्क्वायरिंग करने पे क्या जाएगा four one minus sine two theta का होल स्क्वायर माइनस टू, और अल्फा बीटा की वैल्यू कितनी है this part, this is minus two cos square two theta. इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर दो तो देखो ये माइनस माइनस प्लस हो गया तो कितना आ गया फोर, और ये भी क्या फोर, तो फोर तो क्या आ गया कॉमन, तो क्वेश्चन क्या रहेगा one minus sine two theta का whole square plus this is cos square two theta, ठीक है। अब इसको थोड़ा फर्दर सोल्व करते हैं। अब क्वेश्चन आपने क्या किया, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में कन्वर्ट कर दिया, और अब ध्यान दें जब भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस की रेंज को करना है कैलकुलेट, तो अगेन आप ट्राई करो उसको सिंगल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में कन्वर्ट करने की, उससे अपन इजी वे में रेंज को क्या कर सकते हैं कैलकुलेट। तो देखो वन का स्क्वायर वन, ए स्क्वायर पे बी स्क्वायर, तो इससे क्या अचीव होगा one square plus sine square two theta cos square two theta, तो ये भी बना गया, तो वन एंड वन क्या आ गया two, minus two A B पे जाएगा माइनस के टू साइन टू थीटा। अब देखो अल्टीमेटली ये जो फंक्शन है आपका z मान लेते हैं इसको z equal to, इसकी रेंज किस पे डिपेंड करती है, साइन टू थीटा पे। अब आपको बताना है z max, z की कौन सी वैल्यू चाहिए, मैक्सिमम। तो एक बात बताओ, कांस्टेंट में से जब आप मिनिमम को सेपरेट करोगे, constant minus minimum is maximum. जब भी मैक्सिमम वैल्यू की बात करें तो अगर प्लस होता तो constant plus maximum is maximum, और माइनस आ गया तो कांस्टेंट में से जब मिनिमम को माइनस करोगे तो आप कौन सी वैल्यू अचीव करोगे, मैक्सिमाइज। तो साइन टू थीटा की मिनिमम वैल्यू क्या होगी, माइनस के वन, तो माइनस वन पुट करोगे साइन टू थीटा को तो प्लस हो गया टू, फोर और फोर सिक्सटीन, तो जेड मैक्स की वैल्यू क्या फिल करनी है अपन को, सिक्सटीन। तो इसके अकॉर्डिंग इसका फोर्थ ऑप्शन बेटा फिल करना है। Question number eight is if x is a real then maximum value of this part. इसको समझे, ये आपको एक क्वाड्रेटिक रेशनल फंक्शन के बने, ये थोड़ा ध्यान दें। जब भी क्वाड्रेटिक फंक्शन की आपको रेंज बतानी है तो उसमें दो तीन वैरायटी क्वेश्चन हो सकते हैं। क्वाड्रेटिक फंक्शन ओनली अगर न्यूमरेटर में है तो आपको सबको पता होगा, इसको यूज भी करना है अपन को, तो लिख देते हैं y equal to a x square plus b x plus c. ये क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है। अगर ए इसमें पॉजिटिव है तो आपको पता होना चाहिए इसका डायग्राम क्या होगा, अपवर्ड पैराबोला। और बेटा अपवर्ड पैराबोला की मिनिमम वैल्यू क्या होती है, माइनस के डी बाई फोर है। ये इसका वर्टेक्स का फॉर्मूला है, minus b by two a comma minus k d by four है। तो बेटा इसकी ये कौन सी वैल्यू मिनिमम, तो ए अगर पॉजिटिव है तो डायग्राम क्या होगा, अपवर्ड पैराबोला, और आप अपवर्ड पैराबोला की मिनिमम वैल्यू लिख सकते हो माइनस के डी बाई फोर है। यस सर। और डाउनवर्ड है तो ये क्या होगी इसकी मैक्सिमम वैल्यू। अगर question sorry quadratic function only numerator में है या ओनली डिनोमिनेटर में, फिर तो आप इस थीम से डायरेक्ट उसकी रेंज को क्या कर सकते हो, कैलकुलेट। उसके बाद अगर फंक्शन में क्वाड्रेटिक पार्ट न्यूमरेटर में भी प्रेजेंट है और डिनोमिनेटर में, तो उसका नॉर्मल मेथड तो क्या है, उसको y के इक्वल लेट करें, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, सबको लेफ्ट साइड में कन्वर्ट करो, then it is become quadratic in x. ये क्या बनेगी, x में क्वाड्रेटिक। और आफ्टर that x आपका रियल है तो उसका क्या कर दो, d कर देना इक्वल टू जीरो, तो उससे आपको आंसर अचीव हो सकता है। बट इसमें दो केसेज लेट करते हैं। एक बार तो क्या करो, जो उसका कोफिशिएंट है उसको नॉन जीरो माने तो उसके अकॉर्डिंग आंसर होगा। एक बार उस एक्स के कोफिशिएंट को जीरो मान के देखो कि उस केस में रेंज क्या हो सकती है, और दोनों का बाद में क्या आता है, यूनियन। ये तो इसका एक नॉर्मल मेथड है और इस क्वेश्चन में उसको अप्लाई कर सकते हो। बट इस क्वेश्चन में एक इंपॉर्टेंट पार्ट क्या ध्यान दो, ये फंक्शन लेट कर लेते हैं y इक्वल टू, इधर देखो इसका जो वेरिएबल पार्ट है ना बेटा, ये दोनों में सेम है, तो आप एक काम कर सकते हो, इस 17 को ब्रेक कर सकते हो 7 प्लस टेन में, क्योंकि ये 7 है ना, 7 प्लस टेन में ब्रेक करने के बाद क्या करो, दिस पार्ट को दिस पार्ट से करो सेपरेट डिवाइड और 10 से क्या करो सेपरेट डिवाइड। तो देन वी विल गेट, इसको वायलेट किया, y equal to this upon this तो आ गया 1 plus this is 10 upon three x square plus nine x plus seven. अब आप खुद सोचो इस y की range depends on only of this part. Question में आपसे पूछा गया है y मैक्स, तो एक बात खुद सोचो y की मैक्सिमम वैल्यू फाइंड आउट करनी है, इधर प्लस आ रहा है तो constant plus maximum is maximum, मतलब अल्टीमेटली दिस पार्ट की आपको कौन सी वैल्यू चाहिए मैक्सिमम, क्योंकि ऐड करना है। अब आपको सोचो ये डिनोमीटर में है, तो यार डिनोमीटर की जब आप कौन सी वैल्यू लोगे मिनिमम, तो something upon minimum is maximum. Ultimately y की मैक्सिमम के लिए आपको दिस क्वाड्रेटिक की क्या चाहिए मिनिमम वैल्यू। और बेटा ये जो क्वाड्रेटिक है इसमें एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट आपका पॉजिटिव है, तो इसका डायग्राम क्या होगा अपवर्ड पैराबोला, और अपवर्ड पैराबोला की मिनिमम वैल्यू क्या होगी माइनस के डी बाई फोर ए। तो इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दो, ये लो माइनस बी का मतलब nine, this is a this is c, तो क्या जाएगा eighty one minus three four seven upon four a is three. तो उसको सिंप्लीफाई कर दें, आप एक काम कर सकते हो 3 कॉमन आके कैंसिल, तो 27 से जाएगा, ठीक है। अल्टीमेटली कितना आ गया माइनस जैसे 27, ये 28, ये आ गया माइनस के one by four, minus minus plus, मतलब इसकी मिनिमम वैल्यू क्या चाहिए हुई वन बाई फोर। तो जब आप इस पार्ट की मिनिमम वैल्यू पुट करोगे वन बाई फोर, तो फोर चला गया न्यूमेरेटर में, तो forty plus one is forty one, मतलब इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी 41, ठीक है। तो इस तरीके से करना है। दोबारा सुन लो उसमें, इसको आप नॉर्मल वे में भी कर सकते हो, इसको वायलेट करके क्रॉस मल्टीप्लाई करो, बट ये जो शॉर्टकट मेथड है ये ओनली कब एप्लीकेबल है बेटा, जब एक्स जो वेरिएबल पार्ट है वो दोनों में सेम हो, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में अगर सेम है तो आप क्या करो, न्यूमरेटर को जैसे प्लस सेवन है तो उसको आपने सेवन प्लस टेन में ब्रेक किया, अगर बाई चांस ये माइनस सेवन होता तो क्या करते, minus seven plus twenty four में इसको ब्रेक करते, सिंपल सी थी, ठीक है। और ये थोड़ा याद रखें, ये क्वेश्चन JEE मेंस में आया हुआ क्वेश्चन है। अब आपको सोचो ये क्वेश्चन सबको आता है, अगर आपने ज्यादा माइंड यूज नहीं किया तो आप क्या करोगे, वायलेट करके नॉर्मल मेथड अप्लाई करोगे, उससे मिनिमम बेटा 5 से 6 मिनट में क्वेश्चन सिंप्लीफाई कर पाओगे। और अगर आपने थोड़ा दिमाग दौड़ाया कि यार दोनों पार्ट सेम है, तो आप अगर शॉर्टकट से करोगे तो विद इन 1 से 2 मिनट में अपन इजीली इसका आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका अभी आपको ऑप्शन फिल करना है सेकंड।
Question number nine is the ratio of roots of the equation x square plus two k minus one into x plus k square plus two equal to zero are one ratio two, then the set of values of k are. Question का मीनिंग क्या है, जो एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है इसके रूट्स का रेशियो गिवन है वन रेशियो टू, तो बताओ k की वैल्यूज क्या क्या हो सकती है। तो एक काम करो ना, आप इसके रूट लेट कर दो alpha and beta, alpha beta इसके रूट है तो आपको गिवन क्या है, अल्फा अपॉन बीटा का रेशियो मतलब वन बाई टू गिवन है, इसको लिख सकते हैं ना alpha beta one by two given है, तो आप ऐसे मान सकते हो अल्फा को अगर आपने के लेट किया तो बेटा बीटा क्या होगा टू के रेशियो के इक्वल। अब आपको सॉरी के मत लेट करो, के क्वेश्चन में मेंशन है, इसको लैम्डा लेट कर लेते हैं, इसको लेट करो, लेट दिस इज लैम्डा और बीटा क्या आ गया twice of lambda. Yes sir. ये लिखने के बाद वो सेम थ्योरी, ये इसके रूट्स है क्वाड्रेटिक के, तो एक बार लिखो सम ऑफ रूट और एक बार लिखते हैं product of root, then we will get alpha plus beta minus k b y, मतलब दिस अपॉन दिस, तो क्या जाएगा वन माइनस टू के, माइनस से इसको मल्टीप्लाई कर दिया, अपॉन में ए तो वन है, दिस इज थ्री लैम्डा, तो थ्री लैम्डा आ गया वन माइनस टू के, तो इससे आपको लैम्डा की वैल्यू क्या अचीव होगी one minus two k upon ये लैम्डा अचीव हो गया। अब आगे क्या थी मैं अगेन सुनो, अगेन यूज करोगे product of root, alpha beta का प्रोडक्ट, तो प्रोडक्ट ऑफ रूट कितना जाएगा टू लैम्डा स्क्वायर, मतलब सी बाय ए, सी का मीनिंग टू, सी का मीनिंग क्या होगा टू प्लस के स्क्वायर, क्या लिखना बोलो two plus this is c. अब क्या करना है, के लाना है तो अपन को लैम्डा को एलिमिनेट करना है, तो एक काम करो इस लैम्डा की वैल्यू को तो पुट कर देते हैं, तो टू लैम्डा की वैल्यू पुट करोगे one minus two k upon three का होल स्क्वायर। चलो इस होल स्क्वायर को ओपन करते हैं, तो अपॉन में क्या आएगा नाइन, तो नाइन तो इधर मल्टीप्लाई हो गया, तो आ गया eighteen plus nine k square equal to one का स्क्वायर वन, टू से मल्टीप्लाई प्लस माइनस टू के का square four k square plus into two eight k square, और ये कितना जाएगा माइनस टू ए बी, तो minus four k into two minus के एट ऑफ के। सबको लेफ्ट में करो ट्रांसफर, जैसे ही आप लेफ्ट में लेके आओगे तो ओनली के स्क्वायर, ये इधर जाके क्या होगा माइनस के एट के, सॉरी प्लस के एट के, एटीन में से टू कम करोगे तो क्या आएगा प्लस के सिक्सटीन इक्वल टू जीरो। और बेटा इसको केयरफुली देखोगे तो ये क्या बन गया के प्लस फोर का whole square equal to zero, तो then we will get k equal to minus k four. Only k की वैल्यू क्या होगी माइनस के फोर। और ये तो ठीक है ऑप्शन इसने जिस वे में गिवन है उसमें सारे ऑप्शंस गिवन है अपनों को, और k माइनस फोर केवल एक ही ऑप्शन में मैट, मीट करता है सेकंड ऑप्शन में। इसमें बात ये याद रखें, बाई चांस फोर्थ ऑप्शन आ जाता है none of these by chance. तो बेटा एक बात को सोचो ना, रूट्स का रेशियो गिवन है वन रेशियो टू, इसका मीनिंग इसके रूट्स क्या होंगे, रियल होंगे। क्या होंगे रूट्स, रियल। बट ये वैसे लिखना चाहिए इसको, हाँ अगर रूट्स इमेजिनरी हैं, जैसे एक रूट आयोटा है, एक टू आयोटा है, तो हाँ फिर हो सकता है कि अगर आपका इमेजिनरी नंबर है तो रूट्स इसके इमेजिनरी हो सकते हैं, तो रूट्स का रेशियो वन रेशियो टू हो सकता है, तो डी लिखने की रिक्वायरमेंट नहीं है। फिर भी आप क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ें, ठीक है ना। चलो तो अभी तो इसके अकॉर्डिंग इसका सेकंड ऑप्शन फिल करना है। अगेन एक इनिक्विटी का क्वेश्चन है अपने पास, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। इसमें बच्चे क्या सीलिंग मिस्टेक कर देते हैं, इसलिए दिए गए क्वेश्चन आपको, ताकि एग्जाम में याद रखें आप। The complete set of the inequation this part is, इस इन इक्वेशन को आपको सॉल्व करना है। तो देखो थीम क्या है इस क्वेश्चन में, लॉग प्रेजेंट है एल एन एक्स, तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या लिखोगे, लॉग का नंबर इज पॉजिटिव, एक्स क्या आना चाहिए बोलो, ये कंडीशन लिखना मस्ट है, अदरवाइज बच्चे गलत टिक कर देते हैं आंसर। ये लिखने के बाद देखो एक्स स्क्वायर प्लस नाइन, ये तो ऑलवेज पॉजिटिव है, तो इसको अपन जीरो में शिफ्ट कर सकते हैं, तो रिमेनिंग पार्ट क्या रहेगा अपना, x plus three into L N x upon x minus four must be greater than equal to zero. बस इस इनइक्विटी को सॉल्व करना है। वही थीम, डिनोमीटर नॉन जीरो, तो आंसर में फोर को इंक्लूड नहीं करना है। फिर नंबर लाइन ड्रॉ करोगे, ये बेटा माइनस थ्री पे जीरो है, एल एन एक्स की वैल्यू जीरो कब होगी, जब एक्स को वन लोगे, तो L N one is zero और ये फोर पे जीरो है, इसकी पावर भी वन है, एल एन की पावर वन और इसकी पावर वन, जब सब पे पावर ओड है तो नंबर लाइन पे ऑल्टरनेट क्या लगाते हैं, plus minus plus minus, greater than zero का मीनिंग आपको आंसर लेना है पॉजिटिव। तो इसके अकॉर्डिंग और इक्वल टू तो क्या लगाना है, क्लोज ब्रैकेट, तो क्या आ गया माइनस थ्री से वन यूनियन ओपन ब्रैकेट फोर से, क्योंकि फोर को इंक्लूड नहीं करना है। और देखो मैंने क्वेश्चन में ऑलरेडी फर्स्ट ऑप्शन दे भी रखा है ताकि स्टूडेंट इसमें सीलिंग मिस्टेक कर दे, क्योंकि सिंपल सी बात है, ये लॉग एक्स आ रहा है तो एक्स पॉजिटिव होना चाहिए, तो आंसर क्या होगा, जीरो से बड़ा, मतलब इसका इसके साथ क्या लेना है, इंटरसेक्शन। तो देखो जीरो से बड़ा इसको लिख देते हैं फर्स्ट इक्वेशन, इसको लेट करते हैं सेकंड, तो आपको फर्स्ट और सेकंड का क्या लेना है, कॉमन पार्ट, मतलब इंटरसेक्शन। तो जीरो से ग्रेटर तो कॉमन क्या जाएगा, जीरो से वन यूनियन ओपन ब्रैकेट फोर से। तो इन छोटी मोटी बातों को थोड़ा ध्यान रखें। तो इसके अकॉर्डिंग बेटा इसका फोर्थ ऑप्शन फिल करना है, थर्ड भी नहीं कर सकते क्योंकि वन को इंक्लूड नहीं किया गया। उसने पूछा ना एग्जॉस्टिव सेट, कंप्लीट सेट, तो फाइनल आंसर इसका फोर्थ ऑप्शन ही फिल करोगे, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ क्या बोला गया है, if the equation four x square minus four five x plus one plus p square equal to zero has one root equal to the two more than the other root. दोबारा सुनो, the equation this part has one root equal to two more than the other root. इसका एक रूट सेकेंड रूट से टू ज्यादा है, more than two of the other root, more than two of the other root. तो क्या माने, पहले तो इस इक्वेशन को प्रॉपर फॉर्मेट में लिखो, क्वाड्रेटिक फॉर्मेट में फोर एक्स स्क्वायर माइनस से मल्टीप्लाई करो फोर से, तो माइनस के ट्वेंटी एक्स प्लस प्लस का पी स्क्वायर माइनस के फोर, ये आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। अब क्या बोलेगा, एक रूट अल्फा है लेट, तो सेकंड रूट दो ज्यादा मानना है, तो क्या लेट करोगे, अल्फा प्लस टू लेट कर दो। ये इस क्वेश्चन की थीम है। तो देन पूछा गया कि वैल्यू ऑफ पी में भी पी की वैल्यू क्या होगी, तो एक सिंपल सा फंडा ये है, आप इसको सम ऑफ रूट और प्रोडक्ट ऑफ रूट से भी कर सकते हो। उसमें तो क्या करना पड़ेगा, सम ऑफ रूट कितना जाएगा इसका, two alpha plus two equal to minus b by this is twenty, ये फाइव आ गया लोग, कितना आ गया बोलो फाइव। इतना आने के बाद क्या करना है, टू अल्फा इक्वल टू थ्री, तो अल्फा आ गया थ्री बाई टू। सिमिलरली क्या करते थे, product of root, product of root का meaning alpha of alpha plus two equal to this is c by c का मीनिंग लिखना है p square minus four upon four. अब एक काम करो ना, अल्फा की वैल्यू क्या है थ्री बाई टू, तो कितना आ गया थ्री बाई टू और three by two plus two, two और टू फोर और three seven by two equal to this part as it is p square minus four upon four. ये लो फोर से फोर कैंसिल, ये कितना आ गया ट्वेंटी वन, तो फाइनली आ गया p square minus four equal to twenty one, then p square equal to twenty five, then p equal to answer होगा प्लस माइनस फाइव। तो एक सिंपल सा क्वेश्चन है, बस तरीका पता होना चाहिए कैसे फिल करें, ठीक है। तो इसका सेकंड ऑप्शन आपको फिल करना है, और इसका एक ऑप्शन और है, एक रूट अल्फा है, एक अल्फा प्लस टू है, तो आप एक फॉर्मूला यूज कर सकते हो डिफरेंस ऑफ रूट का, अपन ने सबने पढ़ा होगा और ये आना भी चाहिए। पहले तो इसको देखो, इसको रिमूव कर देते हैं। सेकंड ऑप्शन क्या ध्यान दो बेटा, remember this alpha minus beta, अगर एक क्वाड्रेटिक के रूट्स अल्फा बीटा है तो रूट्स ऑफ डिफरेंस का फॉर्मूला पढ़ते हैं, root d upon mod a, ये बहुत यूजफुल फॉर्मूला है। तो बेटा इसका एक रूट अल्फा एक अल्फा प्लस टू, तो उनका डिफरेंस क्या जाएगा, टू का mod two, two equal to root d का मीनिंग बी स्क्वायर, मतलब ट्वेंटी का होल स्क्वायर माइनस फोर, ए का मीनिंग फोर और सी का meaning this part upon mod a is four. तो इससे भी सोल्व करने पे पी अगेन क्या आता है बोलो प्लस माइनस फाइव, तो दोनों में से कोई सा भी ऑप्शन अपन अप्लाई कर सकते हैं।
हाँ, उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर 12 क्या है, if alpha and beta are roots of the this quadratic equation. आपको एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है three x square minus twelve x plus lambda by three equal zero, इसके रूट मेंशन है अल्फा एंड बीटा। फिर बोला गया सच दैट अल्फा 1 से 2 के बिटवीन है और बीटा 2 से 3 के बिटवीन है, then total number of positive integral values of lambda. तो बताओ लैम्डा की टोटल पॉजिटिव इंटीग्रल वैल्यूज क्या हो सकती है। तो करते हैं इसको स्टार्ट, काम करते हैं। ये जो क्वाड्रेटिक गिवन है इसको अपन एक फंक्शन लेट करते हैं f x equal to. Basically ये क्वेश्चन किस पे बेस्ड है, लोकेशन ऑफ रूट्स पे। Three x square minus twelve x plus lambda by three. देखो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट इसमें पॉजिटिव है तो इसका डायग्राम क्या होगा बोलो, अपवर्ड पैराबोला। देखो क्वेश्चन में क्या बोला गया है, इसका एक रूट तो कहाँ लेना है, 1 से 2 के बिटवीन, ये लो 1 से 2 के बिटवीन, और सेकेंड रूट लेना है 2 से 3 के बिटवीन। इसके दो रूट है, दिस एंड दिस, अल्फा और beta, this is alpha this is beta. अब क्वेश्चन में क्या बोला गया है, कोएफिशिएंट अगर पॉजिटिव है तो इसका डायग्राम क्या होगा, अपवर्ड पैराबोला। तो चलो डायग्राम को इन दोनों पॉइंटों से पास करा देते हैं अपन, ठीक है, बन गया डायग्राम, इसी पेन से बना देते, दिखेगा नहीं आपको, ये लो। और अब कुछ ना करें, ये किसका डायग्राम है, एफ एक्स का। 1 के करस्पॉन्डिंग वैल्यू पॉजिटिव, 2 के करस्पॉन्डिंग वैल्यू नेगेटिव और 3 के करस्पॉन्डिंग वैल्यू अगेन पॉजिटिव। इन तीनों कंडीशंस को अप्लाई करें तो कॉमन लेने पे आपको अल्फा का इंटरवल फाइंड आउट हो जाएगा। तो लिख देते हैं f of 1 greater than 0, तो एक्स को 1 पुट कर दें एफ एक्स में, तो कितना जाएगा 3 minus 12 plus lambda by 3 greater than 0, implies that 12 और 3 माइनस 9, इधर प्लस 9, तो लैम्डा ग्रेटर देन जाएगा 27। Similarly f of 2 must be less than 0, तो अगेन लिखना है f of 2 less than 0। चलो एक्स को 2 पुट करो, 3 का 2 का square 4, 3 12 minus 24 plus lambda by 3 less than 0, ये माइनस बारह इधर प्लस बारह, तीन से मल्टीप्लाई तो बारह तीन छत्तीस, तो लैम्डा क्या जाएगा less than 36, equation number second. और अगेन थर्ड कंडीशन अप्लाई करोगे बेटा, f of 3 is greater than 0, तो देखो एक्स को 3 पुट करो, 9 27 माइनस छत्तीस, ये लो क्या आ गया 27 माइनस छत्तीस plus lambda by 3 must be greater than 0, ये कितना आ जाएगा माइनस नाइन प्लस नाइन, तो अगेन क्या जाएगा फर्स्ट रिलेशन 27 से ग्रेटर, ये भी आ गया लैम्डा ग्रेटर देन 20, तो ये दोनों सेम ही है ना, तो आपको ओनली फर्स्ट और सेकंड का क्या लेना है इंटरसेक्शन। तो क्या बोलता है 27 से ग्रेटर और 36 से लेस, तो कॉमन पार्ट क्या होगा 27 से 36 के बिटवीन। अल्टीमेटली आंसर आ गया लैम्डा की वैल्यू 27 से ग्रेटर 36 के लेस। इसने अब क्या पूछा, positive integral values of lambda, number of, तो कौन कौन से आंसर होंगे 28, 29, thirty, thirty one, thirty two, thirty three, thirty four, thirty five, तो कितने आंसर है, फाइव और थ्री एट। तो देन इसका फर्स्ट ऑप्शन आपको बेटा फिल करना है। उसके बाद देखो थर्टीन क्वेश्चन में क्या बोला गया, ये थोड़ा सा गुड क्वेश्चन है, इसको समझे थोड़ा। The total number of integral values of a, the total number of integral values of a for which this part less than equal to zero for all x belongs to one से थ्री। जब x की वैल्यू वन से थ्री के बिटवीन है तो बताओ ये less than equal to zero, तो बताओ a की इंटीग्रल वैल्यू क्या क्या हो सकती है। तो देखो कैसे करेंगे, इसको लिखते हैं अपन एक बार, x minus three a into x minus a minus three must be less than equal to zero, comma for all x belongs to one. X की वैल्यू जब वन से थ्री है तो दिस पार्ट ऑलवेज क्या होगा बोलो, नेगेटिव। X की वैल्यू वन से थ्री के between this is always negative. तो बताओ a की टोटल इंटीग्रल वैल्यूज क्या हो सकती है। तो देखो कैसे करना है क्वेश्चन को, तो देखो करते हैं इसको अपन स्टार्ट। तो देखो उसमें कैसे करना है, बहुत सिंपल सा फंडा है, ध्यान दो सभी। ये बेटा थ्री ए पे जीरो है और ये ए प्लस थ्री पे जीरो है। देखो इसको जब आप मल्टीप्लाई करोगे ना तो क्या रहा एक्स स्क्वायर, इसका मतलब इस लेफ्ट पार्ट का डायग्राम क्या होगा, अपवर्ड पैराबोला। वो सिंपल सा फंडा है करने का। इसका डायग्राम अपवर्ड पैराबोला है तो अपवर्ड पैराबोला की वैल्यू x belongs to one से थ्री में ऑलवेज कैसी है, नेगेटिव, जीरो जीरो से लेस। तो क्या करेंगे, इसमें दो केस राइज किए मैंने, समझ जाओगे आप लिखने के बाद। ये थ्री ए पे जीरो है, ये ए प्लस थ्री पे। तो फर्स्ट केस में तो मैंने ये मान लिया कि थ्री ए आपका लेफ्ट साइड में है और ए प्लस थ्री आपका राइट साइड में, ये केस सेलेक्ट किया। ये लेट करने के बाद क्या करते हैं, ये इसके रूट्स हैं एक तरीके से, इसको आप एफ एक्स सेलेक्ट कर लेते हैं अगर समझाना हो तो, कि let of f x equal to this part and this part, ये एफ एक्स है और इसका डायग्राम क्या होगा, अपवर्ड पैराबोला, और ये इसके रूट है थ्री ए और ए प्लस थ्री। ये मेंशन कर दिया कि थ्री ए और ए प्लस थ्री में ए प्लस थ्री ग्रेटर है, तो इसका मतलब क्या होगा, इसको लिख देते हैं three a less than equal to a plus three, तो इसके अकॉर्डिंग आ जाएगा a less than equal to three by two, equal to लगानी जितनी हटा देते हैं। ए अगर थ्री बाई टू से लेस है तो थ्री ए लेस होगा, ये ग्रेटर। इसका डायग्राम बनाया गया अपवर्ड पैराबोला, इन दोनों पॉइंटों से पास करो तो। अब क्वेश्चन में क्या बोला गया है, x की वैल्यू जब वन से थ्री है तो this part is always negative. तो बेटा एक बात बताओ, आपका वन और थ्री इसके बीच में होगा ना, तो क्या आ गया, वन से थ्री में दिस पार्ट की वैल्यू ऑलवेज नेगेटिव है, और वो बेटा वन इधर भी हो सकता है और थ्री इधर भी हो सकता है, मतलब अल्टीमेटली वन पे वैल्यू जीरो भी तो हो सकती है और थ्री पे भी जीरो हो सकती है। तो क्या करना है, इसका मतलब जो वन है ना वो थ्री से इधर होगा और थ्री आपका इससे लेफ्ट होगा, तो क्या लिखेंगे, three a is less than equal to one, तो इससे तो आ गया a less than equal to one by three, और इस बार क्या होगा, a plus three is greater than equal to three, तो इससे आ गया ए ग्रेटर देन जीरो। तो देखो जीरो से बड़ा वन बाई थ्री से छोटा, तो इन दोनों का कॉमन किया जाएगा, जीरो से लेके one by three, three by two से छोटा होना चाहिए, तो यही पार्ट आ गया इसका कॉमन। तो देखो इसके बीच में कितने इंटीजर हैं, केवल एक ही इंटीजर है ए इक्वल टू जीरो। तो बेटा इसका एक आंसर तो क्या आ गया ए इक्वल टू जीरो। जब आप सेकंड केस की बात करोगे तो सेकंड केस में क्या करना है, इसको रिवर्स मान लेते हैं, ए प्लस थ्री को लेफ्ट में और थ्री को राइट में। तो देखो इस केस में क्या करोगे, सिंपल सा फंडा है, इधर मानना है ए प्लस थ्री, इधर लेट करना है थ्री ए, और वही सेम थीम, इधर वन और इधर थ्री होगा। उल्टा करोगे, इस बार इसको इससे ग्रेटर मानना है तो क्या जाएगा a greater than three by two, a क्या आएगा बोलो, इधर लिखना है थ्री बाई टू से ग्रेटर। अब क्या लिखोगे, ए प्लस थ्री की वैल्यू वन और वन से लेस, तो यार ये सोल्व करने पे क्या गया a less than minus two. अगला लिखो या ना लिखो, इनका कॉमन लोगे तो फाइव होगा ना, क्योंकि केस का मीनिंग तो क्या है ए थ्री बाई टू से ग्रेटर, ये a less than minus two, तो दोनों का कॉमन फाइव है, तो ओनली इसका केस फर्स्ट ही क्या होगा फीजिबल। तो इसके अकॉर्डिंग ए का इंटरवल तो क्या होगा जीरो से लेके वन बाई थ्री, और इंटीग्रल वैल्यू क्या होगी ओनली ए जीरो। तो इसने क्या पूछा है total number of integral values of a, तो then इसका सेकंड ऑप्शन फुल करना है, number of values of a, तो इंटीग्रल वैल्यू आपकी ओनली वन है, तो इसका सेकंड ऑप्शन फिल होगा। ठीक है, चलिए हाँ सेकंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखो फोर्टीन क्या है। इस क्वेश्चन में आपको थ्री सेट्स गिवन है ABC, Z is the set of all integers, then the number of subset of the set of this part. ये सेट है, पहले इसमें टोटल एलिमेंट चेक करेंगे और जो एलिमेंट है सेट में उनका सबसेट मतलब टू की पावर एन। इस सेट में पहले चेक करोगे नंबर ऑफ एलिमेंट, वो नंबर ऑफ एलिमेंट अचीव करने के बाद उसके टोटल सबसेट क्या होंगे टू की पावर एन का फॉर्मूला। तो देखो क्या थीम है, सबसे पहले अपन सेट ए को सॉल्व करते हैं। सेट ए का मीनिंग क्या है, एक्स माइनस टू का मॉड ग्रेटर देन वन। तो दो थीम है, या तो अपन शॉर्टकट लगा सकते हैं या आपको आना चाहिए। जब भी किसी क्वेश्चन में लिखा हो मॉड एक्स ग्रेटर देन ए, तो इसका सॉल्यूशन क्या होता है, x less than minus a union x greater than a. ये सिंपल सा थीम है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या जाएगा, ये, ये आ गया x minus two less than minus one union x minus two greater than one. Ultimately इससे आ जाएगा वन से लेस और फोर से थ्री से ग्रेटर। ये आ गया x less than one union x greater than three. इतने लिख के छोड़ो, आगे बाद में देखते हैं। अब अपन बात करते हैं सेट बी की। सेट बी का मीनिंग क्या है, एक्स स्क्वायर माइनस थ्री का रूट ग्रेटर देन वन। तो पहले तो रूट आ रहा है ना, तो कंडीशन क्या होगी, x square minus three greater than zero इससे आ गया x square greater than equal to three, square root लोगे तो क्या लगाते हैं mod, mod x greater than root three आ गया। वही सेम फंडा, mod x greater than root three का मीनिंग माइनस इन्फिनिटी से minus root three union root three से इन्फिनिटी, ये इसका क्या होगा सॉल्यूशन। ये तो अपने रूट की कंडीशन अप्लाई की है। अब इसको सोल्व करो, पॉजिटिव ग्रेटर देन पॉजिटिव, तो इसकी स्क्वायरिंग कर दे सीधा, तो स्क्वायरिंग करने पे क्या आएगा ये x square minus three greater than equal to one, then we will get x square greater than equal to four. तो इससे आ गया मॉड एक्स ग्रेटर देन टू। तो अब एक काम करो ना यार, पहले इसका और इसके साथ कॉमन ले लो। ये तो बोलता मॉड एक्स की वैल्यू रूट थ्री से ग्रेटर, ये बोलता मॉड एक्स की वैल्यू टू से ग्रेटर, तो दोनों का कॉमन यही आ गया ना। अल्टीमेटली जो सेट बी है इसका सॉल्यूशन क्या होगा, मॉड एक्स की वैल्यू टू से ग्रेटर, तो इसका सॉल्यूशन क्या होगा, x less than minus two union sorry x, ये सेकेंड सॉल्यूशन आ गया, ये सेट बी का आंसर है, ये सेट ए का आंसर है। अब सिमिलरली बात करनी है सेट सी की, ठीक है। तो अब इसको रिमूव कर देते हैं, इसकी कोई यूज नहीं है क्योंकि वो ऑलरेडी लिख चुके हैं आंसर। देखो सेट सी का मीनिंग क्या है, वही सिंपल सा फंडा है, तो वही condition mod x greater than a का solution x minus four less than equal to minus two union x minus four greater than equal to two, तो ये तो हो जाएगा x less than two union ये आ गया x greater than equal to six. अब क्वेश्चन को थोड़ा केयरफुली देखो, ये बोलता है ए बी सी का लेना है इंटरसेक्शन, मतलब कॉमन पार्ट, तो तीनों का कॉमन पार्ट लेना है, तो एक काम करो, सबसे बेटर ऑप्शन है नंबर लाइन ड्रॉ करो आप। तो नंबर लाइन ड्रॉ की अपन ने, इक्वेशन फर्स्ट पे कौन आ रहा है, वन एंड थ्री। फर्स्ट इक्वेशन कहती है वन से लेस और थ्री से ग्रेटर, ऐसे करते हैं इसको। सेकेंड इक्वेशन में क्या आ रहा है, एक तो आ रहा माइनस के टू और एक है बेटा टू। सेकेंड इक्वेशन कहती है माइनस टू से लेस और टू से ग्रेटर, ये लो भाई इसके अकॉर्डिंग आंसर। और थर्ड इक्वेशन क्या बोलती है, टू से लेस और सिक्स से ग्रेटर, मतलब this part. तो अल्टीमेटली तीनों का कॉमन आ गया दो आंसर, ये एबीसी का आ गया इंटरसेक्शन। अब इस पे काम करेंगे, बाकी कोई सब कुछ यूजलेस अपने लिए, तो अपन इसको इधर से रिमूव कर देते हैं। तो कितना आ गया, माइनस इन्फिनिटी से माइनस टू, ठीक है ना। अब थोड़ा ध्यान रखें, ये माइनस टू किसकी वजह से अचीव हुआ था अपना, इसकी वजह से ध्यान रखना। तो इस पे ओपन ब्रैकेट था इधर वाले में, तो ध्यान रखना इस पे ओपन ब्रैकेट लगाना है। यूनियन सिक्स और सिक्स पे क्या आएगा क्लोज, क्योंकि सिक्स को अपने अचीव किया this part से, ठीक है। दोबारा सुन लो, माइनस टू आपका इससे अचीव हुआ था स्क्वायरिंग करने पे, x square greater than four, तो x mod x greater than two, ठीक है। ये तो आ गया एबीसी का इंटरसेक्शन। अब क्या कर रहा है, इसका लेना है कॉम्प्लीमेंट और इंटरसेक्शन जेड, जेड का मतलब इंटीजर चाहिए, सीधी बात है। तो एक बात बताओ, इस पार्ट का कॉम्प्लीमेंट लोगे तो इसका मतलब इसके ये आंसर तो कौन सा this part, तो इसका अंदर वाला पार्ट इसका आंसर होगा। तो इसका कॉम्प्लीमेंट लोगे तो क्या होगा आंसर, ये आंसर जाएगा माइनस टू से ओपन ब्रैकेट सिक्स, ध्यान रखना इसको केयरफुली, माइनस टू से लेस और सिक्स से ग्रेटर का अंदर वाला पार्ट क्या होगा, इधर टू को एक्सक्लूड किया गया तो उसमें इंक्लूड करना है, इसमें सिक्स को लिया गया तो इसमें सिक्स को नहीं लेना है। कॉम्प्लीमेंट का मतलब जो है उसको हटा दो तो रिमेनिंग पार्ट, और बाद में लेना है इंटरसेक्शन जेड, जेड का मतलब इंटीजर। तो देखो माइनस टू से सिक्स के बिटवीन कौन कौन से इंटीजर है, एक तो माइनस टू होगा, एक माइनस वन, जीरो और वन टू फाइव, मतलब टोटल फाइव और थ्री एट इंटीजर है। इसका मतलब इसका टू की पावर एट, थर्ड ऑप्शन आपको इसका फिल करना है। तो ठीक ठाक सा क्वेश्चन है, ठीक है, गलती नहीं होनी चाहिए। उसके बाद देखो सेक्शन ए का एक लास्ट क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है पढ़े, the value of b for which the roots of the equation this part and this part have one root in common. इन दोनों इक्वेशनों का एक रूट कॉमन है, तो बताओ बी की वैल्यू क्या हो सकती है। तो करते सो देखो have one root common, already बोला गया वन रूट कॉमन, एक रूट कॉमन है, तो क्या करें अपन, बहुत सिंपल सा फंडा है, या तो अप्लाई करो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, या फिर एक काम करो आप फर्स्ट में से सेकंड इक्वेशन को कर दो सब्ट्रैक्ट, सबसे बेटर ऑप्शन है। जब इसमें से इसको माइनस करोगे तो क्या जाएगा, माइनस माइनस माइनस, तो ये आ गया b minus one into x minus one minus b equal to zero, तो अल्टीमेटली x आ गया b plus one upon b minus one, और ये x है, ये क्या है, इन दोनों इक्वेशन का रूट है, तो किसी भी एक इक्वेशन में इसको पुट कर देते हैं। तो चलो मैंने सेकंड इक्वेशन में पुट किया तो क्या बन जाएगा, b plus one का square upon b minus one का square plus this is also b plus one upon b minus one plus b equal to zero. अब इसको एलसीएम ले, अल्टीमेटली क्या करना है, b minus one के स्क्वायर से इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो जैसे ही मल्टीप्लाई करोगे तो क्या जाएगा, b plus one का होल स्क्वायर, एक पार्ट कैंसिल आउट, तो एक पार्ट आ गया, मतलब ये आ गया b plus one b minus one, this is b square minus one plus b into this part, साथ ही साथ इसकी स्क्वायरिंग ओपन कर दो, b square plus one minus two b equal to कितना आ गया बोलो जीरो। अब इसको अगेन मल्टीप्लाई कर देते हैं तो फाइनली कितना जाएगा देखो, बी स्क्वायर बी स्क्वायर, चलो कोई नहीं आराम से करो, गलती नहीं होनी चाहिए। स्क्वायरिंग ओपन करो तो क्या आ गया, b square plus one plus two b, ठीक है। अगला पार्ट कितना है, बी स्क्वायर माइनस के वन, ठीक है। और लास्ट है करो बी से मल्टीप्लाई, तो then we will get b cube plus b minus के टू बी स्क्वायर। ये लोग काफी सिंपल हो गया अब तो, ये लोग से कैंसिल आउट, तो रिमेनिंग पार्ट कौन बचा, एक तो बी क्यूब आ गया, बी क्यूब के बाद देखो बी और टू बी प्लस के थ्री बी, और ये इससे कैंसिल आउट हो गया प्लस माइनस वन तो जीरो, तो इससे दो आंसर मिले, एक तो बी जीरो आ गया, एक आ गया b square equal to minus three, तो बी आ गया plus minus root of three iota. तो ऑप्शन में बी जीरो तो है ही नहीं ना, ठीक है। तो इसका ओनली एक ही ऑप्शन फिल करना है, प्लस माइनस रूट थ्री। आपको लग रहा होगा सर इमेजिनरी आंसर कैसे आ गया, इसमें कहाँ मेंशन है क्वेश्चन में कि बी रियल है कि इमेजिनरी है, और ना ये बोला गया कि रूट्स जो कॉमन रूट है वो रियल है या इमेजिनरी। सीधी सीधी बात है, ये आपको पता होगा, अगर क्वाड्रेटिक के कोएफिशिएंट रियल नंबर है तो और डी उसका पॉजिटिव है तो रूट्स उसके रियल भी होंगे, और अगर हाँ सॉरी क्वाड्रेटिक के कोएफिशिएंट रियल नंबर है और डी नेगेटिव है तो रूट्स इसके रियल, रूट्स इसके क्या होंगे इमेजिनरी और कॉन्जुगेट फॉर्म। अगर बी इमेजिनरी है तो हो सकता है एक रूट रियल और एक रूट इमेजिनरी, तो इस पर ज्यादा फोकस नहीं करना क्योंकि इसमें कहीं भी रियल रूट्स की बात नहीं की गई है। और आप देख सकते हो जब आप इसमें बी को जीरो लोगे ना तो ये तो आ गया x square equal to one, मतलब इससे तो अचीव होगा क्या, x equal to plus minus one, और इसमें बी को जीरो लोगे तो इससे क्या अचीव होगा, x equal to zero को माइनस वन। तो देखो बी इक्वल टू जीरो लेने पे भी क्या होगा, वन रूट आ गया कॉमन, तो वो तो ऑप्शन में है नहीं, अदरवाइज बी को जीरो भी ले सकते हैं। अगर ये बोल देता कि the real value of b for which this and this equation has one root common, तो फिर आपको b equal to zero answer fill करना मस्ट होता, ठीक है। तो अभी तो इसके अकॉर्डिंग आपको गिवन ऑप्शन के according minus root three iota answer fill करना है सेकंड ऑप्शन। अब अपन इसके बाद बात करते हैं सेक्शन बी की, इसमें ओनली फाइव क्वेश्चन है, तो देखो one by one. First question क्या है, let of n belongs to natural number और एक फंक्शन है f of n equal to log n base eight, ये कब लेना है, if log n base eight is an integer, जब इसकी वैल्यू इंटीजर है तो एफ, एफ एन को ये मानना है, अदरवाइज इसको लेना है जीरो। तो बताओ sigma r equal n equal to one से two thousand twenty two f of n की वैल्यू क्या होगी। तो देखो एक बात करते हैं अपन, लॉग एन बेस एट की वैल्यू इंटीजर कब को हो सकती है, तो देखो एन वन से स्टार्ट है, तो सीधी बात है जब आप एन को वन लोगे तो हाँ लॉग एट बेस वन इंटीजर आ गया जीरो, तो लॉग वन जीरो। एन को सात एट लोगे तो एट बेस एट वन आ गया, तो अगला क्या आएगा लॉग, तो इसकी वैल्यू भी इंटीजर होगी। अगला क्या होगा एट स्क्वायर, उससे पहले तो नॉन इंटीजर आएगा, तो ऐसे लिखना ज्यादा बेटर है, लॉग एट बेस एट स्क्वायर, अगला लॉग बेस में एट एट क्यूब, और ये प्रोग्रामिंग लास्ट तक चलती रहेगी। लेकिन लेना कब तक है, सीधी सीधी बात है, एफ ऑफ एन का मतलब क्या है, सिग्मा लगाओगे तो f of one, f of two, ये जो एन है ये मैक्सिमम कितना हो सकता है टू थाउजेंड ट्वेंटी टू। तो बेटा जब एट का क्यूब करोगे ना तो ये तो twenty two thousand twenty two से लेस होगा, eight into eight sixty four into eight. जब आप एट की पावर फोर करोगे, एट की पावर फोर का मतलब क्या होगा सिक्सटी फोर इंटू सिक्सटी फोर। चलो पहले एट क्यूब देख लो, एट क्यूब का मतलब eight into eight into eight, eight का मीनिंग होता है टू की पावर थ्री, ये भी टू की पावर थ्री और ये भी टू की पावर थ्री। तो बेटा ये पता होना चाहिए टू की पावर नाइन की वैल्यू होती है पाँच सौ बारह, और ये क्या आएगा टू की पावर सिक्स और ये भी टू की पावर सिक्स, ये आ गया टू की पावर ट्वेल्व, ये आ गया कितना टू की पावर टेन होता है बेटा एक हजार चौबीस, और एक हजार चौबीस गुणा चार ये जाएगा अड़तालीस सौ समथिंग समथिंग, ठीक है ना। तो कोई मीनिंग नहीं है इसका, मतलब अपन जब इसमें एन की लिमिट पुट करेंगे वन टू थ्री फोर फाइव, तो ये इंटीजर वैल्यू कब देगा, जब एन को वन लोगे जब इंटीजर होगा, तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग इसका आउटपुट जीरो आ गया। दोबारा सुनो, जब आप सिग्मा ओपन करोगे तो एन को वन पुट किया तो f of one log one zero, two three four seven तक तो जीरो ही लेना है, हटाओ। उसके बाद एट लोगे तो लॉग वन आ गया, फिर दोबारा जीरो, एट स्क्वायर का मतलब सिक्सटी फोर आ जाएगा तो टू आ गया, फिर थ्री आंसर, बस इतना ही होगा। आगे सब क्या बन जाएंगे जीरो, तो इसका आंसर है three two five one six, six answer इसका फिर करना। एक टेक्निकल है, थोड़ा सोचने वाला क्वेश्चन था, ठीक है। चलो सेकंड क्वेश्चन देखो, the total number of real solution of the equation x minus one का मोड की power a equal to x minus one का क्यूब, जिसमें ए गिवन है दिस पार्ट। तो देखो क्या थीम है इस करने की, अपन ने एक बात पढ़ी हुई है कि बेस इक्वल हो तो पावर को कंपेयर कर सकते हैं, बट इसमें बेस थोड़े अभी अनइक्वल है। तो सबसे पहले तो देखो क्या करना अपन को, ध्यान दो सभी, मोड की वैल्यू ऑलवेज कैसी होती है, पॉजिटिव। पॉजिटिव की पावर समथिंग जो ऑलवेज पॉजिटिव। तो बेटा जब लेफ्ट पार्ट आपका ऑलवेज पॉजिटिव है तो right part must be positive. तो बेटा अल्टीमेटली ये पावर ऑड है, तो x को वन और वन से ग्रेटर होना मस्ट है, तो इस क्वेश्चन की कंडीशन है, ठीक है। X अगर वन से ग्रेटर होगा तो then right part must be positive. और जब आपने मेंशन कर ही दिया कि x आपका वन और वन से ग्रेटर है तो then mode क्या होगा, प्लस के साथ ओपन होगा, तो अल्टीमेटली क्वेश्चन क्या जाएगा, x minus one की power a equal to x minus one का क्यूब। अब इसके बाद इसको सॉल्व करने की टेक्निक क्या है ये थोड़ा पता होना चाहिए। ये सब पढ़ते हैं कि बेस इक्वल हो तो बेटा पावर सेम होती है, बट ये थ्योरी ओनली कब सही है, जब बेस इक्वल है बट कांस्टेंट हो, तो सिंगल आंसर है x equal to y. But अगर बेस आपका वेरिएबल है तो फिर मोर देन वन कंडीशन है। तो लिखते हैं पहले, पहली कंडीशन सेम है कि बेस इक्वल है तो पावर को क्या कर सकते हैं, इक्वल, तो ए थ्री आ गया। और एक बात सुनो, क्वेश्चन में log x आ रहा है ना, तो x positive ही होना चाहिए। चलो ये तो लिखने की जरूरत नहीं है, जब ये लिख चुके हैं तो ऑलरेडी पॉजिटिव होगा वो तो। तो a की वैल्यू पुट करने पे क्या जाएगा, log x base ten का होल स्क्वायर माइनस इस टू को मल्टीप्लाई में ला सकते हैं, तो माइनस टू लॉग ऑफ, देखो इसके फैक्टर करोगे आप, इसको एक तो x equal to कोई नहीं टी मान लो ना इसको, तो सबसे बेटर है t square minus two of t, तो इसके फैक्टर होंगे कितने, t plus three into t minus, एक मिनट रुके आप, टी को जब प्लस थ्री लोगे, नहीं ये गलत कर दिया, इसके फैक्टर होंगे t minus one and t plus one, तो इससे तो एक आ गया टी इक्वल टू थ्री और एक आ गया माइनस वन। टी का मीनिंग क्या, log x base ten equal to three comma minus one, log को इधर शिफ्ट करो तो एक तो x आ गया टेन का क्यूब मतलब वन थाउजेंड, एक टेन की power minus one by ten, but mention किया हुआ है एक्स वन से बड़ा है तो ये तो हो गया गलत, तो एक आंसर तो आ गया x equal to one thousand, ठीक है, ये आंसर हो गया। उसके बाद सेकंड कंडीशन देखो क्या लगानी है अपन को, एक आंसर तो किसका क्या आ गया बोलो वन थाउजेंड। अब उसके बाद देखो नेक्स्ट केस क्या होगा, ये थोड़ा ध्यान रखें, जब भी बेस आपका वेरिएबल हो तो फर्स्ट कंडीशन तो क्या है कि बेस इक्वल है तो पावर के इक्वल कर सकते हैं। अब एक बात खुद सोचो, अगर ये बेस वन आ गया तो वन की पावर is one और दिस की पावर थ्री is also one, तो बेस वन है तो पावर चाहे कुछ भी हो, this is always to. तो सेकंड कंडीशन होगी x minus one equal to one, तो then we will get x equal to two. तो ये भी इसका आंसर क्या होगा बोलो, करेक्ट। थर्ड कंडीशन हो रहा है बट वो उसमें यूज होंगे नहीं बेसिकली। <clears throat> अगर मोड आपका जीरो हो जाए, सॉरी बेस जीरो, तो बोथ पावर आर पॉजिटिव, क्योंकि जीरो की पावर पॉजिटिव is zero और जीरो की पावर थ्री ऑल्सो जीरो। तो थर्ड केस क्या होगा, अगर आपने बेस को जीरो लेट किया तो then we will get x equal to one.
X को वन ले सकते हैं, क्या ले सकते हैं, x को वन। तो x को वन लेने पे बेस जीरो आ गया। तो ध्यान दें जब थर्ड केस अप्लाई करें तो बेस अगर आपका जीरो है तो पावर क्या होनी चाहिए, पॉजिटिव। तो देखो थ्री तो पॉजिटिव है तो जीरो की पावर थ्री जीरो। एक बार लेफ्ट में रख के देखो, लेफ्ट कौन है, ए, ए कहाँ चला गया, ए का मीनिंग दिस पार्ट है। तो जब इसमें x को वन लोगे, log one zero log one zero, इसका मीनिंग जब x को वन लोगे तो a zero आ गया, मतलब जीरो की पावर जीरो, और ये पता होगा जीरो की power zero is not define, इसकी वैल्यू जीरो नहीं होगी बेटा। तो देन आपको x को वन सेलेक्ट नहीं करना है, मतलब इंक्लूड नहीं करना है। फोर्थ केस और होता है base is minus one, but इसमें तो मोड था अल्टीमेटली, तो माइनस वन हो नहीं सकता, ठीक है ना। तो ओनली थ्री केस है, ये आंसर भी रॉन्ग है, तो इसके ओनली टू आंसर करेक्ट है, टू एंड वन थाउजेंड। क्वेश्चन नहीं पूछा गया है then the total number of real solution, तो आपको इसका टू आंसर बेटा फिल करना है। थर्ड क्वेश्चन क्या देखो, the number of real solution of the equation this part. आपको एक एक्सपोनेंशियल इक्वेशन गिवन है, इसके बताओ रियल सॉल्यूशन कितने होंगे टोटल। तो एक काम करो ना, इस इक्वेशन में सब तरफ कौन आ रहा है, e की पावर x, तो आप एक लेट करें e की पावर x को t लेट करो। और अभी ध्यान रखें जब भी e की पावर x को t लेट करते हो तो e की पावर x की वैल्यू ऑलवेज कैसी होती है, पॉजिटिव, इसका meaning t must be positive. चलो उसको पुट कर देते हैं, तो e की power two x t square आ गया, अगला t आ गया, e की पावर माइनस टू एक्स क्या होगा, one by two square, this is one by t equal to three, this is one by t square plus one by sorry, ठीक है। देखो लेफ्ट में तो टी स्क्वायर एलसीएम, तो क्या हो जाएगा टी की power four plus t cube plus one plus t upon t square, और राइट साइड में भी टी स्क्वायर एलसीएम लो तो क्या आ गया one plus t cube upon t square. ये पार्ट कैंसिल आउट, सबको लेफ्ट में करो ट्रांसफर, तो क्या आ गया टी की पावर फोर, देखो ये टी क्यूब ये प्लस थ्री टी क्यूब, इधर आके माइनस थ्री तो क्या आ जाएगा माइनस के टू टी क्यूब। उसके बाद देखो टी स्क्वायर तो उसमें है ही नहीं ना बेसिकली, तो then this part is plus t plus three plus one, तो minus two equal to zero आ गया। इतना आने के बाद देखो इसमें टी क्यूब कॉमन लोगे, टी क्यूब कॉमन लेने पे टी माइनस टू आ गया, प्लस वन कॉमन लोगे तो ये भी क्या आ गया टी माइनस टू। अल्टीमेटली एक तो फैक्टर क्या आ गया टी माइनस टू और एक आ गया t cube plus one equal to zero, तो उसको लिखते हैं अपन। तो टी माइनस टू जब कॉमन लोगे बेटा तो remaining part is T cube plus one equal to zero. तो इससे एक तो आ गया टी टू, इससे क्या आ जाएगा t cube equal to minus one, तो इससे टी क्या आएगा बोलो माइनस वन। बेसिकली क्यूबिक है तो आप इसमें a cube plus b cube का फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आप इसमें a cube plus b cube का फॉर्मूला अप्लाई करोगे, और सीधी बात है इसके फैक्टर कर सकते हो ना आप, a plus b into a square plus b square minus a b zero. तो इसका तो डी नेगेटिव है, रूट से मेजर तो ओनली टी माइनस वन आ गया, बट टी कैसा होगा बोलो पॉजिटिव, तो ये भी आंसर होंगे। तो ओनली टी की वैल्यू क्या अचीव हुई टू, तो टी का मीनिंग टू की power x equal to two, तो एक्स क्या जाएगा एल एन टू। तो क्या आंसर है, ओनली इसका वन सॉल्यूशन है, सिंगल सॉल्यूशन। तो इसने ये पूछा है नंबर ऑफ रियल सॉल्यूशन, तो इसका एक ही रियल सॉल्यूशन है, तो आपको इसका वन आंसर फिल करना है। ठीक है, एक सिंपल सा क्वेश्चन है, बट स्टार्ट कैसे करना है ये मेन था। उसके बाद देखो इसका सेकंड लास्ट पढ़े क्वेश्चन को। The number of values of parameter a, the number of values of parameter alpha. Alpha एक पैरामीटर है जिसकी नंबर ऑफ वैल्यूज आपको कैलकुलेट करनी है कि कितनी नंबर ऑफ वैल्यूज होंगी। अल्फा के मैंने जीरो से two pi, for which the quadratic function, ये एक क्वाड्रेटिक फंक्शन है, is a square of linear function. ये आपको पता होना चाहिए, कोई भी quadratic expression is a square of linear function, इसका मीनिंग क्या है, वो आपका एक परफेक्ट स्क्वायर है। ध्यान दो, जैसे लेट एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है a x square plus b x plus c, it is become a square of linear function. आप स्क्वायर ऑफ लीनियर फंक्शन बोलो या is become a perfect square. एक बात बताओ, परफेक्ट स्क्वायर का मतलब इस पे रूट लगाने से रूट रिमूव हो जाना चाहिए, तो कब हो सकता है जब इसके both roots are equal, x minus alpha x minus alpha. अगर इसके दोनों फैक्टर सेम है तो इसका मीनिंग क्या है, वो एक परफेक्ट स्क्वायर है, square of a linear function. तो ultimately this expression is become a square of linear function या फिर is become a perfect square. इसका मतलब इसके बोथ रूट्स इक्वल हैं, तो अल्टीमेटली इसका आपको ओनली डी जीरो करना, बस ऑटोमेटिक आंसर जाएगा। डी का meaning b square, this is b, this is a और दिस इज सी। तो टू कोस अल्फा का स्क्वायर क्या आ गया, four cos square alpha minus four, a का मीनिंग साइन अल्फा और सी का मीनिंग वन बाई टू ब्रैकेट में sine alpha plus cos alpha equal to zero. बस इसको सोल्व कर दो तो आपको एक ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन को क्या करना है सोल्व। ये साइन अल्फा है, ये कोस अल्फा। तो देखो ये टू से टू कैंसिल हो गया ना, तो कितना आ गया टू, और टू से टू कैंसिल करने पे टू आ गया, तो क्या रहेगा टू सी स्क्वायर का मतलब cos square minus sine alpha sine alpha minus के sine square alpha और माइनस आ गया sine alpha cos alpha equal to zero. अब इसका बेटर ऑप्शन क्या, एक काम करो सी स्क्वायर से डिवाइड कर दो, मतलब कोस स्क्वायर से, तो it is become quartic in tan single trigonometric में, तो two minus this is tan square alpha minus tan alpha zero, ये क्या बन चुकी है टेन में क्वार्टिक, तो इसको अपन इजी वे में सोल्व कर सकते हैं। माइनस से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया tan square alpha plus tan alpha minus two equal to zero. तो इसके बेटा दो फैक्टर होंगे, एक तो हो जाएगा टेन अल्फा प्लस वन और एक फैक्टर होगा tan alpha minus two equal to zero. तो अल्टीमेटली सॉरी वन और एक माइनस टू का स्क्वायर प्लस टू, ठीक है, तो कितना आ गया, एक तो आ गया टेन अल्फा माइनस वन और एक आ गया tan alpha equal to two. तो ध्यान दो सभी, अल्फा जीरो से टू पाई है तो टेन अल्फा की वैल्यू नेगेटिव कहाँ होती है, सेकंड एंड फोर्थ क्वाड्रेंट, तो दो वैल्यू तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग मिलेंगी, और टेन अल्फा की वैल्यू कहाँ होगी, फर्स्ट एंड फोर्थ, तो दो वैल्यू इसके कॉरस्पॉन्डिंग, तो टोटल क्या होंगे इसके फोर सॉल्यूशंस होंगे जीरो से टू पाई में। तो then इसका फोर आंसर आपको फिल करना है। और उसके बाद देखो सेक्शन डी का लास्ट क्वेश्चन है, If two roots of the equation this part are real and distinct, then minimum positive integral value of a is. आपको एक इक्वेशन गिवन है, इस इक्वेशन को जब आप केयरफुली देखोगे तो बेटा ये y क्वाड्रेटिक है, मतलब x की पावर फोर की इक्वेशन है, और इसने बोला गया है this equation has two real and distinct root, then find the minimum positive integral value of a. तो बेटा ये अगर y क्वाड्रेटिक है और क्वेश्चन ने मेंशन किया कि दो रूट्स इसके रियल है, तो हंड्रेड परसेंट दो रूट्स क्या होंगे इमेजिनरी। तो अब यार y क्वाड्रेटिक को चेक करना तो थोड़ा कॉम्प्लेक्स है कि इसके कौन कितने रूट रियल होंगे और कितने इमेजिनरी, और ये दिखना चाहिए कि टू रूट्स रियल लेने हैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, तो टू रूट्स इसके इमेजिनरी होने चाहिए। तो थीम क्या करने की, तो इसमें थीम क्या थी ध्यान दो, ये आपको पता होना चाहिए जब भी किसी भी क्वेश्चन में कौन प्रेजेंट हो x की power four plus x square plus one, तो अपन इसके क्या लिख सकते हैं बोलो फैक्टर। इसके बेटा फैक्टर होते हैं x square plus x plus one और ये होते हैं x square minus x plus one, ये ध्यान रखें। तो देखो एक फैक्टर तो इस दोनों में कॉमन आ जाएगा, तो इससे बेनिफिट होगा बहुत कुछ। मतलब आपने क्या किया, इस फैक्टर को यूज करके अल्टीमेटली जो अपना क्वेश्चन है इसको दो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्या कर दिए सेपरेट। ये पार्ट कॉमन लोगे तो क्या रह गए x square plus x plus one minus of a minus two, और इधर आ गया x square minus x plus one equal to zero.
अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर देते हैं। देखो दिस इज क्या, x square plus x plus one, एक तो ये जीरो आ गया और इसको जीरो करना है तो देखो थोड़ा सोल्व करो। जब आप इनमें एक्स स्क्वायर कॉमन लोगे तो क्या आएगा, इधर से आ जाएगा ए माइनस टू, इधर से आएगा माइनस ए माइनस टू, मतलब माइनस ए प्लस टू, तो क्या बन जाएगा माइनस फोर एक्स स्क्वायर। उसके बाद जब इधर से एक्स लोगे तो इसके करस्पॉन्डिंग तो आ गया ए माइनस टू, ये लो अलग से लिख देते हैं, और इधर से एक्स कॉमन लोगे तो माइनस माइनस प्लस, तो प्लस क्या जाएगा ए माइनस टू। तो अल्टीमेटली कुछ इसमें गड़बड़ी की है, सॉरी ये ए प्लस टू है, हाँ दोबारा से नहीं, जब आप इसको एक्स स्क्वायर कॉमन लोगे तो इधर ए माइनस टू, इधर माइनस ए प्लस टू, तो ए से चला गया तो माइनस फोर एक्स स्क्वायर आ गया। अगेन जब एक्स कॉमन लोगे तो इधर से आया ए माइनस टू, इधर से आया माइनस ए तो माइनस टू, ठीक है ना, माइनस ए, क्योंकि एक माइनस इधर है तो माइनस माइनस क्या बन जाएगा प्लस ए प्लस टू, इधर से तो ए माइनस टू और ये माइनस माइनस प्लस तो ए प्लस टू, तो अल्टीमेटली कितना जाएगा टू ए एक्स, और कांस्टेंट टर्म क्या होगी वन को इससे मल्टीप्लाई किया तो ए माइनस टू और ये माइनस ए प्लस टू, तो अल्टीमेटली दोबारा क्या जाएगा minus four equal to zero. इसमें से माइनस टू से डिवाइड कर दो तो क्या रहेगा two x square sorry minus a x plus two equal to zero. तो दो क्वाड्रेटिक क्वेश्चन में आपने ब्रेक किया। अब सिंपल सी बात है, क्वेश्चन में मेंशन किया गया है कि two roots are real and distinct, ultimately दो रूट क्या होंगे फिर इमेजनरी। और इसको केयरफुली देखो, ये क्वाड्रेटिक है ना, इसका तो डी नेगेटिव आ रहा है, इसका मतलब इसके रूट तो कैसे इमेजनरी। तो बेटा अगर इसके रूट्स इमेजनरी है तो इसके रूट क्या होंगे must be real and distinct. तो देन इसका लिखोगे d greater than zero, d का meaning b square, a square minus four a c, तो कितना जाएगा सिक्सटीन ग्रेटर देन जीरो, तो स्क्वायर रूट लो इसका, ये आ गया a square greater than sixteen, then mod a greater than four. तो उसने क्या पूछा गया है ए की मिनिमम पॉजिटिव इंटीग्रल वैल्यू, तो फोर से ग्रेटर इसकी मिनिमम पॉजिटिव इंटीग्रल वैल्यू आपको क्या फिल करनी है बोलो फाइव, तो इसका फाइव आंसर फिल करना है, ठीक है। चलो उसके बाद अपन इसके एडवांस के पेपर की बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू बेटा। हेलो स्टूडेंट, तो अब अपन इसके बाद बात करते हैं JEE एडवांस के पेपर की। तो देखो इसमें टोटल 15 क्वेश्चंस हैं। स्टार्टिंग के टू क्वेश्चंस में एक सिंगल पैराग्राफ है, रिमेनिंग एट क्वेश्चन आपके मल्टीपल चॉइस के हैं और फाइव क्वेश्चन बेटा इंटीजर के। तो चलो अपन स्टार्ट करते हैं सेक्शन ए पैराग्राफ वन। क्वेश्चन क्या है पढ़े सभी। कंसीडर दी इक्वेशन x की power four plus alpha minus one into x cube Plus x square plus alpha minus one into x plus one equal to zero. आपको एक वाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है, alpha belongs to R. Then देखो इस क्वेश्चन में क्या क्या पूछा गया, पहले इसको रीड करते हैं अपन। The given equation has two positive and two negative roots if, ये बताना है आपको कि अगर इस इक्वेशन के टू पॉजिटिव रूट्स हैं और टू नेगेटिव है तो बताओ अल्फा की वैल्यू क्या हो सकती है। और अगला ऑप्शन से अगला क्वेश्चन है the given equation has no real roots, this power four की इक्वेशन का नो रियल रूट, तो बताओ अल्फा अगेन क्या होगा। तो देखें इसको करने की थीम क्या है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस पैसेज को थोड़ा केयरफुली देखो, जो गिवन इक्वेशन है इसमें क्या दिख रहा है। देखो फर्स्ट ऑफ ऑल तो इस इक्वेशन में x को जीरो पुट करने पे does not satisfy, zero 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 one, मतलब x इसमें नॉन जीरो होगा। इसको यूं लिखा गया है क्योंकि अगर x नॉन जीरो है तो बेटा इसको अपन क्या करेंगे, x स्क्वायर से डिवाइड। जैसे ही आप इसको x स्क्वायर से डिवाइड करोगे तो ये आ गया x स्क्वायर, ये जाएगा वन बाई एक्स स्क्वायर। इसको अपन लिख सकते हैं एक साथ x square plus one by x square plus इन दोनों से एक्स स्क्वायर डिवाइड करोगे तो इधर आ गया एक्स, इधर आ गया वन बाई एक्स, और अल्फा माइनस वन क्या जाएगा common, alpha minus one common, और ब्रैकेट में आ गया again x plus one by x और plus x square is one. ये करने के बाद इस x square plus one by x square को भी आप x plus one upon x में क्या कर सकते हो, कन्वर्ट। तो इसको लिख सकते हैं अपन x plus one upon x का होल स्क्वायर माइनस टू और प्लस वन तो माइनस के बना जाएगा, plus alpha minus one x plus one upon x minus one equal to zero. Ultimately आ गया। अब इसमें थीम क्या है, आप एक काम करो x plus one upon x को टी लेट कर लेते हैं। ध्यान दे सभी, let of x plus one upon x को आपने क्या लेट किया, टी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसी को सोल्व कर देते हैं, तो आ गया x square minus t x plus one equal to zero. अब इसका साइड में डी लिख लो, इसकी जरूरत पड़ेगी। इसका डी क्या होगा, टी स्क्वायर माइनस फोर। अब इसमें दो केसेज है, वो अभी लेट कर लेते हैं। D greater than equal to zero का मतलब t square greater than four, then mod t greater than equal to two, और डी लेस देन जीरो का meaning mod t less than two. इसका मीनिंग समझो पहले तो, जब आपने x plus one by x को टी लेट किया तो ये x में क्वाड्रेटिक है। अब सिंपल थीम ये देखो, x की और फोर वैल्यूज आर रियल, इसका मीनिंग क्या होगा, जब आपने इसका डी चेक किया, इसका डी था टी स्क्वायर माइनस फोर, इसका मतलब ये जो एक्स में क्वाड्रेटिक है इसके रूट्स रियल कब होंगे, जब इसका d must be greater than equal to zero. तो मोड टी क्या आ गया टू और टू से ग्रेटर। इसका मीनिंग ये है टी की वैल्यू टू से ग्रेटर, टू और टू से ग्रेटर और माइनस टू और टू से लेस होगी तो then this equation has real roots. थोड़ा फंडा समझें। और mod t less than two आ गया, डी नेगेटिव का मतलब इस क्वाड्रेटिक के रूट्स इमेजिनरी कब होंगे, जब टी की वैल्यू क्या होगी माइनस टू से टू के बिटवीन। ये इसकी थीम है। अब आगे क्या करना है, इसकी कोई जरूरत नहीं है, ये अपन ऑलरेडी इसको कन्वर्ट कर चुके हैं तो इसको रिमूव कर देते हैं इधर से। तो अपने क्वेश्चन में जब आपने x plus one upon x को टी पुट किया तो अपना एक फंक्शन आ गया let f of t equal to t square plus alpha minus one into t, इसको फंक्शन मान लिया एफ टी। अब केयरफुली सुनो, इसका कोफिशिएंट पॉजिटिव है तो इसका डायग्राम क्या होगा, अपवर्ड पैराबोला, और इसमें एक कॉन्सेप्ट और है, प्रोडक्ट ऑफ रूट आ रहा है नेगेटिव, इसका मतलब हंड्रेड परसेंट एक रूट नेगेटिव होगा और एक रूट पॉजिटिव। ध्यान दें इसमें टी की दो वैल्यू होंगी, टी वन टी टू का प्रोडक्ट पॉजिटिव है तो हंड्रेड परसेंट एक पॉजिटिव होगा दूसरा नेगेटिव। अल्टीमेटली जो एफ ऑफ टी है इसमें एक टी पॉजिटिव एक टी नेगेटिव, तो इसका मीनिंग क्या होगा, जो ये टी में क्वाड्रेटिक है इसके दोनों रूट अगर रियल हैं तो एक रूट तो पॉजिटिव होगा और एक रूट क्या होगा नेगेटिव। मतलब टी की एक वैल्यू टू से ग्रेटर है और एक वैल्यू माइनस टू से लेस है तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग आपको एफ ऑफ टी की बात कर सकते हैं अपन। तो देखो कैसे करना है क्वेश्चन को। आपसे फर्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है two positive and two negative real root. तो बेटा एक बात खुद सोचो, ये देखो ये आपकी टी में क्वाड्रेटिक है, ये सॉरी एक्स में क्वाड्रेटिक है। आप इससे समझो क्वेश्चन ने क्या बोला गया कि एक्स की फोर वैल्यूज हैं, उनमें से दो वैल्यू नेगेटिव हैं और दो वैल्यू पॉजिटिव हैं। इसको ऐसे समझाते हैं, ये लेट दोनों पॉजिटिव है, ये लेट दोनों नेगेटिव है। तो क्या होगा इसमें, ये जो एक्स में क्वाड्रेटिक है इसमें कांस्टेंट टर्म प्लस वन है ना, इसका मतलब इसके प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या है वन, प्रोडक्ट ऑफ रूट वन आ गया और सम ऑफ रूट कितना आ रहा है टी। तो एक बात खुद बताओ, अल्फा बीटा का मल्टीप्लाई पॉजिटिव है, इसका मतलब alpha and beta both are positive both are negative, दोनों पॉजिटिव है तो टी भी पॉजिटिव होगा। अल्फा और बीटा अगर दोनों पॉजिटिव हैं तो टी भी पॉजिटिव। तो बेटा सीधा साधा मीनिंग ये है कि जो पावर फोर की इक्वेशन है इसके टू रूट पॉजिटिव हो तो वो टू रूट पॉजिटिव कब हो सकते हैं, जब टी पॉजिटिव होगा बट वो टी की वैल्यू टू और टू से ग्रेटर होगी, और अल्फा बीटा का प्रोडक्ट नेगेटिव होगा फिर भी प्रोडक्ट बना सकता है, इस केस में टी नेगेटिव आ जाएगा। लिख सकते हैं अपन अल्फा बीटा का, अल्फा और बीटा नेगेटिव है तो प्रोडक्ट तो पॉजिटिव होगा वन, लेकिन टी कैसा जाएगा नेगेटिव। तो सीधी सीधी बात ये मिली इससे कि इस क्वाड्रेटिक के टू रूट्स पॉजिटिव और टू रूट्स नेगेटिव कब हो सकते हैं? तो दो रूट तो पॉजिटिव होंगे जब t पॉजिटिव हो but greater than equal to two, क्योंकि t अगर माइनस टू से टू लोगे तो इसके रूट्स क्या बनेंगे, इमेजिनरी, जो आपका अगला पार्ट है वो बात की बात है। तो t की वैल्यू जीरो से ग्रेटर या टू और टू से ग्रेटर, तो टू रूट्स आर पॉजिटिव, और t की वैल्यू नेगेटिव मतलब माइनस टू से लेस, तो then again two roots are negative. तो देखो इसको करने की थीम क्या आप समझें, आप, आपको अल्टीमेटली t की वैल्यू फाइंड आउट करनी है कि t की वैल्यू क्या होंगी। तो देखो इस f ऑफ t का डायग्राम क्या होगा, अपवर्ड पैराबोला, जीरो पे नेगेटिव आ रहा है, ये लो, ये इसका डायग्राम बन गया, जीरो पे वैल्यू नेगेटिव है। और अब आप एक बताओ कि t का डायग्राम है, t की एक वैल्यू तो क्या चाहिए, दो से ग्रेटर, एक माइनस टू से लेस। अगर t एक, t की वन वैल्यू टू से ग्रेटर है और t की वन वैल्यू माइनस टू से लेस है, सिंपल सी बात ये है, ये जो t में क्वाड्रेटिक है f ऑफ t में, ये t में जो क्वाड्रेटिक है इसके दो रूट होंगे T one T two, T one T two का प्रोडक्ट नेगेटिव है तो टी वन की एक वैल्यू पॉजिटिव है और टी टू की एक वैल्यू नेगेटिव है। सिंपल सी बात ये है, इससे दो वैल्यू अचीव होंगी, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। अल्टीमेटली इस ओरिजिनल इक्वेशन के चार रूट होने के लिए एक रूट, एक टी पॉजिटिव और टू और टू से बड़ा तो बहुत रूट्स आर पॉजिटिव, एक टी नेगेटिव और less than equal to minus two तो बहुत रूट्स आर नेगेटिव. तो सिंपल सा कॉन्सेप्ट ये लगाना है कि ये जो एफ ऑफ टी है आपका, इसमें एक टी टू और टू से ग्रेटर हो और एक टी टू और माइनस टू और टू से लेस हो, तो देन आपके ओरिजिनल इक्वेशन के two roots are positive and other two are negative. तो सिंपल सी बात, एफ ऑफ टू के करस्पॉन्डिंग वैल्यू या तो नेगेटिव होगी या एग्जैक्ट टू होगी। तो आप कंडीशन अप्लाई करोगे f of two less than equal to zero और f of minus two is less than equal to zero. F of two, x को टू रख दो, टू का स्क्वायर फोर माइनस वन, ये लिख देते हैं फोर, टू रखने पे two alpha minus one minus T two लेने पे टू अल्फा माइनस टू आ गया, sorry, must be less than equal to zero. तो इससे आ गया two alpha less than minus one, तो अल्फा लेस देन जाएगा माइनस के हाफ। सिमिलरली एक आपको करना है एफ ऑफ माइनस टू की value again less than equal to zero, तो इससे क्या होगा, टी को पुट करो माइनस टू, तो एफ ऑफ माइनस टू क्या होगा, फोर माइनस टू से मल्टीप्लाई किया तो minus two alpha plus two minus one less than equal to zero, ये प्लस फाइव अल्टीमेटली आ गया alpha greater than equal to five by two. तो देखो ये तो कहता है अल्फा की वैल्यू माइनस हाफ से लेस, ये बोलता है अल्फा की वैल्यू फाइव बाई टू से ग्रेटर, तो अपन को तो दोनों कंडीशन को क्या करना है, साइमल्टेनियसली ट्रू, तो then no value of common. तो इस फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर तो होगा alpha belongs to phi. Alpha की ऐसी कोई वैल्यू नहीं ले सकते जिसके along this equation has two positive and two negative real roots. तो इसका तो फोर्थ ऑप्शन होगा, अभी देखते हैं उसको। उसके बाद इसके सेकंड पार्ट में क्या थीम है, सेकंड पार्ट में बोला गया है कि all four roots are imaginary, तो इसके दो ऑप्शन है, दो केसेज होंगे। एक केस तो क्या होगा, अगर ये जो एफ ऑफ टी में क्वाड्रेटिक है, अगर टी वन टी टू दोनों की वैल्यू अगर माइनस टू से टू के बिटवीन लोगे, मतलब उल्टा हो जाएगा ये, अगर टी वन टी टू की जो दोनों वैल्यू है ये माइनस टू से टू के बिटवीन लोगे तो then both roots are imaginary, क्योंकि टी की वैल्यू जो माइनस टू से टू के बिटवीन लोगे तो इसका डी नेगेटिव आ गया ना ओरिजिनल का, इसका रूट्स इमेजिनरी होंगे। तो इसके करस्पॉन्डिंग क्या होगा, इसमें कंडीशन लगा देना, तो उल्टा करोगे तो इससे तो मिलेगा अल्फा लेस देन एक लेस देन फाइव बाई टू, एंड इससे मिलेगा अल्फा ग्रेटर देन माइनस के, तो अल्फा बिलोंग्स टू क्या आएगा, माइनस हाफ से फाइव बाई टू। तो एक आंसर इसके, बाकी कंडीशन लगा देना डी, ये सब कुछ आपका ऑलवेज ट्रू होगा, क्योंकि देखो इसका जो डी है वो कितना है, अल्फा माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस फोर, इसका डी तो ऑलवेज पॉजिटिव है, तो डी से इस पर कोई इफेक्ट नहीं होगा, डी इसका ऑलवेज ट्रू है। तो इस तरीके से इसका आंसर आपको टिक करना है। केस दूसरा भी लेते हैं स्टूडेंट, ये जो एफ ऑफ टी में क्वाड्रेटिक है, अगर टी इमेजिनरी है तो इसके रूट भी क्या होंगे, इमेजिनरी, बट इसमें इस क्वाड्रेटिक रूट्स इमेजिनरी कभी नहीं हो सकते, हंड्रेड परसेंट इसके रूट्स तो रियल ही होंगे ना। क्यों? क्योंकि इसका डी कितना है, अल्फा माइनस वन का स्क्वायर प्लस फोर, तो इसका डी पॉजिटिव है तो इसके रूट्स रियल होंगे। ओनली टी की वैल्यू माइनस टू से टू के बिटवीन लोगे उसी केस में इस ओरिजिनल के इक्वेशन क्या होंगे बोलो, इमेजिनरी। तो इस तरीके से करना है, तो एक अच्छा सा क्वेश्चन है। चलो तो देख लें लास्ट में, तो फर्स्ट क्वेश्चन में तो पूछा गया था टू पॉजिटिव टू नेगेटिव, तो इसका तो फोर्थ ऑप्शन फिल करना है आपको, और गिवन इक्वेशन है नो रूट्स, तो इसका आपको थर्ड ऑप्शन बेटा फिल करना है, ठीक है। उसके बाद देखो section B multiple choice questions, तो देखें इसमें टोटल एट क्वेश्चंस है। फर्स्ट क्वेश्चन क्या देखो, if the equations this comma this comma this have exactly one common root then which of the following is oblique are correct. आपको क्या बोला गया है, थ्री क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है और इनका only one root common, only तीनों इक्वेशन का only one root common exactly. तो बताओ which of the following, P Q common root is four and sum of all uncommon root, जो रिमेनिंग रूट्स है उनका समेशन बताना है। तो देखो क्या थीम है करने की, देखो क्या बेटर ऑप्शन है। आप एक काम करें, इसके रूट्स लेट करते हैं, जैसे लेट ये जो फर्स्ट इक्वेशन है इसकी रूट आप लेट करो अल्फा बीटा, क्योंकि जब आप खुद सोचो इसमें बोला गया कि कॉमन रूट बताओ, इसका मतलब अल्फा बताना ही पड़ेगा आपको, अनकॉमन रूट का सम बताओ, अल्टीमेटली आपको ऑल रूट्स की वैल्यू को सेपरेट क्या करना पड़ेगा, कैलकुलेट। तो अपन लेट करते हैं इसको, इसके रूट अल्फा बीटा लेट करें, एक रूट कॉमन है तो अल्फा गामा और एक लिखते हैं अल्फा। बस अपन को अल्फा बीटा गामा डेल्टा सबकी वैल्यू चाहिए, और ये आ गया तो पी क्यू तो मिल ही जाएगा। तो देखो क्या थी मैं एक बार लिखो सम ऑफ रूट फर्स्ट का, अल्फा प्लस बीटा आ गया p plus q, similarly second में alpha plus gamma two q, और थर्ड में alpha plus delta two p plus, तीन रिलेशन तो ये अचीव हो चुके हैं। उसके बाद प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या होगा, फर्स्ट में तो क्या आ गया अल्फा बीटा फोर, सेकंड में आ गया अल्फा गामा एट और थर्ड में आ गया अल्फा डेल्टा ट्वेल्व। अब एक काम करो, इसको सिंपल करने का मेथड है, अल्फा बीटा बीटा गामा, तो एक काम करो उसको डिवाइड कर दो, तो इससे क्या रेशियो मिल गया, बीटा अपॉन गामा आ गया वन बाई टू, और इन दोनों को डिवाइड करने पे जाएगा gamma upon delta is two by three. तो इन दोनों से क्या कंक्लूजन मिला, बीटा को के मानोगे तो गामा टू के और डेल्टा थ्री के, तो मैं लिख सकता हूँ लेट अल्फा को तो लेट कर लेते हैं, सॉरी इससे लेट कर लेते हैं, बीटा को के लोगे तो गामा क्या आ गया टू के, और गामा को टू लोगे तो डेल्टा क्या आ जाएगा बोलो थ्री के, ये लो। अब अल्टीमेटली के लाना है, सिंपल सा थीम। अब इस के की वैल्यू के लिए अगेन क्या किया मैंने, देखो बस थोड़ा गुणा भाग करने अपन को, अपन इन दोनों में से इक्वेशन को माइनस कर देते हैं, तो क्या जाएगा beta minus gamma equal to this minus this, तो ये आ गया p minus q. Beta two k है, सॉरी बीटा के है, गामा टू के है, तो beta minus gamma minus k, तो इससे के अचीव हो गया क्यू माइनस पी, ठीक है, क्या आ गया बोलो क्यू माइनस पी। सिमिलरली अब क्या करते हैं, एक बार इन दोनों इक्वेशन को माइनस करो, ऐसे कुछ करना पड़ेगा सिंप्लीफिकेशन के लिए, तो then we will get gamma minus delta, this is this minus this, ये आ गया Q minus two P, gamma two k delta three k, तो अगेन माइनस के, तो इससे के कितना आ गया बोलो, इससे के आ गया टू पी माइनस क्यू। अब एक काम करो ना, इन दोनों इक्वेशनों से के की वैल्यू को इक्वल कर देते हैं। जैसे ही आप दोनों से के की वैल्यू को इक्वल करोगे तो क्या आ गया two p minus q equal to q minus p, two p minus q equal to q minus p, तो ये आ गया बेटा three p equal to two q. क्या आ गया बोलो three p equal to two q, three p two q आ गया। अब अपने एक काम करते हैं, पी और क्यू की वैल्यू भी के की टर्म में लिख लेते हैं। तो एक काम करो ना, थ्री पी टू क्यू आ गया, तो इसमें सुनो, इसमें अपन क्यू की वैल्यू पुट कर देते हैं, तो पी और क्यू की वैल्यू भी आपको क्या मिलेगी, के की टर्म्स में अचीव हो सकती है। तो देखो K equal to two P minus Q, Q का मीनिंग थ्री पी बाई टू, ये लो, तो कितना आ गया two P minus three P by two, P by two, तो पी तो कितना आ गया बोलो टू के, पी क्या जाएगा बोलो टू के, पी टू के आ गया, तो पी टू के लोगे तो क्यू कितना आ गया थ्री के, क्योंकि टू कैंसिल आउट हो गया, ये लो। अब देखो सब कुछ अपन ने स्प्लिट कर दिया के की टर्म में, अल्फा बीटा गामा, और सिंपल सी बात है जब बीटा के है तो बीटा को के लोगे तो अल्फा क्या आ गया four K, four by K sorry, alpha आ गया फोर बाई के। अल्टीमेटली आपने क्या किया, अल्फा बीटा गामा डेल्टा और पी क्यू सबको के की टर्म में स्प्लिट कर दिया। अब के की वैल्यू लानी है तो एक सिंपल सा ऑप्शन है, किसी भी एक रिलेशन को पकड़ो, जैसे फर्स्ट रिलेशन लिया, इसमें अल्फा बीटा पी क्यू सबकी वैल्यू पुट करो इन टर्म्स ऑफ के। जैसे आप इनको पुट करोगे तो देखो क्या आएगा, ध्यान दो, अल्फा की जगह फोर बाई के, इसकी जगह के, और ये कितना आ गया फाइव के, सॉरी ये थ्री के था, तो कितना रह जाएगा बोलो four K equal to this is K square equal to आ गया वन, तो के कितना आ गया बोलो प्लस माइनस वन। अब इसमें दोनों ऑप्शंस पॉसिबल हो सकते हैं, if K equal to one, अगर के को वन लोगे तो देखो पी टू आ गया, क्यू थ्री आ गया, ये लो first of second option. K को वन लोगे तो एक रूट फोर आ गया, और उसके बाद के को वन लोगे तो जो अनकॉमन रूट है बीटा गामा डेल्टा, इनका सम कितना है सिक्स के, तो के वन है तो सिक्स आंसर, तो इसके all four options are correct. K minus one के अकॉर्डिंग भी अपन ये काम कर सकते हैं, ठीक है। चले उसके बाद देखो इसका सेकंड क्वेश्चन क्या बोला गया है, the value of p for which the inequality log base में पी स्क्वायर प्लस वन, और इसका नंबर है three x square minus two x plus six minus p must be greater than equal to cos square theta, bracket में one minus four sine square theta का whole square minus cos square theta is satisfy for all real values of x and theta. ये जो इनइक्वलिटी है ये x और थीटा की ऑल वैल्यू को क्या करती है सेटिस्फाई। Then बताओ p की कौन कौन सी वैल्यू हो सकती है। तो देखो कैसे करें इसको। सबसे पहले तो एक काम करो, क्वेश्चन में लॉग आ रहा है तो लॉग की कंडीशन, ये वैल्यू कैसी होगी पॉजिटिव, तो सबसे पहले आ गया थ्री एक्स स्क्वायर। जब भी क्वेश्चन में लॉग प्रेजेंट हो, रूट प्रेजेंट है, तो उनकी कंडीशन लगाओगे। ये कौन है अपवर्ड क्वाड्रेटिक, तो पढ़ो अपवर्ड क्वाड्रेटिक की वैल्यू x की ऑल वैल्यू के लिए पॉजिटिव, तो डायग्राम नंबर this part, और इसकी कंडीशन क्या अप्लाई करोगे d less than zero, d का मीनिंग बी स्क्वायर, तो फोर माइनस चार गुणा तीन बारह, six minus p less than zero, ये थ्री से कैंसिल हो गया, तो कितना आ गया one minus eighteen plus three p लेस देन जीरो, तो हो जाएगा p less than seventeen by three. ये लो p की वैल्यू सेवनटीन बाई थ्री से लेस हुई, एक कंडीशन तो ये। लॉग की सेकंड कंडीशन क्या है, इसका बेस भी पॉजिटिव होना चाहिए, तो ठीक है पी स्क्वायर प्लस वन तो हमेशा पॉजिटिव है, लेकिन बेस में कभी वन नहीं आ सकता, तो बेटा पी को जीरो भी नहीं लेना है, ध्यान रखें, क्योंकि पी को जीरो लेने पे लॉग वन नॉट डिफाइन। अब क्या करना है, इस इनिक्विटी को फर्दर सोल्व करते हैं। तो देखो इनिक्विटी को सोल्व करने का मेथड क्या है, पहले इसको सोल्व करो। तो देखो आप साइन स्क्वायर थीटा को लिखो one minus cos square theta, तो कितना आ जाएगा, फोर से मल्टीप्लाई करो, four cos square theta minus one minus four minus three, ये आ गया। और बाहर ये कोस स्क्वायर थीटा है, ये भी स्क्वायर है, तो स्क्वायर एक साथ लगाओगे तो सी का होल स्क्वायर आ गया। तो किसका फॉर्मूला बन गया, four cos cube theta minus three cos theta, this is also cos theta. ये किसका फॉर्मूला आ गया, कोस थ्री थीटा का स्क्वायर, और ये भी दिस पार्ट है, तो ये सब कुछ कैंसिल आउट होकर क्या बन जाएगा बोलो, जीरो आ गया। बस ये देखना था, जीरो आ गया। तो इसका मीनिंग क्या होगा देखें, ये जब टर्म सारी की सारी जीरो है तो इस लॉग को इधर शिफ्ट कर दो। और एक बात सुनो, ये अपन को पता है कि लॉग का बेस अगर वन से बड़ा है तो sign does not change inequity का, और वन से लेस है तो साइन को चेंज करते हैं। और जब ये आपको पता है पी स्क्वायर की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होगी, पॉजिटिव प्लस वन इज वन से ग्रेटर, तो बेस इसका ऑलरेडी वन से ग्रेटर है, तो इसको इधर शिफ्ट करोगे तो साइन डज नॉट चेंज, तो क्या आ गया three x square minus two x plus six minus p must be greater than equal to this part की पावर जीरो इज वन, तो ये आ गया three x square minus two x plus five minus p greater than equal to zero. वही सेम थ्योरी, क्वार्टिक की वैल्यू जीरो जीरो से ग्रेटर, तो डायग्राम इस पर टच भी कर सकता है, तो then d less than equal to, sorry ये गलत बना दिया, वैल्यू पॉजिटिव तो जीरो और जीरो तो इक्वल टू बी, तो d less than equal to zero करोगे तो इसको सोल्व करने में क्या जाएगा, four minus twelve five minus p, वही सेम थ्योरी, तीन आ गया, तो वन माइनस फिफ्टीन ये जाएगा p less than equal to fourteen by three, ये आ जाएगा, इससे भी लेस इससे भी लेस, तो दोनों का कॉमन क्या आ गया, p less than equal to fourteen by three. Fourteen by three का मीनिंग क्या होगा, three point something something, sorry चार तीन बारह, फोर पॉइंट समथिंग है, तो p की वैल्यू क्या होगी, फोर पॉइंट थ्री से लेस होगी, तो फोर आंसर सही है और एक टू भी करेक्ट है और जीरो फिल नहीं करना है, तो इसका ओनली सेकेंड और थर्ड ऑप्शन ही बेटा आपको फिल करना है।
हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, let solution of the equation x minus two का mod equal to x square plus x plus one are alpha and beta. इस इक्वेशन के two roots given alpha and beta और where alpha greater than beta, alpha को बीटा से बड़ा माना है। Then which of the following options is oblique are correct. तो करना है क्या देखो, तो अल्टीमेटली पहले अल्फा बीटा लेके आते हैं, बाकी काम सब बाद में करना है। तो देखो इसको केयरफुली देखें, इसका डी नेगेटिव आ रहा है तो दिस क्वालिटी की वैल्यू हमेशा कैसी होगी, पॉजिटिव। तो ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, तो अपन को पता होगा शायद अपन मोड हटा के सीधा क्या लगा सकते हैं, प्लस माइनस टू या प्लस माइनस लगा सकते हैं। तो ये आ गया x square plus x plus one equal to plus minus, जब आप टेकिंग प्लस लोगे तो टेकिंग प्लस पे क्या आ गए, x square plus x plus one equal to, तो ये आ गया x square equal to minus three. तो इसके रूट तो क्या होंगे, इमेजनरी, तो इसकी तो बात ही नहीं करनी क्योंकि अल्फा बीटा से बड़ा है तो रियल रूट से सिंपल सी बात, इसको हटाओ। और जब टेकिंग माइनस लोगे तो क्या आ गए, x square plus x plus one equal to minus x plus two. Ultimately मिला x square plus two x minus one equal to zero. ये मिली क्वाड्रेटिक। हाँ, इसके रूट्स क्या होंगे, रियल, और इसी के जो रूट्स हैं उनको नेम दिया गया अल्फा और बीटा। तो चलो इसको अपन दोबारा लिखते हैं साफ सुथरा। मतलब फाइनली इस इक्वेशन को सोल्व करने पे कौन आ गया, x square plus two x minus one equal to zero. तो देखो इसके रूट कौन है, अल्फा और बीटा। तो चलो लिख देते हैं, सम ऑफ रूट तो आ गया माइनस के टू और प्रोडक्ट ऑफ रूट आ गया माइनस के वन। और अपन क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से रूट्स भी कर सकते हैं फाइंड आउट। इसके रूट्स क्या होंगे, minus two plus minus root four और फोर एट बाई टू, और एट का मतलब दो रूट दो, तो एक्स कितना आ गया minus one plus minus root two. Question ने ऑलरेडी मेंशन किया गया अल्फा बीटा से ग्रेटर है तो अल्फा पॉजिटिव लेना है, तो अल्फा पॉजिटिव वाला बड़ा होगा तो ये तो आ गया रूट टू माइनस वन, और बीटा क्या जाएगा माइनस, तो माइनस कॉमन ले लो साथ के साथ, चलो बस। और देखो ये दोनों वैल्यू अपने यूज करते हैं इसको ट्रिग्नोमेट्री में। इतना आने के बाद देखो फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन तो सिंपल है। फर्स्ट ऑप्शन का मीनिंग क्या है, tan inverse alpha minus tan inverse beta. तो सिंपल सी बात है, टेन इनवर्स अल्फा मतलब root two minus one minus टेन इनवर्स बीटा, बीटा की वैल्यू माइनस आ रहा है तो माइनस माइनस प्लस हो गया और ये आ गया रूट टू प्लस वन। और बेटा ये आपको पता होना चाहिए सबको, ये टेन में किसकी वैल्यू होती है ट्वेंटी टू एंड हाफ, मतलब पाई बाई एट, तो ये तो आ गया पाई बाई एट, और ये होती है सिक्सटी सेवन एंड हाफ, मतलब this is three pi by eight triple, तो एट एलसीएम लोगे तो चार पाई, तो अल्टीमेटली आ गया पाई बाई टू आंसर इसका। तो, तो इसका तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट होगा। एक तो ऐसे करना है इसको। फर्स्ट ऑप्शन के बाद देखो सेकंड ऑप्शन में क्या थी मैं, टेन इनवर्स अल्फा, ये तो किसके इक्वल है बोलो, पाई बाई एट के equal, minus tan inverse beta, तो माइनस माइनस तो प्लस हो गया, तो ये आ गया थ्री पाई बाई एट। और आप केयरफुली देखो पाई बाई एट और थ्री पाई बाई एट का सम पाई बाई टू आ रहा है, तो ये पी फोर प्रॉपर्टी से कर सकते हैं ना, इसको अपन आईलेट कर लेते हैं, ये दोनों, इसको ए लिमिट बोलो, इसको बी लिमिट बोलो, और ये कौन है, C square upon S square plus C square. तो अपन ने क्या पढ़ा हुआ है, पी फोर प्रॉपर्टी का मतलब x is replace by a plus b minus x, तो इन दोनों का सम कितना आ रहा पाई बाई टू, ए प्लस बी अगर पाई बाई टू है तो कितना जाएगा ये cos pi by two minus x sine square x और ये एज it is, तो अल्टीमेटली आ गया integration of S square upon S square plus C square. तो जब इन दोनों को ऐड करोगे तो एलसीएम सेम, तो न्यूमीटर में भी क्या आ गया S square plus C square is one, तो दोनों को ऐड करने पे क्या आ गया टू आई इक्वल टू, एक काम करते हैं इसको हटा देते हैं, इससे इसको दोबारा लिख लेना जरूरत पड़े तो, ये आ गया two I equal to a से बी डी एक्स, तो आई कितना जाएगा x b minus a by two. तो एक काम करो सिक्सटी सेवन एंड हाफ, अरे यार आपको थ्री पाई बाई एट में से पाई बाई एट माइनस करना है तो कितना जाएगा pi by two, pi by two upon two pi by, गलत, three pi by eight minus pi by eight, eight LCM two pi, pi by four by pi by eight आ गया लो, तो देन इसका सेकंड ऑप्शन भी क्या होगा बोलो करेक्ट। बस अपन को अल्फा बीटा की वैल्यू का मीनिंग पता होना चाहिए कि टेन में ही किसकी वैल्यू होंगी, बाकी क्वेश्चन सिंपल था ये। फोर्थ ऑप्शन देखो, लॉग बेस में रूट टू, हाँ भाई मोड अल्फा का मतलब क्या होगा रूट टू माइनस वन, क्योंकि तो ऑलरेडी पॉजिटिव है, और मोड बीटा का मतलब मोड लोगे तो क्या आ गया one plus root two, one से वन कैंसिल, तो टू रूट टू, और टू रूट टू का मीनिंग क्या होगा रूट टू की पावर थ्री, तो देन इसका थ्री, तो फोर्थ ऑप्शन भी इसका क्या होगा बोलो करेक्ट। अब अपन चेक करते हैं इसके थर्ड ऑप्शन को, लिख देना अल्फा का मीनिंग तो था रूट टू माइनस वन और बीटा का meaning minus root two minus one, या फिर ये किसके रूट है x square जिसमें alpha plus beta minus two था और अल्फा बीटा माइनस वन था। देखो the value of a ten minus a eight upon two a a nine is minus two, where a n this part, a n का मीनिंग, तो ए टेन का मीनिंग अल्फा की पावर टेन प्लस बीटा की पावर टेन माइनस एट का मीनिंग अल्फा की power eight minus upon twice of a nine. तो सिंपल सी थी है ना, ऐसा क्वेश्चन अपन कर रेगुलर क्वेश्चन कर सकते हैं। इन दोनों में कॉमन लो अल्फा एट, तो क्या आ गया अल्फा स्क्वायर माइनस वन, और माइनस वन की जगह पुट कर सकते हैं ना अल्फा बीटा। सिमिलरली इसमें कॉमन आ गया बीटा की पावर एट, तो then ये आ गया बीटा स्क्वायर माइनस वन, इसको भी क्या लिख सकते हैं अल्फा बीटा, ये वाला पार्ट एज it is. जैसे ही लिखोगे तो देखो एक बीटा कॉमन इधर से एक अल्फा कॉमन, जैसे ही अल्फा और बीटा कॉमन लोगे, इसमें से अल्फा कॉमन लिया तो ये आ गया अल्फा की पावर नाइन, ब्रैकेट में क्या बचा अल्फा प्लस बीटा। इधर आपने बीटा कॉमन लिया तो माइनस बीटा की पावर नाइन, और इधर भी क्या बचा अल्फा प्लस बीटा कॉमन आ गया, और अपॉन में है टू ए नाइन, ये लो ए नाइन से ए नाइन कैंसिल आउट। तो then हाँ एक सेकेंड, जब आप ये लिखोगे तो इसमें देखो नया क्या करना है, जैसे ही आपने इसमें वैल्यू पुट की, गलती सॉरी इधर कर दी, ये प्लस था तो प्लस होगा, सॉरी तो प्लस है तो फिर ये प्लस आ गया, तो ए नाइन से ए नाइन कैंसिल, तो alpha plus beta by two, alpha plus beta minus two है, तो then इसका आंसर क्या बनना माइनस वन, तो ये तो माइनस टू है तो ये फॉल्स है इसका, तो इसका ओनली फर्स्ट सेकेंड और फोर्थ ऑप्शन ही करेक्ट होगा। उसके बाद देखो फोर्थ क्वेश्चन क्या है, the number of solution of the equation x plus one का मोड प्लस एक्स प्लस टू का मोड प्लस एक्स प्लस थ्री का mod equal to a, where alpha belongs to minus four से four and a is a parameter can be. Question का मीनिंग ये है, ए आपका एनी पैरामीटर हो सकता है, तो बताओ दिस इक्वेशन के how many number of solution, कितने सॉल्यूशन हो सकते हैं। तो देखो क्या करना है, आप क्या करो इस फंक्शन का ड्रॉ करो डायग्राम, इसको वायलेट कर दो, y equal to x plus one का मोड प्लस एक्स प्लस टू का मोड प्लस, तो राइट पार्ट क्या आ गया y इक्वल टू, इन दोनों के डायग्राम जितने पॉइंट्स पे क्या करते हैं इंटरसेक्ट, उतने ही क्या होंगे नंबर ऑफ सॉल्यूशन, एक ही वैल्यू कुछ भी हो सकती है, तो इसके अकॉर्डिंग बात करते हैं। तो देखो इसका डायग्राम कैसे ड्रॉ करोगे, देखो ये सारे मोड हैं, तो x को कुछ भी लो, मोड की वैल्यू हमेशा क्या होगी पॉजिटिव, तो डायग्राम इंक्रीज ही करेगा। तो देखो ये माइनस थ्री, ये शॉर्टकट है डायग्राम को ड्रॉ करने का, इन तीनों पॉइंट्स पे जीरो आ रहा था। देखो जीरो पुट करने पे तो वैल्यू सिक्स आती है, जब x को माइनस वन लोगे तो ये जीरो आ गया, ये वन आ गया, ये टू, तो माइनस वन पे वैल्यू क्या मिलेगी आपको थ्री।
माइनस टू लेने पे ये जीरो वन और वन टू आ गया, तो माइनस टू पे टू है तो थोड़ा नीचे लो, ये आ गया माइनस टू कॉमा टू। और माइनस थ्री लोगे बेटा तो माइनस थ्री पे जीरो, ये वन एंड ये टू, तो अगेन क्या आ गया थ्री। मतलब रफली डायग्राम बनाओगे तो क्या होगा, और इन्फिनिटी पे इन्फिनिटी लो या माइनस इन्फिनिटी, डायग्राम पॉजिटिव होगा, ये फिर इधर आया, फिर इधर और फिर आगे यूं चला जाएगा। तो देखो ये इसका क्या मिनिमम पॉइंट है। तो आप ये समझो ना, y इक्वल टू ए की लाइन को ड्रॉ करना है तो अपन ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं, तो कितने सॉल्यूशन, टू सॉल्यूशन। आप इस y इक्वल टू ए की लाइन को इस पॉइंट से टच करा सकते हो तो ओनली वन सॉल्यूशन, या फिर इसके बिलो दी दिस पार्ट तो नो सॉल्यूशन। अल्टीमेटली क्या है, इफ अगर a to से लेस है, a अगर टू से लेस है तो this part does not intersect the given curve, तो क्या आंसर आएगा, नो सॉल्यूशन। अगर a आपका एग्जैक्ट टू है तो क्या आंसर आएगा बोलो, ओनली वन सॉल्यूशन। और इफ a अगर टू से ग्रेटर है तो देन टू सॉल्यूशन। प्रैक्टिकली इस क्वेश्चन का मीनिंग ये है, अगर आप इस क्वेश्चन में a को टू से लेस कुछ भी पुट करो और जब अगेन इस मॉडुलस इक्वेशन को सोल्व करोगे बेटा तो उसका आंसर आएगा नो सॉल्यूशन। A को अगर एग्जैक्ट टू लोगे तो ओनली वन सॉल्यूशन आने वाला है, और a को टू से ग्रेटर कुछ भी लेट करो इक्वेशन को सॉल्व करने पे x की टू वैल्यू आपको क्या होंगी अचीव। तो क्वेश्चन का मीनिंग यही तो था कि the number of solution of equation this part where x minus four से four and a J parameter can be, एक कुछ भी पैरामीटर लो तो बताओ इस इक्वेशन के कितने सॉल्यूशंस हो सकते हैं। तो सिंपल सा बात, a अगर टू से लेस है तो इसका आंसर क्या आएगा, जीरो सॉल्यूशन, तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। A अगर एग्जैक्ट टू है तो ओनली वन सॉल्यूशन, और a to से ग्रेटर तो आपका टू सॉल्यूशन, तो देन इसका first second third option fill होगा। x की लिमिट लगा रखिए तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इधर माइनस फोर होगा इधर प्लस फोर होगा, तो माइनस फोर पे इधर डायग्राम और प्लस फोर पे इधर, तो अपना काम तो इसी से था मेनली। ये पॉइंट क्या होगा, इधर भी वन सॉल्यूशन और इधर भी वन सॉल्यूशन, ठीक है ना। तो हाँ, फिफ्थ क्वेश्चन देखो, if the roots of the equation x square minus a x minus b equal to zero, a b कोई भी रियल नंबर है, आर लाइंग बोथ माइनस टू से टू, इस क्वाड्रेटिक के बोथ रूट्स अगर माइनस टू से टू के बिटवीन है तो बताओ which of the following option is correct. A और बी की मोड की बात की गई है, तो एक काम करो इसको एक फंक्शन ऐड कर लेते हैं f x equal to as a आपको लोकेशन रूट की बात की गई है इसमें, कोफिशिएंट पॉजिटिव है तो डायग्राम क्या होगा, बड पैराबोला। और क्वेश्चन ने क्या बोला गया है, इसके both roots are is lies between minus two से टू, तो डायग्राम इन दोनों में से कुछ भी हो सकता है। तो क्या होगा इस डायग्राम में, एफ ऑफ टू पॉजिटिव होगा, एफ ऑफ टू का मीनिंग एक्स को टू पुट कर दो, तो four minus two a minus b must be greater than zero. Similarly f of minus two b क्या होगा बोलो, पॉजिटिव, एक्स को माइनस टू पुट कर दो तो माइनस टू का square plus plus two a minus b greater than zero. और थर्ड कंडीशन क्या होगी, इसके वर्टेक्स का x coordinate lies between minus two से टू, तो ये आ गया माइनस बी, बी का मीनिंग क्या होगा, minus a upon two, a का meaning one, is lies between minus two से प्लस टू, तो माइनस से माइनस कैंसिल और मल्टीप्लाई करने पे आ गया माइनस फोर से प्लस फोर, मतलब ये हो गया mod a less than four. तो एक ऑप्शन तो इसका थर्ड करेक्ट होगा। उसके बाद देखो ये अपन को पता है बी का इंटरवल भी लिख सकते हैं इससे, सेम साइड इनइक्विटी को अपन डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं। तो जब दोनों को आप ऐड करोगे तो फोर और फोर एट आ गया, माइनस टू बी से plus b two b cancel, तो ये आ गया माइनस के two b greater than zero, तो then b less than four, तो बी लेस देन फोर, तो ये भी ऑप्शन होगा, तो ये भी करेक्ट होगा। उसके बाद आगे वाली थीम क्या देखो, इसमें मोड ए का इंटरवल गिवन है फर्स्ट सेकंड और फोर्थ ऑप्शन है। तो आप एक काम करो, इससे ए की वैल्यू लिखो और इससे ए की वैल्यू। तो देखो फर्स्ट और सेकंड रिलेशन जो है अपने, इन दोनों से ए और बी की वैल्यू क्या होगी, तो इससे क्या होगा, इस टू ए को लेफ्ट में ले आओ तो ये आ गया two a less than four minus b, then b will get a less than two minus b by two. Similarly इससे क्या मिलेगा, ए ग्रेटर देन बी इधर आ गया तो प्लस का और माइनस फोर तो बाई टू करने पे आ गया बी बाई टू माइनस के टू। इन दोनों को केयरफुली देखो आप, एक ऑप्शन तो क्या है, देखो इन दोनों को मर्ज करोगे तो आप लिख सकते हो ना a lies between two minus b by two से लेस और b by two minus two से ग्रेटर। तो एक काम करो, इसमें से माइनस बी कॉमन ले लो आप, ये लो। इसका बेनिफिट क्या हुआ, ये दोनों वैल्यू देखो एक जैसी है, तो अपन एक लाइन पड़ी हुई है, अगर x belongs to minus a से प्लस ए तो then we can write now mod x less than a, तो ये आ गया mod a less than two minus b by two. तो देखो इसके अकॉर्डिंग इसका फर्स्ट ऑप्शन भी अपन फिल कर सकते हैं। आफ्टर that एक ऑप्शन और फिल कर सकते हैं। देखो ये दोनों रिलेशन है, इनका मीनिंग क्या है, आप इस फोर्थ ऑप्शन को देखो, ये बोलता है एक ए की वैल्यू इससे लेस, ये बोलता है इससे ग्रेटर। आपने रिलेशन पढ़ा हुआ है कि मोड एक्स, ध्यान दो पहले ब्लैक बोर्ड पे, कि mod x greater than a का आंसर क्या होगा, x less than minus a union x greater than a। तो जब इसको ओपन करोगे मोड दिस पार्ट, तो a की value b by two minus two से ग्रेटर, ये आ गया, और a less than उल्टा, तो ये आ गया। तो देन इसका फोर्थ ऑप्शन भी आपको फिल करना है, तो इसका फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ ऑप्शन बेटा करेक्ट होगा। उसके बाद देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या करना अपन को, the equation x cube plus a x plus two equal to zero has, ये बोला गया कि बताओ this equation has exactly one root if a belongs to this part, exactly three root if a belongs to this part, exactly two root if a equal to minus three and exactly one root if a belongs to minus three से इन्फिनिटी। तो आपको ये देखना है कि a का क्या इंटरवल है जिसके अकॉर्डिंग इसके रूट्स वन, टू और थ्री हो सकते हैं। तो बेटा जब भी एग्जैक्टली रूट पूछे और किसी वेरिएबल की वैल्यू फाइंड आउट करनी है तो उसका सबसे बेटर ऑप्शन है उसको डायग्राम की हेल्प से सॉल्व करने की ट्राई करें। तो देखो उसमें थीम क्या है, थोड़ा समझना ढंग से। सबसे पहले तो क्या करना है, जो इक्वेशन गिवन है अगर आप इसको एफ एक्स, एक बार देखो उसमें रॉन्ग प्रोसीजर क्या है, इसमें स्टूडेंट क्या गलती कर बैठते हैं, स्टूडेंट क्या करते हैं इसी को एफ एक्स मान लेते हैं। अगर आपने इसको डायरेक्ट अगर एफ एक्स सेलेक्ट किया तो बेटा इसका जब आप क्या करोगे डिफ्रेंशिएशन, क्योंकि डायग्राम के लिए डिफ्रेंशिएशन करना पड़ेगा, तो कितना जाएगा three x square plus a. अब बताओ ए नेगेटिव भी हो सकता है और ए पॉजिटिव, तो एक कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी इस पे आपको लोकल मिनिमा लोकल मैक्सिमा थोड़ा कॉम्प्लेक्स होगा। तो देखो क्या थीम है करने की, क्या किया मैंने फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो इक्वेशन गिवन है इसको रीराइट करते हैं एक बार। एक्स क्यूब बहुत अच्छा क्वेश्चन है, एक्स का cube plus a x plus two equal to zero. देखो इस इक्वेशन को x equal to zero does not satisfy, तो मैं कॉमा लगा के लिख सकता हूँ x not equal to zero. फिर क्या करो, अगर x नॉन जीरो है तो इसको अपन x से डिवाइड कर देते हैं, तो क्या जाएगा x square plus two by x plus a zero, और a को लेके चले जाओ राइट पार्ट में तो माइनस ए। अब क्या करो, इसको आप लेट करो फंक्शन एफ एक्स या let y equal to x square plus, अब अपन क्या करेंगे दिस का बनाएंगे डायग्राम और y equal to minus a की लाइन का डायग्राम क्या होगा parallel to the x axis, और दोनों के डायग्राम जितने पॉइंट्स पे क्या करेंगे इंटरसेक्ट, उतने ही क्या होंगे नंबर ऑफ सॉल्यूशन। तो ये इसको करने की थीम है। अब इसके बाद क्वेश्चन बहुत सिंपल है, तो एक बार इसका क्या कर देते डिफरेंशिएशन, तो क्या जाएगा देखो इसका डी बाई डी एक्स होगा बेटा एक्स स्क्वायर का टू एक्स और एक्स का one upon x, this is minus की two by x, yes sir, two common आ गया, तो न्यूमेरेटर में क्या होगा एक्स स्क्वायर माइनस वन, इसके फैक्टर होंगे x minus one X plus one upon x. अब नंबर लाइन ड्रॉ करें, एक माइनस वन पे जीरो है, एक जीरो पे जीरो, एक वन पे। स्टार्टिंग में plus minus plus minus, minus से प्लस लोकल मिनिमा, प्लस से माइनस लोकल मैक्सिमा और ये लोकल मिनिमा। मतलब माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन में डायग्राम डिक्रीज करेगा, माइनस वन से जीरो में इंक्रीज, डिक्रीज और अगेन इंक्रीज, ठीक है। और अब एक काम करो, इस फंक्शन y को इधर लेट कर लो साइड में, इसको रिमूव करना पड़ेगा। X square plus two y x और y equal to minus के। अब देखो बस इसको रिमूव कर देते हैं, इसकी कोई जरूरत नहीं। अब देखो डायग्राम किस टाइप से ड्रॉ करना, ब्लैक बोर्ड पे ध्यान दें। ये let y axis, this is let x axis. First of all ध्यान दें, देखो इसमें अपॉन में x है। जब आप x को जस्ट जीरो से बड़ा लोगे तो जीरो अपॉन जीरो से ग्रेटर ये होगा positive infinity, plus infinity. Zero पे वैल्यू अल्टीमेटली इसकी कहूँगी प्लस इन्फिनिटी। ये वन होगा, इधर माइनस वन और ये जीरो। तो जीरो प्लस पे तो वैल्यू क्या होगी प्लस इन्फिनिटी, और जीरो से जस्ट लेस लोगे तो नेगेटिव जीरो और two upon negative zero minus के इन्फिनिटी। तो डायग्राम इधर स्प्लिट होगा आपका। इतना आने के बाद x इक्वल टू वन, आपको जीरो वन माइनस वन पे वैल्यू लिखनी है, तो जीरो पे तो क्या होगा, एक बार प्लस इन्फिनिटी एक बार माइनस के इन्फिनिटी। वन लोगे तो थ्री आ गया, तो वन के करस्पॉन्डिंग वैल्यू क्या होगी थ्री, तो आ गया वन कॉमा थ्री। तो हुआ क्या, डायग्राम ऊपर से नीचे आएगा और फिर दोबारा ऐसे चला जाएगा, क्योंकि इन्फिनिटी पे वैल्यू क्या होगी टू अपॉन इन्फिनिटी जीरो और इन्फिनिटी का स्क्वायर इन्फिनिटी। तो देखो ना आप, जीरो से वन में फंक्शन डिक्रीजिंग और वन से इन्फिनिटी में फंक्शन इंक्रीजिंग, और ये पॉइंट कितना है वन कॉमा थ्री। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। अब आते हैं लेफ्ट में, जब x को माइनस वन रखोगे, माइनस वन का square one, two upon minus one minus, तो one minus two is minus one, yes sir. तो माइनस वन पे इसकी वैल्यू क्या अचीव होगी बोलो, माइनस के वन, मतलब डायग्राम ऊपर से यूं आएगा। और इतना आने के बाद अब देखो अगेन क्या करना अपन को, जब x को आप क्या लोगे माइनस इन्फिनिटी, तो माइनस इन्फिनिटी का स्क्वायर प्लस इन्फिनिटी, तो ये वैल्यू अगेन क्या बन जाएगी, हाँ, एक मिनट कुछ गलती कर दी इसमें, माइनस वन से जीरो में डायग्राम, माइनस वन से जीरो में डायग्राम पॉजिटिव है, मतलब डायग्राम नीचे की तरफ जा रहा है। एक मिनट को कुछ मिस्टेक की है वैल्यू में देखने के बाद, हम्म, देखो इसमें एक बार दोबारा देखते हैं, इसमें मिस्टेक की अपने शायद, हाँ इसका डिफरेंशियल गलत हो गया ना, क्योंकि वन अपॉन एक्स का माइनस के वन बाई एक्स स्क्वायर होगा, सॉरी। तो कोई नहीं, इधर से तो डायग्राम सेम है, इधर थोड़ा चेंज होगा डायग्राम, कोई बात नहीं, इधर देखते हैं।
देखो जरा ये था वन अपॉन एक्स स्क्वायर, थोड़ा सा चेंज होगा इसमें, इसको हटा देते हैं, ये आ गया two x minus two upon x square, yes sir. तो अल्टीमेटली टू और ये आ जाएगा x cube minus one numerator में, और जब ये एक्स क्यूब माइनस वन है तो इसके फैक्टर क्या होंगे, x minus one upon x square. उधर तो कौन होगा, quadratic, a cube plus b cube का फॉर्मूला लगा दो आप, तो ये तो कांस्टेंट टर्म है पॉजिटिव, तो ओनली जीरो और वन लिखना है, तो प्लस माइनस माइनस, ठीक है ना। तो माइनस इन्फिनिटी से वन में फंक्शन डिक्रीज करेगा और वन से इन्फिनिटी में फंक्शन इंक्रीज करेगा, ठीक है ना। तो देखो ये सब कुछ सही है और अब ठीक है, वन लेना ही नहीं माइनस वन, तो अब डायग्राम दोबारा ऐसे चला जाएगा, ठीक है ना। ये थीम है इसको करने की जी, नेगेटिव जीरो पे नेगेटिव माइनस इन्फिनिटी और प्लस इन्फिनिटी पे प्लस इन्फिनिटी तक जाना है। तो देखो माइनस इन्फिनिटी से जीरो तक डायग्राम डिक्रीज करेगा, फिर डिक्रीज और दोबारा इंक्रीज। अब ध्यान दें, अब y equal to minus a की लाइन, तो देखो अगर आप ऐसे डायग्राम बनाओगे तो ये लाइन लोगे, इसका मतलब y equal to minus a is cut exactly one point, इसका मीनिंग। और अगर आपने y equal to minus a की लाइन को इससे टच कराया तो has two solution this end, और माइनस ए अगर ऊपर आ गया तो हैज थ्री सॉल्यूशन, ये इसकी थीम है। तो क्या लिखना आंसर, ओनली वन सॉल्यूशन में क्या लिखोगे, minus a less than equal to three, minus a की वैल्यू थ्री से less than a greater than minus के, तो ए अगर माइनस थ्री से ग्रेटर है तो देन एग्जैक्टली वन रूट्स, तो ये तो आ गया फोर्थ ऑप्शन। और एक बार अगर एग्जैक्टली टू की बात करोगे तो minus a equal to three, तो ए इक्वल टू क्या आ जाएगा माइनस थ्री, तो एग्जैक्टली टू सॉल्यूशन का मतलब ए इज माइनस थ्री। और थ्री सॉल्यूशन का मीनिंग लिखना है ए की वैल्यू, सॉरी माइनस ए की वैल्यू थ्री से greater than a less than minus three, मतलब माइनस इन्फिनिटी से माइनस थ्री, तो देन एग्जैक्टली थ्री रूट्स। तो इसका सेकंड, थर्ड और फोर्थ ऑप्शन बेटा करेक्ट होगा, ठीक है। चलें, तो एक अच्छा क्वेश्चन है। उसके बाद देखो सेवेंथ क्वेश्चन क्या है, if three roots of the equation this part, आपको एक y क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है, इसके थ्री रूट्स कौन है, tan A tan B tan C. पढ़ो, where P Q R S real number, S negative माना गया है, देखते हैं इसका क्या यूज है। Tan A tan B and tan C are three roots of this equation, where A B C are angles of a triangle, then fourth roots of this equation can be. तो बताओ इसका फोर्थ रूट्स क्या हो सकता है। तो देखो कैसे करेंगे, x की पावर फोर माइनस ये देखो x की पावर फोर में y quadratic है, तो इसके चार रूट होंगे ना, एक रूट तो मान ले टेन ए, तीन रूट तो क्या बने tan A tan B tan C, और फोर्थ रूट अपन मान लेते हैं इसका टेन डी, क्या फर्क पड़ता है, फोर्थ रूट क्या मान ले टेन डी। ये लिखने के बाद एक बार लिखोगे सम ऑफ रूट, ये प्रोसीजर पता होगा, plus minus plus minus shortcut method है। ये लगाने के बाद समेशन ऑफ रूट, तो क्या जाएगा टेन ए प्लस, ये शॉर्टकट में लिखते हैं अपन, एस वन का मीनिंग क्या होगा sigma tan A, one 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 का sum, tan A plus tan B plus tan C plus tan D, तो ये आ जाएगा P. After that S two का मीनिंग क्या होगा, दो दो के मल्टीप्लाई का summation, tan A of tan B, इसकी टोटल सिक्स टर्म अचीव होंगी, this is let Q. After that S three का मीनिंग तीन तीन के मल्टीप्लाई का summation, tan A tan B और tan C, this is R, और चारों का मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा एस, इसको देते pi, S four equal to product of all terms pi tan A, ये आ जाएगा बेटा एस। ये लिखने के बाद अब देखो क्या करना है, आपको एक बात पता है, पहले तो एक काम करते हैं, मैंने एक फॉर्मूला लेट किया tan of A plus B plus C plus D का formula, tan A plus B plus C plus D का फॉर्मूला क्या होगा, S one minus S three upon one minus S two plus S four. ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए या फिर एक बार समझ सकते हो। जैसे tan A plus B plus C का फॉर्मूला अपन क्या लिखते हैं, tan A plus B plus C में क्या होगा, tan A plus tan B plus tan C, एक एक का सम, इसका मतलब क्या होगा एस वन माइनस तीनों का मल्टीप्लाई मतलब एस थ्री अपॉन क्या था वन माइनस के एस टू। जब तीन एंगल थे तो क्या लिखा S one minus S three upon one minus S two, तो चार हैं तो एस फोर तक जाना है, तो ऊपर तो कौन आता है और नीचे आते हैं इवन, तो ऊपर तो क्या होगा न्यूमेरेटर में क्या होगा S one minus S three और डिनोमिनेटर में S one minus S two plus S four तक जाना है। अगर ये by chance A plus B plus C plus D plus E का होता तो क्या था S one minus S three plus S five upon one minus S two plus S four, ये इसकी थीम है। इतना आने के बाद देखो क्या करना है, इन तीनों का सम पाई, अगर इन तीनों का सम पाई है, ये एबीसी ट्रायंगल के एंगल है, तो क्या गया tan pi plus D, pi plus D third quadrant और थर्ड क्वाड्रेंट में टेन पॉजिटिव, तो क्या आ गया बोलो टेन डी इक्वल टू, हाँ बेटा एस वन की value P minus S three की value R upon one minus S two की वैल्यू क्यू प्लस एस। तो एक ऑप्शन तो क्या होगा P minus R upon one minus S, ये फोर्थ ऑप्शन आ गया। एक पार्ट तो करना है ऐसे। अब देखो थर्ड ऑप्शन तो नहीं सकता, फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन का ये बहुत अच्छी थीम है, इसको समझो क्या किया गया है। इसमें क्या करना है, तो एक काम करते हैं इसको रिमूव कर देते हैं इधर से, इसकी कोई जरूरत नहीं है।
देखो इसमें क्या करेंगे, सिंपल सी बात, इसका मीनिंग है एक एक का सम। अपन सबसे पहले एक बात लिखते हैं, product of roots, tan A tan B tan C और टेन डी, ये दे रखा अपन को एस। और एक बात बताओ, अगर एबीसी ट्रायंगल के एंगल है तो अपन ने एक रिलेशन पढ़ा हुआ है, tan A plus tan B plus tan C को लिख सकते हैं tan A tan B tan C. Ultimately आप tan A plus tan A tan B tan C को क्या लिख सकते हो, इनके समेशन की फॉर्मेट में tan A plus tan B plus tan C और ये टेन डी। आपको तो टेन डी से मतलब है यार। इतना आने के बाद इसका मीनिंग क्या है, tan A plus tan B plus tan C plus tan D equal to P. तो tan A plus tan B plus tan C क्या होगा, पी माइनस टेन डी। ये क्या जाएगा बोलो, P minus tan D into tan of D equal to S. Tan D को टी मान लो, तो पी माइनस टी टी, या फिर एक काम करो मल्टीप्लाई करो, सबको एक तरफ ले आओ, तो it is become quadratic in tan D. ये टेन डी में क्या बन चुकी है, क्वाड्रेटिक। तो जब क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाओगे ये क्या जाएगा मल्टीप्लाई करने पे, ये मिलेगा टेन स्क्वायर डी माइनस उधर और माइनस के P of tan D plus S equal to zero. तो ये टेन डी में क्वाड्रेटिक है, तो क्या लिखोगे, tan D equal to P plus minus root P square minus four S upon two. तो देखो ये दोनों आंसर करेक्ट है, फर्स्ट और सेकंड, इसलिए इसने मेंशन किया गया एस नेगेटिव है, तो जब एस को नेगेटिव लोगे तो ये वैल्यू हमेशा क्या होगी, पॉजिटिव, तो रूट क्या होगा, डिफाइंड होगा। तो ये थोड़ा सा सोचने वाला पार्ट था कि आपको इन दो रिलेशनों का यूज करना है और एक आपको tan A tan B tan C का पुट करना है, tan A plus tan B plus tan C, इसको इस टाइप से किया गया। तो उसका फर्स्ट सेकंड और फोर्थ ऑप्शन बेटा करेक्ट होगा, ठीक है। चलें उसके बाद देखो मल्टीपल चॉइस का लास्ट क्वेश्चन है, it's a again good question. Question को देखो क्या है, the complete set of values of real parameter m for which the equation this part equal to zero has. Options के अकॉर्डिंग करना है, m की वैल्यूज गिवन ऑप्शंस में आपको, no real roots is m this part, अगर इसके नो रियल रूट्स है तो m की वैल्यू ये होगी, फाइव रूट्स इन जीरो से टू पाई is this part, four roots zero से टू पाई is this part, ये ऑलरेडी गिवन है क्योंकि साइन एक्स का रोल है, तो x अगर जीरो से टू पाई है तो बोला गया है फाइव रूट में एम टू आना चाहिए, फोर रूट्स के लिए एम वन टू होगा और यूनियन दिस पार्ट, और टू रूट्स के लिए एम जीरो से टू पाई, जीरो से टू पाई में एम क्या होगा, this comma this comma this. तो इस टाइप से इस क्वेश्चन को अपन को सॉल्व करना है। तो चलो इसको स्टार्ट करते हैं अपन। तो देखो थीम क्या है इस क्वेश्चन को करने की, तो ध्यान दो बेटा, करते हैं इसको स्टार्ट। तो देखो इसकी थीम क्या करने की, इसके बेटा बेसिकली दो ऑप्शन है, एक ऑप्शन थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, उसमें क्या करते हैं बच्चे, इसको एफ एक्स सेलेक्ट कर लेते हैं। पहले तो क्या करते हैं, साइन एक्स को टी लेट करो, ये समझो इसको लिखना नहीं, थोड़ा कॉम्प्लेक्स है। एक बार क्या करो, साइन एक्स को टी लेट करो और टी जीरो से टू पाई है, इसका मतलब टी क्या होगा, माइनस वन से वन।
तो इसको एक फंक्शन मानते हैं f of t equal to m of t square plus m of one minus m into t plus m minus two. और ये लिखने के बाद इसमें अप्लाई करते हैं लोकेशन ऑफ रूट्स। दिखने में लग रहा है कि क्वाड्रेटिक है तो क्वाड्रेटिक से अप्लाई करो, बट लोकेशन रूट से जब करोगे भाई आपको सीधी बात है x की वैल्यू चाहिए जीरो से टू पाई में five roots up to so on, तो कैसे सोचोगे? जैसे फोर रूट चाहिए जीरो से टू पाई में, इसका मतलब क्या है, t की दो वैल्यू चाहिए, एक नेगेटिव एक पॉजिटिव, या t की दो वैल्यू होनी चाहिए, बोथ आर पॉजिटिव. बात समझो, t has both roots are positive in zero to one, या t has both roots are negative in minus one से जीरो, या फिर वन रूट इज पॉजिटिव और वन रूट इज नेगेटिव. तो इसमें काफी सारे केसेज बनाने पड़ेंगे आपको, बट ये लेंथी प्रोसीजर है। तो उससे सिंपल मेथड क्या, अपन उसी को ट्राई करेंगे। आप इसमें एक काम करो, इसको सिंप्लीफाई करके अपन m की वैल्यू कर सकते हैं फाइंड आउट। तो इसमें जब आप m कॉमन लोगे तो ब्रैकेट में आ जाएगा कितना, sine square x plus sine x plus one, और बचा कौन इधर, minus sine x minus two, उधर जाके आ जाएगा टू प्लस साइन एक्स। इतना आने के बाद इसको इससे डिवाइड कर देते हैं, तो m आ गया sine x plus two upon sine square x plus sine x plus one. अब इसके बाद करेंगे अपन, और अब क्या करेंगे, वही सेम प्रोसीजर। आप साइन एक्स को टी लेट करो, x जीरो से टू पाई है तो t बिलोंग्स टू क्या जाएगा, माइनस वन से वन। अल्टीमेटली आपको माइनस वन से वन में इसको टी मानोगे तो फंक्शन आ गया ना, m equal to t plus two upon t square plus t plus one, इससे एक फंक्शन आ गया m equal to t plus two upon t square plus t plus, इस टाइप से इसको अपन को सोल्व करना है। तो देखो कैसे किया जाएगा। देखो t माइनस वन से वन है तो आपको इस राइट पार्ट का बनाना डायग्राम और y इक्वल टू एम की लाइन को इस तरीके से पास करेंगे कि दिस हैज समथिंग सॉल्यूशन। तो इसको तो लिखने की जरूरत है नहीं अपने पास, बस इस मेनली इस इक्वेशन को लिखते हैं तो इसको हटा देते हैं इधर से। इसमें आ गया t belongs to minus one से वन, इसका बनाना डायग्राम। तो एक काम करो, पहले इसका t के रेस्पेक्ट में आपको करना पड़ेगा differentiation dm by D T. तो जब आप इसका लिखोगे dm by D T, तो इसका dm by D T आएगा बेटा डिनोमिनेटर एज it is और t plus two का वन, टी का वन और जी टू का जीरो हटाओ, minus numerator as it is और डिनोमिनेटर का क्या होगा, two t plus one upon denominator का, ये इसका हो गया डिफरेंशिएशन। इसको सिंप्लीफाई करो तो क्या आएगा, t square minus two t square, तो माइनस के टी स्क्वायर आ गया। अल्टीमेटली आपका d m by d t achieve होगा माइनस के t square plus t, t और two t four t minus के five t, sorry t, t से आ गया और फोर टी फाइव टी माइनस के फाइव टी और प्लस के टी, तो माइनस के फोर टी आ जाएगा। क्या जाएगा बोलो, माइनस के फोर ऑफ टी। और बेटा इधर से मिलेगा माइनस टू और प्लस वन माइनस के वन, और अपॉन में तो होल स्क्वायर है, उसके तो कुछ फैक्टर होंगे भी नहीं क्योंकि इसका डी नेगेटिव है। जैसे ही माइनस कॉमन लोगे तो क्या जाएगा, t square plus four t plus one. हाँ इसका डी पॉजिटिव है तो इसके टू फैक्टर होंगे। अब अपन स्प्लिटिंग मेथड तो अप्लाई नहीं कर सकते, तो अपन काम करते हैं इसके फैक्टर मान लेते हैं अल्फा एंड बीटा, ठीक है, इसको उधर लिख देते हैं। इसके दो फैक्टर होंगे अल्फा एंड बीटा। तो देखो एक काम करो ना, इसके फैक्टर क्या होंगे इधर देख लो, minus two plus minus root b square, सोलह माइनस चार बारह का रूट दो रूट तीन बटे दो, ये लो टू से टू एक तो आ गया minus one minus root three, ध्यान दो सॉरी फोर था ना, फोर को कैंसिल करने पे टू आएगा, minus two minus root three और एक आ गया minus two plus root three. और इधर सुने स्टार्टिंग में माइनस आ रहा है तो सीधी बात है इधर लगाओगे minus plus minus, ultimately this part में function downward sorry decreasing increasing और डिक्रीजिंग। इतना आने के बाद अब अपन इसके डायग्राम को ड्रॉ करने की ट्राई करते हैं। इसका कार्यक्रम फ्री हो गया, इसको इधर से रिमूव कर देते हैं। तो देखो इसका डायग्राम कैसे ड्रॉ करना है, केयरफुली देखना क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है बहुत। इधर कौन लेंगे अपन, ये डायग्राम किसके रेस्पेक्ट में है, y इक्वल टू एम और इधर कौन है t। अब इसमें एक नई बात ये है, अपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग t लेना ओनली माइनस वन से वन। तो ध्यान दो ये माइनस वन ये वन और इधर सुनो minus two plus root three तो माइनस वन से थोड़ा सा ग्रेटर है, तो ये तो हो जाएगा इधर, ये आ गया minus two plus root three. और बच्चों minus two minus root three minus one से लेस होगा तो उसकी जरूरत नहीं है, अपन को केवल इससे मतलब है। और दिस पार्ट पे लोकल मैक्सिमा होगा और माइनस वन से, भाई माइनस वन सीधी बात इधर आ रहा है तो माइनस वन से दिस पार्ट में इंक्रीजिंग और अगेन कंप्लीट फंक्शन डिक्रीजिंग होगा, मतलब वन तक वन तक फंक्शन आपका क्या होगा डिक्रीजिंग। तो देखो कैसे करना है, सिंपल सी बात है। जब आप टी को जीरो लोगे तो टी को जीरो पुट करो, टू आ गया, ये लो ये आ गया टू, ये तो पॉइंट आ गया जीरो कॉमा टू।
उसके बाद जब t को लोगे माइनस वन तो देखो माइनस वन का स्क्वायर वन, वन और one two minus one is one, only one आ गया। M कितना जाएगा बोलो, वन। आफ्टर that one लेने पे कितना आया बताओ, जब t को वन लोगे टू और one three, one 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 three, three by three again one आ गया, मतलब माइनस वन और वन पे वैल्यू सेम है प्लस वन। जीरो पे वैल्यू क्या मिली टू। और बेटा जब minus two plus root three इसमें पुट करोगे, t की वैल्यू पुट करो minus two plus root three, तो एक करके देख लेना ये वैल्यू इतनी ही मिलेगी जो उसने लिख रखी है। देखो ये जो भी रूट वाला पार्ट है सेम है, इसको करो डिवाइड, अल्टीमेटली इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो वैल्यू है वो कितनी है, ये देखो वन प्लस वन से ग्रेटर, ये टू से ग्रेटर है, ये वैल्यू क्या बोलो टू से greater, two upon root three one point something तो टू पॉइंट समथिंग। तो देखो माइनस वन से minus two plus root three तक तो फंक्शन कैसा होगा इंक्रीजिंग, ये वैल्यू बढ़ेगी, इसको अपन इससे बनाते हैं, ये वैल्यू क्या होगी इंक्रीज करेगी, फिर वैल्यू डिक्रीज करती करती ऐसे चली जाएगी। ये दोनों सेम ही पॉइंट है, इसको उधर मान लेते हैं। तो अब ध्यान दें, और अपन को केवल इससे ही यही यूजलेस है, बाकी पार्ट अपना यूजलेस है, ठीक है। ये इसका बनेगा डायग्राम, बस यही थीम थी। एम कॉमन लिया, एम की वैल्यू साइन की टर्म में, साइन एक्स को टी माना तो एम दिस पार्ट आ गया, और टी माइनस वन से वन लिखो। आफ्टर that इसका टी के रेस्पेक्ट में करो डिफरेंशिएशन, नंबर लाइन ड्रॉ करो तो आपको लोकल मिनिमा लोकल मैक्सिमा के पॉइंट पता चल जाएंगे। तो वो आपने ये ड्रॉ किया और इससे पता चला कि जो एक पॉइंट है वो तो उनकी रेंज से आउट है, उसको हटा दें। तो ओनली डायग्राम बनाया माइनस वन से वन में। अब इतना आने के बाद अब देखो इसके आंसर किस टाइप से लिखे जाएंगे, उस पर फोकस करते हैं अपन। अब आपको ड्रॉ करनी है y इक्वल टू एम की लाइन। ये तो राइट पार्ट का डायग्राम है, तो ध्यान दो बोले, अब थोड़ा समझने वाला पार्ट है। देखो पहली बात तो सुनो, y इक्वल टू एम की लाइन अगर इससे नीचे है और इससे अप है तो नो सॉल्यूशन, क्योंकि इस केस में m की value y equal to m की वैल्यू इससे अप और डाउन है तो नो सॉल्यूशन आंसर है। तो इसका तो क्या होगा, m की वैल्यू अगर वन से लेस है और दिस पॉइंट से ग्रेटर है तो क्या आंसर आएगा, नो सॉल्यूशन। तो देखो एक तो उसका आ जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। अब आगे क्या करना है ध्यान दें, ये थोड़ा समझने वाला पार्ट है। इधर आओ, जब y इक्वल टू एम की लाइन को इसी पॉइंट से पास कराओगे आप, मतलब y इक्वल टू वन, ये पॉइंट है आपका one comma one, this is minus one comma one, ठीक है बेटा। अगर ये y इक्वल टू एम की लाइन है, मतलब m आपका वन है, ऐसे समझना रिवर्स, m कितना वन, ये m इक्वल टू वन कब अचीव होगा आपको, ये कौन था t plus two upon t square plus t plus one. अब अगेन समझे, Y equal to m, आप ऐसे सुनो सीधा, जब t को वन लोगे या माइनस वन तो m कितना आया, वन आया ना, मतलब इसके कॉरस्पॉन्डिंग t की वैल्यू या तो वन होगी या माइनस वन। जब m इक्वल टू वन लोगे तो m इक्वल टू वन कब अचीव होगा, जब t is one and minus one. तो ध्यान दो, t का मीनिंग sin x, तो sin x की वैल्यू वन कब आती है, पाई बाई टू पे, और sin x की वैल्यू माइनस वन कब आती है, थ्री पाई बाई टू पे। तो अल्टीमेटली आपको कितने सॉल्यूशन मिलेंगे, ओनली टू रूट्स मिलेंगे। क्या मिलेंगे बोलो, टू रूट्स। बात को समझे, t को वन लोगे तो t one आने का मतलब अपन को तो m की वैल्यू से मतलब है यार कि m की वैल्यू क्या लें कि टू सॉल्यूशन आने चाहिए। तो m को वन लेने पे t की दो वैल्यू है, t m को वन लेने पे t की दो वैल्यू है, और t का meaning sin x equal to plus minus one. तो अल्टीमेटली सीधी बात है समझो, if sin x अगर आपका प्लस माइनस वन आ गया बेटा, इसका मतलब m मेरा वन आया था, sin x का मतलब t था, तो m बनाने का मतलब sin x equal to plus minus one, तो x का मतलब आ गया pi by two and three pi by two. तो कितने सॉल्यूशन अचीव हुए, टू सॉल्यूशन। तो एक आंसर तो इसका टू सॉल्यूशन के केस में एक आंसर तो इसका वन होगा। आफ्टर that जब आप ये पॉइंट पकड़ोगे, अपन को केवल इस रेंज की बात करनी है, इसके आउटर तो नो सॉल्यूशन है। तो एक बार तो आपने इस पॉइंट को लेट किया वन को m इक्वल टू वन, जब m को दिस पार्ट लोगे मतलब one plus two by root three, तो बेटा जब m की वैल्यू लोगे आप one plus two by root three, इसके कॉरस्पॉन्डिंग t की वैल्यू क्या होगी, इसके कॉरस्पॉन्डिंग t की वैल्यू दिस पार्ट है, और ये वैल्यू क्या है माइनस, सॉरी इसकी वैल्यू, इसके कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू दिस पार्ट है, ये वैल्यू कैसी t की नेगेटिव, और t की नेगेटिव वैल्यू जीरो से टू पाई में दो बार आती है। इसका मतलब m को जब आपने लिया one plus two by root three, तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग t कितना था minus root three minus two, और t root three minus two negative है, तो sin x की वैल्यू नेगेटिव कहाँ होगी थर्ड एंड फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो अगेन कितने सोल्यूशन अचीव होंगे बोलो, टू सोल्यूशन। ये तो बात हुई इसकी, लिखते चलते बाकी बाद में करेंगे, ऑप्शंस बाद में टिक किए जाएंगे। अब उसके बाद देखो, अब एक लाइन इधर हो सकती है, एक लाइन इधर हो सकती है, और एक लाइन इसके बीच में हो सकती है। तो पहले एक काम करते हैं, इसकी बात करते हैं। जब m इक्वल टू टू लोगे आप, क्या लोगे बोलो, m इक्वल टू टू, तो बेटा m की वैल्यू टू के कॉरस्पॉन्डिंग t की वैल्यू देखो क्या क्या हो सकती है। M इक्वल टू टू लेने का आप ये मत बोलना sir y equal to m दो पॉइंट पे कट कर दो, दो सोल्यूशन, नहीं, तरीके से करना है। अपन को t की वैल्यू चाहिए भाई, t आने से पता चलेगा sin x की वैल्यू क्या होगी जीरो से टू पाई में। तो ध्यान दें, y इक्वल टू m की लाइन को अगर ऐसे लोगे, इसका मतलब m2 आ गया। m2 कब अचीव होगा, एक तो t को जीरो लोगे और एक t को दिस पार्ट लोगे, ये कोई भी नेगेटिव वैल्यू हो सकती है, ध्यान दे, एक तो t को जीरो लोगे और एक t क्या होगा, कुछ भी नेगेटिव पार्ट माइनस वन से जीरो में। तो ध्यान दें, टी जीरो का मतलब साइन एक्स जीरो, तो बेटा जीरो से टू पाई में साइन एक्स की वैल्यू जीरो कब आती है, जीरो पाई टू पाई, तो तीन सॉल्यूशन तो इससे मिल चुके हैं। और टी नेगेटिव तो जीरो से टू पाई में साइन एक्स की वैल्यू दो बार नेगेटिव आती है, मतलब एम को टू लेने का मीनिंग टी की दो वैल्यू अचीव होंगी, जीरो एंड दिस पार्ट, और उसके कॉरस्पॉन्डिंग एक्स की कितनी वैल्यू मिलेंगी, फाइव वैल्यूज। तो एम को टू लेने का मीनिंग है फाइव सॉल्यूशन आपके पास क्या होंगे बोलो, अचीव होंगे। यस सर, चलें आफ्टर दैट अब अगर ये केस लोगे तो देखो इस केस में क्या होगा, एक दिस पार्ट और एक दिस पार्ट, इसका मतलब इसके कॉरस्पॉन्डिंग भी टी नेगेटिव और इसके कॉरस्पॉन्डिंग टी नेगेटिव। तो टी की जब दिस वैल्यू लोगे आप तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग एक्स की दो वैल्यू नेगेटिव, सॉरी एम जब आप क्या लोगे दो से बड़ा और दिस पोर्शन के बीच में टू से लेके one plus two by root three के बिटवीन, तो देन क्या होगा आपको टी की दो वैल्यू मिलेंगी, बोथ आर नेगेटिव, और टी की दो वैल्यू नेगेटिव तो एक्स की चार वैल्यू होंगी ना, क्योंकि साइन एक्स की वैल्यू दो बार नेगेटिव कब आती है, थर्ड और फोर्थ में, करस्पॉन्डिंग टू टू, तो चार सोल्यूशन होंगे। और ये ही हाल नीचे होगा, जब ये लोगे तो एक सोल्यूशन ये आ गया, जब m की वैल्यू क्या होगी वन से बड़ी और टू से छोटी, तो आपके अगेन दो सोल्यूशन, एक t पॉजिटिव और एक t नेगेटिव, तो अगेन t की वैल्यू पॉजिटिव जीरो से पाई तो दो सोल्यूशन, और t की वैल्यू नेगेटिव पाई से टू पाई तो अगेन टू सोल्यूशन। तो इस केस में कितने आएंगे, फोर आंसर। तो देखो पहला ऑप्शन आ गया five roots m A two, yes sir, four roots in zero से टू पाई, वन से टू और टू से दिस पार्ट, तो again four solution. Two roots in zero से two pi is one this and minus one नहीं होगा, ये इसमें अब गलती क्या मानोगे, इसको टिक नहीं करना आपको, तो इसका ओनली फर्स्ट सेकंड और थर्ड ऑप्शन ही बेटा करेक्ट करना है, एक अच्छा क्वेश्चन है। अब चलो इसके बाद अपन बात करते हैं सेक्शन डी की। हाँ देखो सेक्शन डी का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, sine square theta and tan square theta are roots of the equation a x square plus b x plus c zero, a non zero है, b square minus c square upon a c lambda बोला गया है, तो पहले तो लैम्डा की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, उसके बाद if solution set of the inequality log base में लैम्डा है eight sine x less than one in zero से टू पाई इज दिस पार्ट, मतलब जीरो से टू पाई में दिस इनइक्विटी का सॉल्यूशन अल्फा से बीटा गामा से डेल्टा है, then the value of gamma upon beta plus alpha upon delta is. तो बेटा अल्टीमेटली पहले लैम्डा की वैल्यू चाहिए, क्योंकि लैम्डा की वैल्यू जो भी कुछ होगी उधर जाएगी ना, लैम्डा वन से छोटा आ गया तो साइन को चेंज करना है, वन से ग्रेटर आ गया तो साइन को डज नॉट चेंज। तो देखो लैम्डा की वैल्यू के लिए क्या करेंगे, इस रिलेशन को यूज करते हैं। इस क्वाड्रेटिक के रूट के मैंने sine square theta and tan square theta, तो एक बार तो लिखते हैं सम ऑफ रूट, तो कितना जाएगा sine square theta plus टेन स्क्वायर थीटा आ गया माइनस के बी बाय ए, और प्रोडक्ट किया जाएगा sine square theta into tan square theta आ गया बोलो सी अपॉन ए। इतना आने के बाद अब सिंपल सा ऑप्शन ये है, आप न्यूमेरेटर में बी सी की वैल्यू पुट कर दो, ऑटोमेटिक सब कुछ कैंसिल आउट हो जाएगा। लैम्डा इक्वल टू, देखो बी की वैल्यू क्या होगी, ए इंटू दिस पार्ट, तो स्क्वायर करने पे क्या आ गया ए स्क्वायर, और ब्रैकेट में क्या जाएगा sine square theta plus tan square theta का बोलो whole square minus C square की वैल्यू क्या होगी A square sine square theta tan square theta का होल स्क्वायर, मतलब ये आ गया साइन की पावर फोर थीटा। तो एक काम करो ए स्क्वायर सबसे कॉमन आ गया साथ के साथ, इसको हटा देते हैं, अपॉन में क्या होगा ए इंटू सी, सी की वैल्यू अगेन पुट कर दो A sine square theta tan square theta, A A square tan square theta, बस इसको सिंप्लीफाई करोगे तो देखो क्या होगा ए स्क्वायर कैंसिल, इसको सोल्व कर देते हैं, ठीक है ना, तो लैम्डा की वैल्यू अचीव हो जाएगी। तो देखो ध्यान दे, लैम्डा इक्वल टू, थोड़ा कॉम्प्लेक्स है बट कर सकते हैं, टेन स्क्वायर थीटा का मीनिंग लिखेंगे अपन sine square theta upon cos square theta, तो ultimately sine square theta common आ गया, तो बाहर क्या आ गया साइन की पावर फोर थीटा कॉमन, इसको लिख देते हैं एस फोर कॉमन आ गया, और ब्रैकेट में बच गया one plus one upon C square का होल स्क्वायर माइनस, ये कौन है एस फोर, टेन फोर का meaning again S four upon C four, yes sir, और डिनोमीटर में आ गया टेन स्क्वायर का मतलब sine square upon cos square, तो लिख सकते हैं again S four upon C square. तो देखो केयरफुली एस फोर कॉमन आके कैंसिल आउट हो गया। इतना आने के बाद इसकी स्क्वायरिंग ओपन कर देते हैं अपन, तो देखो इसकी स्क्वायरिंग ओपन करने पे क्या आएगा, ये जाएगा lambda equal to one plus one by C four plus two by C square minus one upon C four, और अब उनको पता है कि सारा कुछ साइन में है, तो एस फोर को साइन में क्या लिखोगे कोस में वन माइनस सी स्क्वायर का whole square upon C four, sorry C square. तो सी स्क्वायर को न्यूमेरेटर में ले आए अपन, तो जब सी स्क्वायर को न्यूमेरेटर में लेके आओगे तो कितना जाएगा, या फिर एक काम करो ना, सी की पावर फोर सब में से ले लो एलसीएम, या सी स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो ऊपर जाके सी स्क्वायर से, क्योंकि वन अपॉन है, क्या बोलो वन अपॉन, तो सी स्क्वायर न्यूमेरेटर में जाके आगे C square plus one upon C square plus two minus upon में क्या आ गया बोलो सी स्क्वायर, एक सी स्क्वायर कैंसिल, स्क्वायर खोलने पे जाएगा one plus C four minus two C square. और अब देखो केयरफुली सी स्क्वायर से सेपरेट डिवाइड करो तो माइनस के वन अपॉन सी स्क्वायर से cancel, minus c four upon c square plus c square तो माइनस सी स्क्वायर कैंसिल, ये minus plus two minus minus plus two c square upon c square तो प्लस टू, तो लैम्डा आ गया अल्टीमेटली फोर आ गया। क्या आ गया बोलो? तो इस तरीके से करना है, तो लैम्डा फोर आ गया। अब आगे अपन क्वेश्चन को फॉलो करते हैं। लैम्डा फोर आ गया तो क्वेश्चन क्या आ जाएगा, इधर फोर आ जाएगा, ये बेस वन से बड़ा है तो साइन डज not change, तो क्या जाएगा eight sine x less than one by four, तो साइन एक्स आ जाएगा one by two, sine x one by two से लेस आ गया। और उसके बाद देखो लॉग के अंदर साइन एक्स आ रहा है तो साइन एक्स पॉजिटिव होना चाहिए, अल्टीमेटली साइन एक्स को जीरो से ग्रेटर वन बाई टू से लेस लेना है। अब जीरो से टू पाई में बताओ इस इनइक्विटी का सॉल्यूशन क्या होगा, तो बेटर ऑप्शन क्या है, जीरो से टू पाई में बना दो साइन एक्स का डायग्राम, साइन की वैल्यू जीरो से बड़ी और वन बाई टू से लेस, इसका मतलब ये वाला पोर्शन आ गया answer, this part and this part. One by two value कब आती है, एक तो आती है पाई बाई सिक्स पे और एक आती है फाइव पाई बाई सिक्स पे, तो इसका सोल्यूशन आ जाएगा जीरो से sorry pi by six union next होगा फाइव पाई बाई सिक्स से, ये इसका फाइनल आंसर है। अब देखो alpha beta gamma delta, alpha तो जीरो है तो जीरो अपॉन समथिंग जीरो हटाओ, फिर गामा, गामा का meaning five pi by six upon beta का मीनिंग पाई बाई सिक्स, तो कितना आंसर जाएगा five pi by six upon pi by six is five answer इसका आपको फिल करना है। चलो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उसके बाद देखो सेकंड क्वेश्चन क्या है, let a and b are roots of the equation x square minus k minus two c x minus k minus one d zero and c and d are roots of the equation of this part. A B C D distinct non zero real number बोले गए और ए बी सी डी का समय hundred, then integral value of k, तो बताओ के की वैल्यू क्या होगी। तो चलो देखते हैं इसको एक बार। तो देखो इस क्वाड्रेटिक की रूट के बिना आपको सी एंड डी, तो एक बार तो लिखते हैं सम ऑफ रूट, तो कितना जाएगा बोलो, सी प्लस डी तो आ गया बेटा k minus two into c, और प्रोडक्ट ऑफ रूट मिलेगा c d equal to minus times of k minus one into d. Similarly इस क्वाड्रेटिक के रूट बोले गए आपसे, सॉरी फर्स्ट के रूट ए और बी है तो ए और बी करना है इसको, ए और इसके रूट हैं ए और बी, इसके रूट है ए बी, और सेकंड के रूट बोले गए सी एंड डी, तो अगेन this part से लिखोगे सी प्लस डी तो आ गया k minus two into a, और इससे मिला C D equal to minus k minus one into b. A plus B plus C plus D आपको हंड्रेड के बने। तो देखो इसमें थीम क्या है, मैंने एक काम किया, इस फर्स्ट और थर्ड को ऐड किया तो लेफ्ट में क्या आ गया a plus B plus C plus D equal to, right में देखो के माइनस टू कॉमन, तो ब्रैकेट में आ गया ए प्लस सी।
इतना लिखने के बाद देखो फिर एक काम करो, इस सेकेंड और फोर्थ को कर दो मल्टीप्लाई। जैसे ही सेकेंड और फोर्थ को मल्टीप्लाई करो तो क्या जाएगा, A B C D equal to minus minus plus, ये आ गया के माइनस वन का whole square of B D. देखो A B C D non zero तो आप बी डी से बी डी को कैंसिल आउट कर सकते हो, तो इससे क्या मिल गया, ए सी आ गया के माइनस वन का होल स्क्वायर। ये यूजफुल लाइन है, काम आएगी बाद में। चलो ए सी आ गया। अब देखो थोड़ा लेंथी बट कर सकते हैं। एक काम करो, इस ए प्लस सी को राइट में लेके चले जाओ आप, तो इस ए प्लस सी को राइट में लेके जाओगे तो क्या जाएगा, बी प्लस डी आ गया, ए प्लस सी कॉमन, तो ब्रैकेट में क्या आ गया के माइनस टू माइनस वन, तो ये आ गया k minus three into A plus C. ये लो। अब इसके बाद क्या करना है, एक काम तो एक काम करो ना, आपको A plus B plus C D hundred के बने तो ये लिख सकते हैं अपन, आप बी प्लस डी की वैल्यू क्या लिख सकते हो, बी प्लस डी की वैल्यू लिख सकते हैं अपन k minus three A plus C. तो अल्टीमेटली क्या होगा, ये आ जाएगा A plus C of this part. और या फिर एक काम करो ना, इसमें आप ए बी सी डी जोड़ दो, ए प्लस सी जोड़ दो। जब आप ए प्लस सी जोड़ोगे तो क्या आ जाएगा, A plus B plus C plus D equal to A plus C जोड़ा तो ए प्लस सी कॉमन और ये आ गया के माइनस टू। अल्टीमेटली ये आपको दे रखा है हंड्रेड। क्या आ गया बोलो, k minus two A plus C equal to हो जाएगा हंड्रेड। ये लिख लेते हैं, बाकी सब कुछ हटा देते हैं, कोई काम करनी है अपने लिए, फिर आगे बढ़ेंगे कि आगे क्या करना है। ये याद रखना, इसकी वैल्यू मिल चुकी है हंड्रेड। अब नेक्स्ट थीम क्या है, एसी की वैल्यू की जरूरत पड़ेगी, इसको इधर लिख देते हैं, एसी आ जाएगा के माइनस वन का होल स्क्वायर। अब एक बात खुद सोचो ना, ये हंड्रेड है, आपको अगर ए प्लस सी की वैल्यू पता चल जाए तो अपना कार्यक्रम free in terms of k, तो के की वैल्यू अचीव कर सकते हैं। तो देखो इसके लिए क्या करना है, ए इस क्वार्टी का रूट है, अपन को ए और सी से मतलब है, तो ए इसको क्या करेगा सेटिस्फाई, तो ये आ जाएगा A square minus k minus two A C minus k minus one D equal to zero. Similarly C इसका रूट है तो सी इसको क्या करेगा सेटिस्फाई, तो हो जाएगा C square minus k minus two into A C minus k minus one into B zero. आपको लाना है ए प्लस सी की वैल्यू, तो मैंने एक काम किया, इन दोनों को ऐड कर दिया, माइनस नहीं करना, ऐड करना है। तो ऐड करने पे क्या आ जाएगा, A square plus C square minus, ये डबल हो गया तो k minus two twice of A C minus k minus one common, और ये आ जाएगा B plus D equal to zero. अब एक काम करो, आप A square plus C square को क्या ले सकते हो, ए प्लस सी का whole square minus two A C. तो ये आ गया ए प्लस सी का whole square minus two A C minus K minus two A C minus, ध्यान दो, के माइनस वन, और बेटा बी प्लस डी की वैल्यू कितनी है, K minus three A plus C. सब कुछ ए और सी में लाना है, K minus three A plus C equal to zero. ये लिखने के बाद अब कुछ मत करना, ये जो ए प्लस सी है ना, इसको तो लेट कर लेना टी, इसको टी लेट करोगे तो ये कितना जाएगा, T square minus this into T और माइनस, सुनो, जब आप ए सी कॉमन लोगे या माइनस टू ए सी को ए सी कॉमन लो तो क्या जाएगा ये, माइनस ए सी कॉमन लोगे तो आ गया टू प्लस के माइनस टू, तो होगा क्या, इससे टू कैंसिल आउट आ गया, मतलब ये जाएगा माइनस के टू के ए सी, क्या जाएगा माइनस के टू के ए सी। तो चलो इसको लिखते हैं। तो क्या किया, ए पुट किया, सी पुट किया, ऐड किया तो दिस रिलेशन। इतना आने के बाद अब देखो अपने लिए यूजफुल लाइन कौन कौन सी है, एक तो दिस और दिस, तो इसको अपन दोबारा इधर ही लिख देते हैं, इसको हटा देते हैं। ध्यान दो, ये आ गया टी स्क्वायर माइनस, ध्यान दो जब आप ए सी कॉमन लोगे या माइनस ए सी कॉमन लो तो ब्रैकेट में आ गया two plus K minus two, two cancel, तो अल्टीमेटली क्या जाएगा माइनस के ए सी, क्या जाएगा बोलो माइनस के के ए सी। इतना आने के बाद माइनस के के ए सी, तो उससे पहले एक काम करो, ये टी है ना, अपन को टी में क्वार्टिक, तो टी की फॉर्मेट में लिखो आप, तो ये तो टी स्क्वायर आ गया, ये आ गया माइनस के, नहीं तो एक स्टेप और लिखनी पड़ेगी, के माइनस थ्री ऑफ टी, और लास्ट में आ जाएगा माइनस कितना, जब आपने माइनस ए सी कॉमन लिया तो ये टू कैंसिल, माइनस के ए सी आ गया, तो माइनस के के, और बेटा ए सी की वैल्यू कितनी है, के माइनस वन का होल स्क्वायर, क्या जाएगा बताओ, अल्टीमेटली आ गया। अब ये बन चुकी है के में क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब इसको सॉल्व कर देते हैं तो आपको के की दो वैल्यू अचीव होंगी, और इसको फाइंड आउट करने का बहुत सिंपल सा मेथड है क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। तो इससे आ जाएगा t equal to minus B, तो minus K minus one K minus two plus minus root of B square, इसकी स्क्वायरिंग करोगे तो क्या जाएगा के माइनस वन का स्क्वायर इंटू के माइनस थ्री का स्क्वायर माइनस फोर दिस पार्ट, तो क्या जाएगा minus minus plus K of K minus one का ये पार्ट आ गया। तो देखो के माइनस वन का अपॉन में टू लगाई देना सब, तो k माइनस वन का स्क्वायर कॉमन लोगे तो बाहर क्या आ गया, k माइनस वन कॉमन, तो t आ जाएगा minus k minus one k minus two plus minus k minus one. ये कॉमन लेने के बाद ब्रैकेट में क्या बचेगा, एक तो दिस पार्ट और एक प्लस फोर के। तो देखो इसको सीधा सुन लो कितना आएगा, ये आ गया k square minus six k plus nine. ध्यान दो, k square minus six k plus nine plus four of k, ठीक है। इतना लिखने के बाद इसको आप अगेन सिंप्लीफाई कर देना तो इससे रूट हट जाएगा और अपॉन में क्या लगा देना बोलो टू। ये टू लगाने के बाद एक बार लेना टेकिंग प्लस और एक बार लेना टेकिंग माइनस, तो आपको टी की दो वैल्यू मिलेंगी। जो टी की वैल्यू मिलेगी उसमें टी की एक जो वैल्यू मिलेगी वो मिलती है बेटा, जितना मेरे को थोड़ा सा आइडिया है, के माइनस वन का होल स्क्वायर इंटू एक आती है के माइनस वन का होल स्क्वायर, क्या मिलेगी बोलो, के माइनस वन का होल स्क्वायर और बटे में टू आता है और ये आ जाएगा k minus two equal to hundred. तो कुछ नहीं करना इसमें, जब k को फाइव लोगे ना तो ये इसको सेटिस्फाई कर जाएगा। कैसे देखो, फाइव माइनस वन फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सॉरी k को सिक्स लेना है तो सिक्स लेने पे फोर आ गया तो टू आ जाएगा, ये फाइव आ गया पच्चीस इंटू फोर, तो इसका फाइव आंसर इसको क्या कर जाएगा, k इक्वल टू क्या, k इक्वल टू सिक्स इसको क्या करेगा बोलो सेटिस्फाई। तो इसमें आपको k की सिक्स फिल करनी है। हाँ, और उसके बाद जब टेकिंग माइनस लोगे तो उससे k की इंटीग्रल वैल्यू फाइंड आउट नहीं होगी तो उसको अपन को स्किप कर देना, ठीक है। तो ये इसको करने की थीम है। चलो थर्ड क्वेश्चन देखो, the smallest positive integral values of a for which the greater root of the equation this part, इस क्वार्टिक का जो ग्रेटर का मतलब बड़ा रूट है, lies between the roots of the equation part, इस इक्वेशन के रूट्स के बिटवीन लाई करता है। तो बताओ ए की स्मॉलेस्ट पॉजिटिव इंटीग्रल वैल्यू क्या होगी। तो देखो सीधी सीधी बात है, इसका जो ग्रेटर रूट है वो इसके रूट्स के बिटवीन है। तो ध्यान दो, इसको एक काम करो, फर्स्ट ऑफ ऑल अपन एफ एक्स सेलेक्ट करते हैं, ये तो एक ठीक क्वेश्चन है। X square minus a square x minus twice of, ये क्वाड्रेटिक है, यस सर, इसका कोएफिशिएंट पॉजिटिव है तो इसका डायग्राम क्या होगा, अपवर्ड पैराबोला। और क्वेश्चन ने क्या बोला गया है, इसका जो ग्रेटर रूट है वो इसके बिटवीन है बस, तो ये रूट मिल गया अल्फा, तो अपन को एफ ऑफ अल्फा को नेगेटिव करना है, तो ऑटोमेटिक कि number k lies between the roots, तो उसके इसमें केवल एक ही कंडीशन लगाओ, एफ ऑफ के नेगेटिव, डी लिखने की जरूरत होगी नहीं क्योंकि ऑटोमेटिक इसको क्या करेगा सेटिस्फाई। और दिख रहा है ना जीरो पे वैल्यू जीरो, ये नेगेटिव आ रहा है, तो डायग्राम हंड्रेड परसेंट एक्स एक्सिस को क्या करेगा इंटरसेक्ट, ठीक है। चलो तो देखो इसमें अल्टीमेटली आपको दोनों रूट को सेपरेट करना पड़ेगा। तो एक ऑप्शन तो क्या है, आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाओ उससे आंसर आ जाएगा, और थोड़ा केयरफुली देखो इसके फैक्टर कर सकते हैं अपन। इसको मैंने लिखा x square minus इसमें एक काम करो, ए स्क्वायर प्लस वन से एक्स को सेपरेट मल्टीप्लाई कर दो और minus a x minus a of a square plus one equal to zero. तो देखो इन दोनों में तो कॉमन आ गया, कर सकते हैं इससे। अगर इन दोनों में अगर x common लोगे, यस सर, तो वन, तो कितना आ जाएगा x minus a square minus one, yes sir, x common लेने पे x आ गया। और इसमें लो माइनस के a common, तो यस सर ये तो आ गया x, हाँ सॉरी ये प्लस एम की गलती हो चुकी है, तो minus a square minus one, ठीक है, यस। तो इससे क्या होगा, एक तो रूट आ गया x इक्वल टू ए और एक रूट आ जाएगा ए स्क्वायर प्लस वन। अब आप खुद ही देख लो ना, ए और ए स्क्वायर प्लस वन में हमेशा कौन बड़ा होगा, a square plus one always क्या होगा बोलो, ग्रेटर। इस टाइप से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। A square plus one greater है तो अल्फा आ गया ए स्क्वायर प्लस वन, तो अल्टीमेटली आपको क्या करना है, एफ ऑफ बोलो a square plus one less than zero, x की जगह पुट कर दो, कर देते हैं सोल्व। तो इसमें जब ये पुट करोगे तो देखो क्या जाएगा, ए स्क्वायर प्लस वन का whole square minus a square again bracket में ए स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, और माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दो तो this part less than zero. Squaring open करो, ए की power four one plus two a square, इसको अंदर मल्टीप्लाई करो, माइनस ए की power four minus a square minus two a square minus four less than zero, yes sir. देखो ए फोर से a four cancel, plus two a square से plus two a square cancel, तो बचा क्या, एक तो माइनस ए स्क्वायर बच गया, एक minus three less than zero. इतना आने के बाद देखो क्या होगा, एक बार देखना कुछ मिस्टेक की है इसमें, हाँ मिस्टेक ये, सॉरी ये माइनस था, तो अगर ये माइनस लोगे तो ये हाँ प्लस हो जाएगा, मतलब मामला गड़बड़ जाएगा, और ये प्लस हो गया तो प्लस, ठीक है ना, हाँ हाँ। तो a square minus three must be greater than zero, then a square greater than three, तो क्या जाएगा मॉड ए, सॉरी फोर और वन फाइव आ गया, कितना आ जाएगा बोलो फाइव, तो mod a greater than five आ जाएगा, mod a greater than root five, तो रूट फाइव, तो अल्टीमेटली जस्ट ग्रेटर इंटीजर कितना होगा थ्री, ये वैल्यू कितनी है टू पॉइंट समथिंग समथिंग, तो आपको इसका थ्री आंसर फिल करना है। ये पूछा है smallest positive integral value of a, तो पॉजिटिव इंटीग्रल वैल्यू क्या होगी बोलो, थ्री आंसर होगा इसका। चलो।
उसके बाद देखो फोर्थ क्वेश्चन क्या है, if a and b two real numbers, a और बी दो रियल नंबर है, नंबर ए तो इसको सेटिस्फाई करता है और नंबर बी इसको सेटिस्फाई करता है, a b not equal to one है, then value of this part. In both relation को जब आप केयरफुली देखोगे तो देखो इसमें हो क्या रहा है, 1999 1999, इसको लिखने के बाद समझेगा ये both relations are equivalent to the. आप एक काम करो, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन मानते हैं, मैंने ए को एक्स से रिप्लेस कर दिया लेट, ये लिखने के बाद समझ आएगा आपको। Ninety nineteen x square plus ninety nine x plus one equal to zero. इस क्वाड्रेटिक में जब एक्स को ए रखोगे ना तो देखो ये रिलेशन आ गया, और बेटा अब ये लाना है बी स्क्वायर इधर आना चाहिए तो वन अपॉन बी, ये लो। अल्टीमेटली ये बहुत relations are equivalent to the quadratic equation nineteen x square plus ninety nine x plus one zero whose roots are a and one upon b. ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन के इक्विवेलेंट है जिसके रूट कौन है, a and one upon a. A put करने पे फर्स्ट रिलेशन जाएगा, वन अपॉन बी पुट करने पे सेकंड रिलेशन, तो सिंपल हो गया। इससे सम ऑफ रूट कितना होगा, a plus one upon b तो आ गया, माइनस के नाइनटी नाइन बाई नाइनटीन, और बेटा प्रोडक्ट रूट आ गया a upon b equal to ninety, sorry one by nineteen. Yes sir. अब देखो जिसकी वैल्यू पूछी इसमें काम करो ना, इस बी से कर दो सेपरेट डिवाइड, तो क्या जाएगा a plus one by b और plus four a by b. ये लो a plus one by b की वैल्यू कितनी, माइनस के nineteen nine by nineteen plus a upon b की वैल्यू कितनी, फोर बाई नाइनटीन, फोर से मल्टीप्लाई कर दिया, नाइनटीन एल सी में आ गया, तो minus ninety nine plus four minus के ninety five by nineteen minus five का मोड फाइव आंसर फिल करना, सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो यही सोचना था कि हाँ ये दोनों रिलेशन किस पार्ट के इक्विवेलेंट होंगे। और उसके बाद देखो लास्ट क्वेश्चन क्या है, ये ठीक क्वेश्चन है थोड़ा, इसमें कॉन्सेप्ट का यूज करना है। Degree of polynomial p x which satisfy the condition x p x minus one equal to x minus fifteen p x is. एक पोलिनोमियल पी एक्स है जो इस कंडीशन को क्या करता है बोलो, सेटिस्फाई। तो बताओ उसकी डिग्री क्या हो सकती है। तो देखो किस टाइप से किया गया, थोड़ा समझना। एक बार तो पुटिंग मेथड देख लो। मैंने एक काम किया, इसमें x को जीरो पुट किया तो जीरो पे ये जीरो बन गया, ये कुछ भी हो माइनस फोर्टीन, तो ये आ गया पी जीरो जीरो आ गया। पी जीरो जीरो आने का मतलब इस पी एक्स का x equal to zero root है। पी जीरो जीरो आ गया तो फिर मैंने एक काम किया, x को वन पुट किया, वन लेने पे ये पी जीरो और पी जीरो जीरो तो दोबारा जीरो बन गया, ये तो कुछ भी हो, तो इससे अगेन आ गया P of one equal to one. ऐसे ये प्रोग्रामिंग चलती रहेगी। अभी लिखना पड़ेगा सारा। तो मैंने एक काम किया, इसमें इस x minus fifteen से इसको डिवाइड कर दो आप, तो then we will get P x equal to x of p, ये भी सेम प्रोसीजर है, अल्टीमेटली इसमें कुछ नहीं करना, x को एक बार जीरो पुट करो तो p zero zero आ गया, उससे भी सही है मेथड। फिर x को वन पुट करोगे, p1 p0, ये तो नॉन जीरो वैल्यू होगी, तो इससे p1 zero आ गया। X को टू लोगे तो p2, इधर p1 दोबारा जीरो तो p2 भी जीरो आ गया। और आप खुद बताओ ना, x को आपने पुट किया 14 डॉट डॉट डॉट, 14 पुट करने पे क्या जाएगा p14 p13 के इक्वल, और p13 भी क्या होगा जीरो। लेकिन 15 तो पुट कर ही नहीं सकते क्योंकि 15 पे जीरो हो जाएगा। कुछ बच्चे बोलेंगे आपने डिवाइड क्यों किया, मल्टीप्लाई में रखो, तो इसमें पुट कर दो 15 यार, तो p को x को 15 लो तो कितना जाएगा ये, ये तो आ गया लेफ्ट में p14, क्या आ गया बोलो, और इधर आ जाएगा जीरो, तो p14 zero आ गया ना इससे तो, तो इसमें आप p15 की वैल्यू लिख ही नहीं सकती। आप मैक्सिमम x को और पुट करके देख लो, अगर सिंपल सा फंडा है, जब आप इसमें x को कितना पुट करोगे 15, तो p14 equal to आ गया जीरो, और ये भी जीरो, तो जीरो इक्वल टू जीरो आ गया, मतलब x इक्वल टू फिफ्टीन इसको सेटिस्फाई कर गया। तो आप p15 की वैल्यू लिख ही नहीं सकते। जब p15 लिख नहीं सकते तो उसके आगे वाली वैल्यू भी फाइंड आउट नहीं कर सकते। अल्टीमेटली जो px आपकी पोलिनोमियल है उसके रूट कौन है, जीरो वन टू फोर्टीन, मतलब मैं लिख सकता हूं px equal to एक रूट x, एक factor x minus one, x minus two, dot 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 x minus fourteen, yes sir. और आगे कांस्टेंट लगा दो कुछ भी, को कोफिशिएंट कुछ भी हो सकता है। तो px इस कंडीशन को फुलफिल करेगा, तो उसके रूट है जीरो से लेके फोर्टीन, तो टोटल फिफ्टीन रूट है, तो इसकी डिग्री क्या होगी बोलो फिफ्टीन, तो इसका आंसर फिफ्टीन आपको बेटा फिल करना है, ठीक है। चलो thank you, उसके बाद मिलते बाद वाले वीडियो में।